तो cash flow statement तो बिना time को ज़्यादा खराब की हुए, last class में हमने सारे discussion कर लिया था क्या है नहीं है और हम इसको start करते हैं फिर बात में देखते हैं chapter का नाम है sir, chapter का नाम क्या है, ये कौन सा unit है, मैं बता दूँ second unit का part है, ये second unit का part, जो की cash flow statement आपने बारवी class के अंदर सीखा था, लगबग लगबग उससे थोड़ा सा advance, बाकि सारे concept वही रहेंगे, कुछ भी एकदम से new नहीं होने वाला है अपके साथ, तो cash flow statement, अब कुछ बाते और भी समझ लेंगे, हमारा जो unit two है न, unit number two, unit two बोला गया है prepare of financial statement, असर ये classes जिस जिस पे NEP applicable है, हर किसी के लिए है, चाहे वो इंडिया के किसी भी जगह पे रह रहा हूँ, तो financial statement, unit number two बोला गया है कि भी या आपको न, financial statement बनाना है, अब जब financial statement बनाने को बोला गया है, तो law क्या कहता है कि financial statement include, मतलब सर financial statement में क्या क्या आएगा, number one, profit and loss, number two, balance sheet, number three, cash flow statement, number four, notes to accounts, तो unit number two में जो आप देखोगे न, तो कई बार हो सकता है, कई बार detail में आपको मिल भी जाया और कई बार detail में ना भी मिले, मैं पहले बता दूँ आपको, तो unit number two में बड़ा simple सी बात बोला गया है कि financial statement आपको prepare करना है, तो financial statement पूँ तो यह सब कुछ होता है, तो उसमें से हम यह वाला topic कर रहे हैं, जो की है cash flow statement, एक्जाम में इसमें से 10 नंबर का सवाल पूछा जाएगा, 10 नंबर का इसमें से सवाल पूछा जाएगा, तो सर सबसे पहले cash flow और यह statement है, statement का मतलब अगर बात करें, तो statement कैसा भी हो सकता है, लेखिन company act ने और इसके साथ साथ हमारा accounting standard 3 revised, accounting standard 3 revised, इस law के अंदर लिखा है के भाई, तुम्हें cash flow statement कैसे बनाना है, तो हम इसी के बातों को follow करते हुए, company act को और accounting standard 3 को कैसे कैसे काम होना है, उस सारा से देखेंगे, आगे की बात आती है सर, cash flow, cash flow, तो सर, cash flow का मतलब होता है, किसी भी business के अंदर, किसी भी business के अंदर, cash का या तो in हो जाना, किसी भी reason से, कोई भी reason, x, y, z, कोई भी reason हो, business के अंदर पैसे आ जाना, या फिर business से बाहर, cash का चला जाना, इसे बोला जाता है, cash का flow होना, सिंपल सी बात है जब पैसे आ रहे हैं और पैसे जा रहे हैं तो इसी को एक statement format में प्रूब करके दिखाना जिसको बोला गया cash flow statement cash flow statement से पहले जो हुआ करता था ना वो हुआ करता था fund flow statement तो fund flow statement का advance version आया कौन सा cash flow statement as आपका 2001 के अंदर इसको revise किया गया और उसके अंदर इसको बनाए जाता है तो सबसे पहले क्या जोरत आ पड़ी के cash flow statement बनाना पड़ेगा पहले यह था कि जिस company का मन कर रहा है न cash flow क्योंकि financial statement में यह सब है तो पहले यह था कि अगर भाया तुम्हें मन कर रहा है cash flow statement अपने वैपार का बनाना है business का तो बनाईए और नहीं मन कर रहा तो मत बनाईए लेकिन अब क्या कर दिया कि कोई भी limited company हो या private limited company है उसको mandatory है cash flow statement बनाना तो आप आगे चलके अगर कहीं job करने के लिए जाते हो तो obvious सी बात है अगर आप as a accountant की job करते हो चाहे वो private limited company होगा या limited company अगर बड़ी organization में जाते हो तो वहाँ पे cash flow statement आपको देखने को मिलेगा ही लेगा और वहाँ पे यही सारी चीज़े होंगी जो कि आप सीखने वाले है उसके अंदर सर इसे बनाया क्यों गया होता normally क्या था बड़ा simple सा point आप देखिएगा होता मैं आपके सामने ना एक पी एंडल बनाता हूँ profit and loss यहाँ पे जीपी पुराने वाले style में लिख रहे हैं एक लाख टू परचेज परचेज ने salary मान लेते हैं पचास हजार और टू डेप्रीशेशन 30,000 अब इसके बाद finally मैं ज़्यादा कुछ नहीं लिखना चाहता है यहां से हम क्या निकाल पाएंगे क्या निकालेंगे बताओ एंपी निकालेंगे तो सर एंपी क्या आएगा 20,000 net profit का मतलब वो होता है कि हमने कितना पैसा कमाया ठीक है न तो net profit 20,000 है तो अब जो ओनर था ओनर का क्या थोट था कि भाई जितना पैसा मैंने कमाया है उतना मेरे pocket में होना चीए सीधी सी बात है अगर आप कोई काम कर रहे है अगर आपकी salary 5000 है तो तंखा जब मिलेगी तो आपके pocket में कितनी होनी चीए 5000 रुपे होना चीए अगर तंखा मिलेगी तो आपके salary कितनी होनी चीए सर 5000 रुपे आपके pocket में होना चीए सेम अगर आपने बिजनस किया और यहां से आपको 20,000 रुपे प्रॉफिट है तो आपके पॉकेट में कितना होना चीए 20,000 लेकिन जो ओनर है ओनर ने चेक किया आपने प्रॉफिट को ओनर ने चेक किया कि भीया मेरे पॉकेट में कितना है तो इसको मिला 50,000 इसके पॉकेट में कैश पता है कितना था? पचास अजार मैं बोल रहा हूँ कि मेरा नेट प्रॉफिट है लेकिन जेब में पचास अजार पड़े है तो यहाँ पे थोड़ी सी कन्फियूजन हो जाती है कि सर अगर आपका नेट प्रॉफिट बीस अजार रुपए तो पॉकेट में पचास कैसे आए? या तो हमारी अकाउंटिंग गलत चल रही है या तो मैं कुछ गलत बता रहा हूँ यहाँ पे तो अकाउंटिंट ने समझाय है सर यहाँ पे ना यह जो डेप्रीशेशन है यह एक ऐसा आइटम है अगर एसेट पे डेप्रीशेशन लगेगा तो आप पी एंडल के डेबिड में लिख रहे हो लेकिन यहाँ पे नो कैश यानि यहाँ पे आपने किसी को पेमिंट ही नहीं किया एक्चुल में आपके ग्रॉस प्रॉफिट एक लाग का था सेलरी अपने इंप्लॉई को दिया क्या डेप्रीशेशन आपने किसी को दिया पेमिंट करने के लिए नहीं दिया यह तो पैसे गए नहीं जेप से तो इसको डेटेल में बताने के लिए मैंने क्या करा एक इस तरीके से एक डेटेल बना लिया कि भाईया हमारा नेट प्रॉफिट था बीस अजार और उसके अंदर हमारा डेप्रीशेशन एड़ कर दिया तो यह लो हमारा कितना आ गया जो पचास अजार है हमारा वो क्या आगे हमारा कैस मालिक को यह बना के दिया तो सर एक बाते नहीं है और भी बाते हो सकती है जैसे सपोस करो मैं एक और पॉइंट इसके अंदर इंकॉर्परेट कर देता हूँ जैसे कि मैंने कर दिया यहां पर प्रॉफिट इधर लिखा तो यह कितना हो जाएगा एक लाक और एक लाक पांच हजार अब नेट प्रॉफिट आपको कितना दिखेगा पचिस हो जाए लेकिन देखा जाए तो मेरे पास जो पैसा है ना वो अभी भी कितना है पचास मालिक बोलता है ऐसा कैसे प्रॉफिट तो पचिस लेकिन ये में पचास कैसे तो उसको हम क्या करेंगे समझाएंगे कि भाई ओनर एक चीज़ देखो तुम और क्या देखो तुम सिंपल सी बात समझो आपका नेट प्रॉफिट कितना है तीस है ना नेट प्रॉफिट कितना है आपका पचिस है ना इस पचिस की बात करेंगे तो इस वाले से आपका पैस गया नहीं तो वापस एड़ कर दो क् depreciation कितने रुपे 30,000 और profit on sale of fixed assets से कभी पैसा आता नहीं है आपके 10 का phone 12 में बेचा तो 12,000 रुपे sales है क्या 2000 अलग से भी profit आएगा सोचो अगर 10 का समान आपने 12 में बेचा तो 12,000 रुपे तो आपके पास आ गया वो क्या है आपका sales अब कमाया कितना आपने क्या वो 2000 भी cash देगा वो हमें नहीं वो तो already sales में included है तो यह 2000 रुपे सर आपको जो दिख रहा है यह बेकार का दो 5000 रुपे यह बेकार का है तो इसके हिसाब से देखोगे तो फिर से आपके पास क्या जाएगा तो हमारे profit and loss में और balance sheet के कुछ item में हमारे pocket में कितना पैसा cash पड़ा हुआ है और हमारे show कितना हो रहा है अपने P&L के अंदर इसमें difference आने लग गया इस difference को समझाने के लिए accounted ने क्या सहारा लिया एक page पर honor को लिखने लगा और ये difference बढ़ते बढ़ते इतना ज़्यादा difference हो गया क्योंकि हमें एक chapter बनाना पड़ गया जो कि नाम पड़ गया cash flow statement और इसी को हम क्या करेंगे as a statement में अपने honor को समझा देंगे धीरे धीरे detail जाते गया है तो बोला गया कि हर किसी को categorize कर दो यानि सर सिर्फ cash flow statement पहले बना करता था फिर बोला operating activity अलग बनाओ फिर बोला investing activity अलग बनाओ फिर बोला financing activity अलग बनाओ यानि अगर आपको cash flow statement सीखना है न तो आपको knowledge होना चाहिए cash flow यानि cash flow statement बनाओगे तो ये जो बनेगा इसे help चाहिए बिना help के ये account नहीं बन सकता सर, help का मतलब हमारे organization में दो ही चीज है mainly जिसके लिए हम इतनी मेनद करते हैं आगर हमें ये चीजे मना कर देना तो accounting किसी काम की नहीं रहती और वो चीज क्या है सबसे main priority objective क्या होता accounting का 11th class में ही बता दिया जाता है to calculate profit and loss main objective अगर बोल देना कि आपको profit and loss जानना ही नहीं तो बोलो क्या फाइद accountant का फिर तो हमारी जोरत ही ना हो कोई chapter ही ना बने इस तरीके का है ना तो अगर आपको profit and loss जानना है ना तो आपको एक तो है profit and loss और एक है balance sheet एक है balance sheet एक है balance sheet profit and loss में इस side सारा क्या होता है income और इस side सारा क्या होता है expense balance sheet में इस side क्या होता है liability और इस side क्या होता है assets है ना यह तो समने देखे हैं अब balance sheet के liability को गर categorize करें तो दो पार्ट में बढ़ जाता है basically तीन पार्ट में बढ़ता है liability ठ्यान से देखना एक हो जाता है हमारा share capital एक हो जाता है हमारा long term borrowing ग्यारवी क्लास में आपने पढ़ा होगा और स्वरी बारवी में share capital और एक long term यानि long term loan और एक हो जाता है current liability तीन हिस्से में बढ़ता है liability current liability का मतलब क्या होता है वो करजा जो की एक साल से कम में payment करना है नोन long term borrowing का मतलब वो करजा जिसको एक साल के बाद payment करना है share capital का मतलब मालिक का पैसा और reserve and surplus भी सी के अंदर मान दो assets को categorize करा जाए तो एक होता है हमारा fixed assets एक होता है हमारा investment और एक होता है हमारा current assets यही तीन चीज़े है बैलनेशीट में अब इसके अंदर आप कहीं भी डाल लों अगर मैं बोलू cash तो current assets का पार्ट है अगर मैं बोलू building तो किसका पार्ट है अगर मैं बोलू machinery तो किसका पार्ट है fix aust का पार्ट है अगर मैं गुड़reating बोलू तो salary हो सकता है आपका rent हो सकता है आपका एंड एकसेक्टरा यानि धेर सारे जितने expenses सोच सकते हूं वो सारे हो सकते हैं और इस side में देखा जाए तो यहाँ पर आपका क्या हो सकता है GP होगा gross profit क्यूंकि मैं direct pay and hell बना रहा हूँ इससे पहले का जो trading profit and loss है उसे मैं दिमाग से निकाल दो trading account और क्या हो सकता है आपका और भी other income हो सकता है जैसे कि rent receive हो सकता है ना यह हो सकता है और फिर finally यह क्या निकलता है हमारा net profit और यह net profit हम किदर ले जाते हैं यही कर रहा है है ना अब हमें cash flow statement बनाना है तो cash flow statement बनाने के लिए इनहीं का सहरा लेना है अब इसके अंदर profit and loss के अंदर जो हमारा trading account है इसके अंदर वो items डलते हैं जो कि daily मररा की चीज़े हैं जैसे purchase एक दिन होगा यह daily होगा regular basis पे होगा sales regular salary देना यह भी regular activity हर महीने देना है और rent यह भी हर महीने देना है तो यह regular nature के और balance sheet में ऐसे items आते हैं जो कि regular nature के हो भी सकते और नहीं भी जैसे मैं बिल्डिंग हर बार थोड़ी खरी देंगा एक बार बिल्डिंग खरी दिया तो 10 साल 50 साल तक वही building इसमें show होता रहेगा लेकिन हा कुछ हैसे जो मैंने बोला कि नहीं हो सकते fix nature के जैसे कि debtor debtor है हर बार पैसा लिना देना रहे है तो हमें अगर cash flow statement बनाना है तो हमें इस पूरे को समझना होगा पहले तो क्या था कहीं भी minus plus कर देते तो चलेगा कब 2001 में तो अब 2001 तो है नहीं जैसे जैसे हमारा काम बढ़ता गया specific होता गया हर चीज़े ना बहुत specific होता गया हमारे life के अंदर भी चीज़े क्या हो गया specific 10 तक थे तो 10 तक सब पड़ रहे थे 10 के बाद आप specialization में आए उसके बाद फिर और specialization में अब जब graduation करोगे तो एक specialization चूज कर लोगे जिससे नौकरी मिलेगी सेम cash flow statement पहले एक ऐसा था मतलब fund flow था जो की बल्की टाइप का था अब specialization तो बोला गया specialization इतनी देर से करते हो रहे हो लेकिन है क्या specialization बोला इसको category में बाढ़तेंगे बोला category मतलब बोला इसको तीन हिस्से में तोड़ने वाले हैं हम इसको तीन हिस्से में तोड़ देंगे मतलब साथ तीन हिस्से में किस-किस में तोड़ेंगे एक होगा हमारा cash flow from operating activity cash flow from operating activity एक बोला गया होगा cash flow cash flow from financing activity sorry investing activity cash flow from investing activity एक होगा सर cash flow from financing activity सर नाम जैसा है ना उसी के हिसाब से चलता यह और यह दस नंबर ना आपके एक्जाम में बड़े आसानी से अचीव किये जा सकते हैं कि सर ओपरेटिंग का ओपरेटिंग का मतलब क्या होता है अगर किसी से पूछा जाएना कि सर ओपरेटिंग का आप हिंदी मेलिंग बता दो तो जो बहुत फ्रिक्वेंटली चलाना ओपरेटिंग का मतलब ऐसे होता है चलाना जैसे आपको ओल आपको फोन ओपरेट करना आता है क्या इसका मतलब क्या समझोगे चलाना तो बेसिकली ओपरेटिंग का मतलब चलाना और बिजनस हमेशा जो चलता है वो किस से चलता है यानि जो की बहुत frequently काम हो रहा है इसका मतलब वहीं से चल रहा है यानि purchase, sales, expense, income, debtor, creditor इससे तो अगर आपको operating activity समझना है कि operating activity कैसे बनेगा तो आपको सहारा किसका लेना पड़ेगा profit and loss के आईटम मैंने बोला बहुत frequently जो की within a one year में आप changes आते रहते हैं तो एक तो इस P&L के सारे आईटम हर साल बदलते हैं सर्थ कभी भी नहीं देखोगे के नहीं बदला हर बार change होता है और एक यह भी हर साल बदलता है cash मेरे पास इस साल पांच रुपए है आगे आप पचास अजार रुपए है तो क्या अगले साल भी पचास अजार ही होगा नहीं वो तो एक घंटे बाद बदल जाएगा तो पचास जार रुपए कैसे किसी ने मांगा ले 100 रुपए कम हो गया और अगर मैं किसी को पेमेंट कर रहा हूँ या मैं किसी से पेमेंट ले रहा हूँ तो बिजनस चलाने के लिए ही तो कर रहा हूँ तो यह उपरेटिंग है यानि अगर आपको उपरेटिंग एक्टिविटी समझता है तो आपको एक profit and loss एक current liability और current assets की knowledge होनी बहुत ज़रूरी है सर profit and loss में कितने item हो सकते हैं सारे खर्चे मैं यह मान के चल रहा हूँ थोड़ा सा assumption ले रहा हूँ कि आप पता है और अगर मैं मानूं यहां current liability में क्या क्या आउ सकता है तो मैं बता देता हूँ क्या क्या हो सकता है एक्टिविटी करना है तो आपको दो चीजों पर focus करना पड़ेगा सर दो चीजों पर focus करना पड़ेगा अगर आपको operating activity करना चाहते होते हैं सर वो दो चीजों कौन कौन सी होंगी कि वो दो चीजें होंगी एक आपको मैं simple language में लिख रहा हूँ profit and loss और एक आपको कि समझ में आ जाएगा क्या लिख्खाई बताइए क्या लिख्खाई यह तो हो गया profit and loss और यह हो गया current liability और current assets अब मैं बात करूँ तो अब ना हमारा ये वाला portion यूज हो गया इसमें से ये भी यूज हो गया तो आप ध्यान से देखो तो कुछ portion अभी यूज नहीं हुआ है अब पी एंडल का सारा portion यूज कर लिया हमने इसको भी यूज कर लिया तो भाई इसमें से क्या इस्तमाल नहीं किया एक तो शेयर अगर खरीदती हो आप investment करते हो एक तरीके से investing का पार्ट है तो उसका नाम दे दियागे investing activity जहां पर पैसा लगा रहे हो जहां से आप assets को खरीद रहे हो तो यह चला जाएगा investing यानि investing activity अगर आपको समझना है तो आपको क्या-क्या ध्यान रखना पड़ेगा बताओ आपको दो ही चीजे ध्यान रखनी होगी बताइए क्या-क्या रखनी होगी अगर investing activity एक आपको पता होना चाहिए fixed assets और investment एक एक इन्वेस्मेंट देखे हमारे पास जो भी था ना हमारे पास financial statement के अंदर अब बताइए कुछ बचाए या सब यूज कर लिया कुछ बचा या सब यूज कर लिया बच गया सर यानि पी एंडल भी यूज हो गया और assets भी यूज हो गया अब देखोगे तो अकेला क्या बचा अकेला क्या बचा अब इसको रखा गया financing financing का मतलब होता है कि जहां से ना पैसे का लिंद दिन जाता हो यानि कि करजा लून तो financing activity में देखा जाए तो financing activity में हम क्या रखेंगे सर दो चीज़े फिर से इस पाइनिसिंग एक्टिविटी में हम दो चीज़े रख रहें है कि सर दो चीज़े क्या क्या रख रहे हैं हम financing activity में एक रख रहे हैं शेयर कापिटल और एक रख रहे हैं हम लॉंग ट्रम बोरॉंग मैं थोड़ा तो क्या आप शेयर कैपिटल के तरफ कुछ करना काम है क्या आपका लॉंग ट्रम बोरॉंग में कोई काम है क्या fix assets में कोई काम है नहीं है यानि अगर आपको operating activity बनाना है तो आपको profit and loss current assets और current liability की अगर information दे दिया जाए तो बना सकते हो अगर आपको investing activity बनाना है तो आपको क्या information चाहिए fix assets और अगर आपको financing activity बनाना है तो आपको क्या information चाहिए share capital और long term समझ रहें बात को यानि जब काफी बच्चे क्या करते हैं आपके सामने ने एक balance sheet आता है पूरा का पूरा या फिर trial balance balance जो भी आ जाए तो आपको बोला जाता है तो उसके अंदर से ढूंबते हैं कई बार बच्चा मेरे से सवाल पूछता है का सर share capital बताई है operating activity में आएगा तो यानि अगर देखा जाएं तो हमारा operating activity बनाने के लिए एक पी एंडल की जानकारी होनी चाहिए यानि पी एंडल की जितनी भी जानकारी होती है वो सारी operating activity से related है current assets जितना भी होता operating activity से और fixed assets जितना current liability operating मैं बोलू salary बताओ किसका पार्ट है मैं बोलू आपका पर example salary के बलाबा मैं बोलताओ rent किसका पार्ट है operating activity का मैं बोलू purchase किसका पार्ट है operating activity का मैं बोलू debtor किसका पार्ट है डेटर क्योंकि current assets है तो किसका part बन जाएगा क्योंकि मैंने बोला नहीं यहाँ पे क्या किसका part है यह creditor किसका part होगा bills payable किसका part होगा bills receivable किसका part होगा operating का इधर मैंने लिखा है fixed assets और यह मैं बोलू building किसका part है investing activity का plant and machinery goodwill furniture investing का investment अगर मैं बोलू equity share capital यहाँ share capital ठीक है अगर मैं बोलता हूँ equity share capital के जगहे पर मैं बोलता हूँ suppose करो debenture क्योंकि debenture funds long term मैं बोलू bank से लिया गया loan financing का तो सभी को समझ में एक न सबसे पहले तो मैं आपका concept बताना चाहरा हूँ कि भीया यह किसका part होता है इससे related कुछ हम अगर देखा जाए पी एंडल की बात करें तो पी एंडल के अंदर सारी बाते लिखी जाती है सर यहाँ purchase भी लिखा जा रहा है यहाँ interest on capital भी लिखा जा रहा है यहाँ interest on loan भी लिखा जा रहा है यहाँ depreciation भी लिखा जा रहा है यहाँ पे goodwill कम हो जाता है गुडविल return of भी लिखा जा रहा है यहाँ पे rent receive भी लिखा जा रहा है यहाँ पे dividend receive भी लिखा जा रहा है यहाँ profit and loss में तो सारी बाते लिखे जाती है लेकिन profit and loss के अंदर वो जानकारी भी दे दी गई है जो की business चलाने के लिए जरूरी नहीं है उपरेटिंग का मतलब business चलाने के लिए जरूरी है जैसे interest on loan भया नहीं जरूरी है interest on loan को कोई मतलब भी नहीं आप loan लेके क्यों कर रहे हो business operating पार्ट ही नहीं होता है तो सर इसमें से अगर मैं बताओ interest on loan तो आपको सबसे पहले check करना ह कहां का पार्ट है एंट्रेस और सिर्ट आ लून का मतलब क्या हो गया आप ब्याज दिया लून के ऊपर अब बताओ लून कहां का पार्ट है रखना है कि एसा कोई कोई खर्चा या ऐसा कोई इंकम जो की कनेक्टिड किसी और जगह से लग रहा है वो आपका उपरेटिंग का पार्ट नहीं माना जाएगा वो वहीं पहुंचा दिया जाएगा थोड़ा और स्पेसिफिक करते हैं जैसे बोला इंट्रस अन लोन आपने का सर फाइनेंसिंग का ह इंट्रस अन लोन कहां लॉंग ट्रम बोरिंग का है तो यह फाइनेंसिंग में आ गया तो इसी का पार्ट माना जाएगा रेंट रिसीव कोण बच्चा बताएगा रेंट रिसीव का मतलब मैंने कहीं न कहीं प्रपर्टी लेकर रखा होगा तब दो रेंट आ रहा है और प् operating activity की है लेकिन अगर ऐसी कोई भी जानकारी हुई जो की कहीं न कहीं investing या financing से connected है तो उससे operating का पाइन görगा ना मानके एंज लेकर आपको सोच ऩो इसे कनेकट कहां से ओर रहा है ज्यादा इससे connect है security premium तो किसका part माना जाएगा मैंने कहाँ यहाँ dividend receive तो dividend किस पर मिलेगा कहीं न कहीं मैंने shares पर invest किया होगा तो इसका अगर मैं बोलता हूँ commission receive तो भाई यह day to day business की बात है यह operating का part है ठीक है न अगर मैं बोलता हूँ salary operating का part है और अगर payment किया तो operating का part क्योंकि इसके मिलेया business नहीं रहा है रेंट receive किया तो investing का part interest payment कर रहे हूँ तो सर यह किसका part है financing का इंटेस payment operating का part नहीं होगा किसका होगा financing का क्योंकि interest किष्ष्ट किष्ट पेड एट कर रहे है loan पे लोन रहा है तो किस से connect होगे financing से तो किसका part माना जाएगा इंटरस्ट रिसीव इंटरस्ट क्यूं मिल रहा है कही न कहीं आपने fix deposit किया होगा कही न कहीं किसी को करजाद दे रखा जो कि आपका क्या investment तो किसका part माना जाएगा interest receive किसका माना जाएगा और interest paid किसका माना जाएगा अब थोड़ा सा मैं scenario change कर रहा हूँ मैं banking company हूँ और मैं interest paid कर रहा हूँ तो banking company का interest paid करना काम ही है या फिर वो जैसे मैं अगर मान लेते हैं कि मेरी एक दुकान है कपड़ी की दुकान है मैं ब्याज pay कर रहा हूँ मैं financial institution हूँ तो क्या मैं ब्याज जो अपने customer को payment कर रहा हूँ क्या यह मेरा routine nature का है हाँ तो उसके लिए operating का खर्चा माना जाए तो अगर मैं आपको business के nature को भी समझना होगा मैंने बोला interest paid सीधा financing का है भाई लेकिन मैंने बोला अगर interest paid करता है कोई भी financial institution तो किसका पार्ट हो जाएगा operating का यह भी दिहान रखना है समझ में आरे बात आपको तो यानि सार simple सी बात है पी एंडल के अंदर सारे item जितने भी आपने यहाँ पी एंडल लिखा तो सारे item पी एंडल के तो operating का नहीं होता कुछ पार्ट तो कहीं और से भी connected होगा simple सी बात अगर हम करें तो तो चलिए सर इसको और detail में discuss कर लेते हैं कि सर क्या क्या कहां से connected होने वाला है इसको थोड़ा इधर ले जाते हैं सर पी एंडल को और categorize अगर मैं कर दूना तो पी एंडल के अंदर यानि सर पी एंडल ओपरेटिंग का पार्ट है मान गए लेकिन पी एंडल में से क्या चीज़े ऐसे हैं जो की हमारा impact कर रहा होगा cash flow के उपर क्योंकि मैंने क्या बोला profit and loss में अलग बाते हैं और ये में पैसे अलग है दोनों में difference आ रहा है तो ऐसे क्या चीज़े होगी अगर मैंने बोला भाई salary मैंने दे रखा है पी एंडल के debit में तो गलत थोड़ी न दिया है सही दिया है तो वो cash flow में कोई impact ही नहीं करेगा ऐसे कौन से item है जो की पी एंडल क्या होता है जिसके अंदर आपको किसी को पैसान नहीं देना लेकिन profit and loss के debit side में दिखा रहे हो जैसे सर number one depreciation number 2 loss on sale of fixed assets बताओ अगर आपने 10,000 का समान 8,000 में भीजा 2000 रुपे का नुकसान हो गया क्या ये 2000 रुपे किसी को देके आओ गया नहीं लेकिन profit and loss के debit में तो दिखाते हो ना loss on sale of fixed assets इसके बाद और क्या हो सकता है सर number 3 goodwill return off सर एक बाद detail में बताओ goodwill return off क्या होता है goodwill return off था मतलब very simple कि मान लेते हैं आपके business का goodwill पहले 1,000,000 रुपे हुआ करता था now आपने कुछ ऐसा काम किया जिससे customer चले गए तो आपके business का goodwill 80,000 बच गया है तो 20,000 का नुकसान है जिसे हम P&L के debit में लिख देते हैं तो क्या ये 20,000 किसी को payment किया है आपने नहीं तो किसका पार्ट माना जाएगा ये non cash item नोन cash item का मतलब जहां पे cash का flow ही नहीं है नमबर चार preliminary expense preliminary expense return of number 5 transfer to general reserve अगर हम general reserve में भी पैसा transfer करते हैं तो वो भी हमारा non cash item है उसमें भी cash का कोई काम नहीं होना तो sir ये जो point लिखा है नामने ये वो point लिखा है जिसके अंदर no flow होता है और cash flow statement में no flow item की क्या मतलब क्या करना होता है तो cash flow statement के अंदर इसको हम कर देते हैं add कह लो या plus कह लो यानि अगर हम operating activity बनाएंगे और profit and loss में ऐसा कोई जानकारी दिखा तो हम क्या कर देंगे उसमें plus कर देंगे लेकिन part किसका ही है ओपरेटिंग का ही माना जाएगा ठीक है कुछ ऐसे item भी हमें दिखेंगे अपने pndl में मैं एक pndl आपके सामने बना भी देता हूं आपके दिमाग में चलता रहेगा कुछ ऐसे item भी pndl में दिखेंगे जैसे मैंने बोला salary तो भाई सही दिया वो cash flow operating activity का part है लेकिन कुछ करना नहीं है उसको क्योंकि वो सही दिया हुआ है अगर मैंने gp लिखा यहां पर 50,000 रुपए और salary लिखा मैंने 10,000 रुपए तो net profit 40 आया है तो मेरे pocket में भी कितना दिखेगा 40 कोई गलती तो है ही नहीं क्या cash flow statement बनाए हम जरूरत ही नहीं पड़ रही है तो ऐसे कुछ item है जो कि हमारा कहीं और से connected है वापस add on कर देंगे जैसे अगर मैं बात करूँ इसके अंदर पी एंडल के अंदर और क्या आएगा सर और आएगा expense ऐसा होगा जो related होगा related to financing activities सर ऐसा क्या item है जो कि related होगा financing activities से तो सर ऐसा क्या item है जो कि financing activities से related होगा वो देख लेएगा सर नमबर वन interest बताओ interest paid कहा लिखोगे पी एंडल के debit में आपके लिए खर्चा है मैंने बोला expense related to financing activity लेकिन वो related कि से finance अगर मैं बोलू ना interest paid बताओ किसका part है financing का है लेकिन कुछ पस्चे बोलेंगा सर यह तो पी एंडल में आ रहा है तो भाई पी एंडल में आ रहा है तो इसी को तो rectify कर रहे है क्योंकि एक्चुल कहां से connected है financing ठेक है नमबर दो dividend paid हाला कि dividend paid पी एंडल के अंदर आता ही नहीं है लेकिन statement format में दिख जाए तो आप मान लेना यह financing activity का पाठ है कि नमबर तीन कि दो ही चीज लिखते हैं बाकी जैसे जैसे एक्जामपल आता जाएगा फिर करेंगे कि सब्सक्राइब यहां पर कि तीसरा क्या पॉइंट है कि एसा income यह भी पता है क्या होगा एक चीज़ यह भी ध्यान दखना यह यह भी क्या हो जाएगा हमारा कि एड होगा कहां पर एड होगा operating क्योंकि अभी मैं operating activity को ही explain करता हूं कि तीसरा पॉइंट भी है सर इसके अंदर तर तीसरा पॉइंट क्या है कि इंकम कि रिलेटेड टू कि इन्वेस्टिंग कि एक्टिविटी सर इंकम कि रिलेटेड टू इन्वेस्टिंग एक्टिविटी अगर हमें पता चलता है तो क्या करना है सर उसे माइनस कर दें कि सर क्या क्या हो सकता है कि पॉइंट नमबर वन इंट्रस रिसीव पॉइंट नमबर टू डिविडेंट रिसीव पॉइंट नमबर थ्री रेंट रिसीव में इसे सरे जओ मैं आपको पॉइंट बता रहा हूं न ये सारे पॉइंट पता रहा है ये वह पॉइंट है जो की हमारा the related किस्थे हैं adesso कि रिलेटेड किस्थे है इंकम और रिलेटेड अंकम कहा से है रहगया हमारा सर इसके अंदर समझने के लिए तो जब हम current assets और current liability लेंगे न अगर मैं current assets और current liability की बात करूँ अगर मैं current assets और current liability की बात करता हूं तो क्या क्या आ सकता है अभी मैं इसको एक बार और समझा हूँ आभी देखते जाईए इसके लिए मैं इधर आ जाता हूँ यहाँ पर current assets और current liability दो चीज़े धियान रखना है कि क्या current assets को अंदर माना जाएगा और क्या नहीं माना जाएगा मैं example ले लूँ क्या क्या हो सकता है सर क्या क्या current assets या current liability है तो सर अगर मैं current assets की बात करूँ तो बताइए current assets में एक दो item लिखके बस समझाने के लिए हम format कर लेते हैं ताकि revision करते टाइम पर हमारे काम आ जाए अगर मैं current assets की बात कर लूँ और एक बात कर लूँ मैं किसके बारे में तो एक एक example लिख लेते हैं जादा नहीं नोटिंग के लिए मैं proper time दूँ है पहले मुझे समझाने दो क्या क्या हो सकता है current assets में sir debtor और क्या हो सकता है bills receivable और क्या हो सकता है stop यानि sir हमें पता है क्या क्या हो सकता है ज्यादा detail में लिखने की जुरत नहीं है सर detail में वो लिखना है कि कुछ चीजें ऐसी है जो की current assets तो है लेकिन current assets का part नहीं मानना जैसे except cash and bank balance सर cash क्या current assets का part नहीं है सर बिल्कुल है cash तो current assets का part है लेकिन नहीं मानना cash flow statement करते टाइम पे दूसरा सर और कुछ भी है क्या marketable security या फिर मैं दूसरा मैं बोल दूँ short term investment यानि सर जब हम current assets और current liability को cash flow statement के operating activity में treatment कर रहे होंगे माइनस या प्लस तब देख लेंगे तो उस समय पे cash भी हमारा current assets का part होता है और bank भी हमारा current assets का part होता है short term हमारा जो कम समय के लिए investment होता है वो भी current assets का part होता है लेकिन cash flow statement बनाते टाइम पे इसे current assets के part से बाहर रखना है समझ मैं ही बता आपको अगर मैं बोलता हूं बताओ cash किसका part है सर ना तो operating का है ना financing का है ना investment इससे cash and cash equivalent में रखा जाता है जो कि आगे सीखेंगे लेकिन अगर मैं stock बोलू किसका part है operating activity आपको ऐसे नहीं बताना कि current assets या current liability का part है आपसे वो पूछा जाएगा कि operating का है या financing का या फिर investing का अगला देखा जाए तो current liability की बात करें तो सेम ऐसे current liability में क्या है creditors और और क्या हो सकता है outstanding इतनी बहुत है जानकारी के लिए लेकिन आपको में जानना कहा है सर क्या चीज़ें ऐसी है जो कि current liability है ही नहीं cash flow statement के अंदर सर वो है अमारा except bank overdraft and cash credit अगर आपको bank overdraft या cash credit दिखता है तो इसे आपको cash and cash equivalent का part नहीं मानना है ठीक है यानि सर operating activity थोड़ा सा लेंदी जा रहा है operating activity एक पर फटा-फट से revise करता है क्या है operating activity में operating activity बनाने के लिए हमें profit and loss को देखना पड़ता है लेकिन profit and loss को भी देखते समय पे profit and loss में उसी जानकारी को pick किया जाएगा दो चीजों को add किया जाता है एक को minus कर दिया जाता है एड में क्या होता है known cash item अगर कोई दिखता है profit and loss में तो उसको क्या कर देते हैं operating activity में add अगर कोई भी expense दिखता है related to financing activity में उसको भी क्या कर देंगे add और अगर कोई income दिखता है related to investing activity उसको भी क्या कर देंगे add, sir, known cash item क्या होता है sir, आपका depreciation होता है goodwill return of होता है, आपका loss on sale of fixed asset होता है, एक्सेक्टरा जो point given है sir, expense कौन सा होता है interest paid हो सकता है, dividend paid हो सकता है security premium paid हो सकता है तो ये सारा भी हमारा कहां चला जाएगा जो कि यहाँ पर information है, उसको हम क्या कर देंगे add, और minus करने का time आएगा तो income देखा जाएगा, तो interest receive आपका dividend receive या फिर rent receive इसके अलावा जो भी point जैसे commission receive है आपका, discount receive है ये तो normal routine business का है तो इसको add less नहीं करेंगे, लेखिन ये operating activity का part माना जाएगा ये item पता है क्यों मैं minus कर रहा हूँ, ये item पता है क्यों add कर रहा हूँ, ये item minus इसलिए कर रहा हूँ क्यों operating का part ही नहीं है यहाँ से हटाओ, और ये item जितने भी ये इस पर star बना देता हूँ, ये adjustment का part होगा, सर मैंने यहाँ add करने का मतलब, अगर किसी भी profit and loss में अगर कोई चीज एड कर देते हो यानि plus कर रहे हो net profit में, इसका मतलब इसे हटा रहे हो और minus करने का, अगर minus वाले चीज़ों को आप, इधार रहे हो यानि अगर इस profit and loss में आप ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जीपी मेरा है एक लाग, सैलरी है हमारा बीस हजाद, और मैं अगर देखूं, इंटरस्ट है मेरा पांच हजाद, और मेरा देखा जाए तो rent receive है मेरा छे हजाद, तो काईदे से देखा जाए, तो सर एक लाग, छे हजार यह आता है और एक लाग, छे हजार इधर लिखने के बाद, माइनस कर देंगे पच्च्च्च्च अजार रुपे तो कितना आएगा net profit? बताओ, एक छे में से पच्च्च्च्च्च्च माइनस करोगे तो 70 मैंने का भाया, इसके अंदर ना दो बाते हैं से related information आपने डाल दी है P&L के अंदर, जो कि P&L से purely related नहीं है वो कहीं और से related है तो बोला उसको हटा दिया जाए, तो कैसे हटाएंगे सर इसको हटा देंगे और इसको भी हटा देंगे फिर हमारा profit क्या निकल के आएगा सर profit फिर निकल के आएगा हमारा तो इसका मतलब एक दूसरा तरीका भी था हमारे पास 79 के अंदर मैंने जो पहले लिखा था दूसरा तरीका क्या था कि हम इसको cut pit तो नहीं कर सकते हटा देते हैं या फिर एड के फॉर्म में या फिर माइनस के फॉर्म में इसलिए ताकि हमारा नेट प्रॉब्ब वो क्योंकि कहीं और से रिलेटिड है फानिंसिंग या इन्वेस्टिंग से और इससे हमारा नमबर तीन गुडविल लेकिन सर गुडविल तो यहां पर है तो सर यह गुडविल पता है कौन सा इंक्रीज जब गुडविल डिक्रीज हो रहा होता है तो यहां आ जाता है और जब इंक्रीज हो रहा होता है तो किसका पार्ट माना जाता है वो investing का part हो जाता है समझ रहे हैं बात को क्या और भी चीज़े लिखने की ज़ुरत है नहीं सर इतनी चीज़े जानकारी जस बेसिक बेसिक point बता रहा हूँ बस बात खाता हूँ सर investment में भी same चीज़े हो सकती है इसमें क्या add होगा क्या less होगा जब हम investing activity का format बनाएंगे तो बड़ी simple सी बात कर लेंगे अभी सर्फ अतना पता होना चीज़े के कौन सा part कहाँ चाह है सर share capital का क्या क्या part है यह बताते नमबर वन equity share capital नमबर दो preference share capital नमबर तीन आपका security premium यह तीनो part आपका share capital का part होगा इसके बाद आ जाते हैं इसमें क्या क्या होगा debenture और क्या हो सकता है सर loan और क्या हो सकता है सर cash bank overdraft bank overdraft और क्या हो सकता है cash credit हाला कि यह current assets का part होता है लेकिन AS में पहले confusion था इस accounting cash flow में पहले confusion था ICI ने और government ने बोला भाया क्यूंकि bank overdraft ऐसे nature का है कि मतलब आप हमेशा लेते ही रहते हो तो वो loan कभी खतम ही नहीं होता एक loan दिया दूसरा चड़िया एक loan दिया तो loan तो बराबर ही रहा तो यह long term का ही part balance sheet के अंदर जब लिखोगे तो उसे short term में लिखना लेकिन अगर cash flow statement बनाओगे तो उसे long term मान लेना short term में लिखा होता है लेकिन क्या मान लेना है अपने long term हम इसलिए यहां आगया मैंने यहां देखो हटा रखा bank overdraft and cash and sorry cash credit क्या होता है यह दोनों हम difference अलग से बाद में देखेंगे जैसे जैसे आएगा सर कुछ बाते note यानि cash flow statement को बनाते time पे कुछ note भी हमें ध्यान रखना है सर क्या note ध्यान में रखना है और क्या चीज़ों को ध्यान रखना है note क्या note थोड़िए हम format में करेंगे note को एक बार फटा फट क्विकली देखें हमें cash flow operating activity बनाना है तो क्या देखना पड़ेगा हमारे पर दो ही चीज़े पी इंडल और balance sheet तो क्या क्या देखना पड़ेगा एक तो profit and loss पूरा देखना पड़ेगा और balance sheet भी पूरा देखना पड़ेगा या उसमें से कुछ पार्ट क्या पार्ट देखना पड़ेगा current assets और अगर हमें investing activity बनाना है तो हमें क्या देखना चाहिए fixed assets और investment अगर हमें बनाना है financing activity तो क्या देखना चाहिए share capital और dividend paid किसका पार्ट है dividend paid dividend किस पर payment किया जाएगा shares पर payment किया जाएगा तो किसका पार्ट होगा dividend paid financing dividend receive किसका पार्ट है interest paid किसका पार्ट है interest receive किसका पार्ट है rent paid किसका पार्ट है operating goodwill return यहां तक किसी बच्चे को परिशानी स्रिफ बेसिक सभी बच्चों ने जवाब दिया इनवेस्तिक सभी बच्चे जवाब दे रहा है मैं देखता जा रहा हूं सभी स्टुडेंट का वन बाइवन आंसल में सबसे पहले अगर हमारा concept build up हो जाता है तो उसके बाद कुछ सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा मैंने कुछ सवाल prepare किये हैं ऐसे ही कि आपका एक थोड़ा सा test type का हो जाए कि आप बता पाओ कि सही माईने मैं आपको समझ में आया है या फिर ऐसे ही देखें यहाँ पर आपको तीन चीजों पर ध्यान देना या तो operating का पार्ट होगा या investing का पार्ट होगा या financing का पार्ट होगा चलिए सर आप भी check करिए मन के अंदर आप देख लीजिए कि कौन सा किसका पार्ट हो सकता है माइंड के अंदर calculate कर लीजिए जैसे मैं माइंड में calculate कर ले रहा हूं आप भी माइंड में calculate कर लीजिए इसके बाद आंसर लिखूंगा तो अपने माइंड से टैली कर लेना कि आपने सही सोचा था या गलत ठीक है पढ़ लिया लिखना चालू करूं क्योंकि हर बच्चे से पूछूंगा तो फिर बहुत ज्यादा टाइम लग जागा इसलिए माइंड के अंदर देख लो और फिर खुद ही टिक मार्क करना माइंड के अंदर सही था गलत काफी बच्चों का जवाब भी आ रहा है वन यह है टू यह है चलिए लिखना चालू करें द्रूर बच्चों कर हिर कर दिए उड़ पτο c poured ट लो पना इन सबीव ट एर टपर बटेव ट बॉटन लिए तुकिंध कि तुकर थेंट बटेट मात्विदा सम्ट पनती वी करी और ठीम टिर पिटिए के तूहिंथ प्ट्रया माम और क्या है डिबेंचर फाइनेंसिंग रिसिप्ट इंट्रस्ट ओन डिबेंचर फाइनेंसिंग नहीं है इन्वेस्टिंग है इस्व डिबेंचर क्या यही सोचा था कि सभी बच्चों ने यही सोचा था चेक कर ये क्योंकि काफी सारे पॉइंट से दस पॉइंट दस होगे इतने जल्दी एक दो तीन अच्छा दस होगे चलिए आगे भी देखते है अगले पॉइंट पे चलिए यह जस्ट अगर आप इसका जवाब दे पा रहे हो ना विकॉस आफ आपने कॉंसेप्ट को समझा है तुक्का नहीं मारना आपने कैस सेल्स किसका पार्ट है ओपरेटिंग कैस पेट टू सप्लायर यहां मेजर सप्लायर है कैस पे फोकस मत करना बोलो कैस सेल्स कैस तो बताए नहीं था यहां किसको पेमेंट हो रहा है वो मेजर देखा जाएगा सर्कैस पेमेंटा सलरी अंभीडेगेंट प्रकैस पेमेंट अक्वारी रिंफेस्ट का पेमेंट यहां किस्पींट डेखा न्युठा पांट बद्वेंटा पिंटार्ट अंभी पीछे भीन य। प्रचेस ऑफ मसीनरी प्रोसीड प्रोसीड का मतलब होता है सेल करना ठीक है ना प्रोसीड फ्रॉम सेल ऑफ मसीनरी इशू लॉंग ट्रम बॉंड क्या होता है डिबेंचर का दूसरा रूफ है यह इशू आफ बोनस शियर्स चेक करिए जो आपने सोचा था क्या सभी बच्चों ने यही सोचा था फटा फट बता दें सभी बच्चों ने यही सोचा था बता दें फटा फट सभी बच्चों का एफए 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 बिनीता निधी विष्णू आसी शरीता सभी बच्चों का लगबग लगबग एफए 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 एक बच्चा तो यह लिख रहा है यहां पर issue of shares purchase PPE PPE मतलब के यहाँ पे PPE क्या होता है यहाँ पे यह ना fix assets है हम आगे पढ़ेंगे property plant and equipment आपने depreciation chapter में भी पढ़ा सा PPE सबको पता है very no के यह तो कई बार हम ना shares को issue करते है other than cash याद करो हमने share दे दिया और assets ले लिया यहाँ पे तो cash inflow outflow ही नहीं है तो cash flow तभी बनेगा जहाँ पैसा आएगा या पैसा तो इसके अंदर देखा जाए तो क्या होगा हमारा यह किसी का part और यह no flow है non cash item मैंने बोला नहीं किसका non cash item भी बताईए तो non cash item conversion of deventure into share यह किसका part है non cash यहां financing investing और operating से थोड़ा मैंने अलग एक point डाल दिया कि आप समझे इसका cash flow जो भी जितने भी यह वाले है ना non cash item यहां पे जो मैं लिख रहा हूं इसका cash flow में कोई काम ही नहीं है हम जब पढ़ेंगे practical question में तब देखेंगे sir cash sales sir proceeds from long term borrowing sir cash received from trade sir purchase long term investment sir receipt of preference share से पैसा मिला sir dividend receive हुआ है share से sir refund किया income tax sir interim dividend paid किया sir dividend तो share से related है ना पर चेज गुडविल किया है मैंने इन्वेस्टिंग का पार्ट है office administration expense paid office का खर्चा पेड और ब्रोकर पेड इश्यू अफ शियर्स बाइक कनेक्टिड का है शियर्स से कनेक्टिड है तो financing समझ में आया या तो कोई देखा था है जी सबसे पहले हमने क्या क्या कर लिया वो सारी बातों को देख लेते हैं हमारा cash flow statement एक simple सा chapter है और इसके अंदर हमने पहले समझा था कि भाई cash flow statement क्यों बनाया जाता है और यह किस से related है और किसका पार्ट है यह financial statement का पार्ट है यह सर cash flow statement के अंदर तीन activity थे हमारे operating activity, financing activity और एक investing activity अगर आप operating activity करना चाहते हो तो आपको एक profit and loss के सारे item को अच्छे से study करना पड़ेगा और एक current assets और एक current liability को अच्छे से study करना पड़ेगा और profit and loss में से भी सारे item को आपको नहीं देखना उसमें से कुछ चीज़े add होगी, कुछ चीज़े less जो noon cash item है add और other आपका less हो जाएगा इसके बाद investing activity में fix assets से देखना है और investment से और financing में loan और share capital इस से related हमने कुछ questions भी देखे थे purchase machine यह कहां कहां जाएगा although यह आपको last class में जो बच्चे जिनकी first class होगी न उनको यह video available हो जाएगा यह video available हो जाएगा ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा last class वाली video available हो गई होगी आप बच्चों का hand raise का रहा है hand raise का मैं answer दूंगा लेकिन last में आज पहले हम और भी कुछ concept को आगे बढ़ा के लेके चल रहे है ठीक है आप chat में लिख दीजिएगा मैं बिल्कुल definitely answer में लेगा हूँ issue of shares वगएरा नहीं हुआ यह first chapter start है अभी तो exam ही चल रहे है बच्चों के कुछ के और अभी तो exam खतम हुआ है तो first chapter एक तरीके से चलेगा हमारा second sim का और जिनको पुरानी classes देखनी है और डेडी folder में upload कर दिया है वो देख सकते हैं चलिए सर आज हम बात करेंगे formatting की सर किस चीज की formatting cash flow statement बनाने का न एक format है format in the sense कि हमें cash flow statement कैसे करना है यहान से देखिएगा और उसी format में हम end तक लेके चलेंगे ठीक है दो method होते हैं cash flow statement के direct और indirect हमारे slave us में indirect method ही होता है direct method बहुत कम या फिर मैं कहूं ना के बराबर होता है तो मैं तीनो format एक बार में बनाऊंगा आपको भी noting कैसे करना है मैं समझाऊंगा अभी पहले में बना लेता हूं यहां पर आएगा detail detail और amount ऊपर आपको लिखना है cash flow statement particular और नीचे date डालना है जिस date का है हम पहला activity करेंगे जिसका नाम होगा a part आपने भी a part लिखना है और a part होगा हमारा cash flow from operating activity थोड़ा सो short कर दिया cash flow from operating activity अभी बता देंगे उसके बाद बाद में इस यहां पर आपने लेना है सबसे पहले net profit और direct यहां लिखना है अब सर इसमें कुछ चीजे में add करने वाला हूं depreciation good will return of good will return of transfer tf का मतलब transfer to journalism ταütर अ dogma इतैसित करने अ लत प्यूज कर ले स्वी हाले खाने लाँ देर डाँ बसेट वी दीचे लाँ इंहें सोज एम प्यूज कर Então C? Loss on Sale of Fixed Assets, Interest on Loan, या Debenture के लो, Dividend Paid, Dividend Paid, हाला की एक आइटम और आना, प्रोविजन, पोटेक्स, डिविदेन पेड, प्रोटेक्स, कुछ चीजें लेस हो जाएंगे, सर, कुछ चीजें लेस हो जाएंगे, लेस हो जाएंगे, सर, क्या-क्या लेस होंगे, सर, लेस हो जाएंगे, रेंट रेसीव, डिविदेंट रेसीव, एक बार में पूरा पॉरमेट बना रहा हूं, फिर पूरा समझेंगे इसको, कुछ चीजें यहां इनकॉर्परेट नहीं करूँगा, जैसे एक्स्ट्राओर्डिनरी आइटम वगेरा, वो मैं अलग से समझाता हूं, तो इसलिए मैं अलग से लिके चलूँगा, इसके बाद जो हमारा रिजल्ट निकल के आएगा ना, इसको बोलेंगे, नेट ओपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर वर्किंग क्यापिटल बिफोर, इसके बाद, यहाँ पिर, इसके बाद, अक्रेस, अक्रेस, decrease in current asset, decrease in current liability, CLC ये समझ जाएगा, increase in current asset, मैं नोटिंग करने के लिए प्रॉपर टाइम दूँ हूँ, यहाँ पर लिखेंगे, Cache end, Cache end, Cache generation, यह फिए, Cache generation from operation, इसके बाद, less कर देंगे, income tax, paid, और यहाँ income tax, CY लिखेंगे, चर्ण्दी और एक-और पिंट लिखेंगे, आ कर पिंट लिखेंगे आ, these are in pót wait- मैं, यह सरा इस ना हैम, और ये ऐसे लाइन कीच रहा है आपने और इन सभी का टूटल इधर लिखेंगे और इसका और इसका टूटल इहां लिखेंगे इन सभी का टूटल इहां और इन इहां या जाएगा cash flow या फिर यूज फर यूज फिल्च रम जाले के लोड़े देव गर अवालोप तेार आदिकाफिश्हुर्ट, हाले से लिएकाफिश्ही टार ट्यक्टिशिक ट्यक्ट्टनिक ट्यक्टिकश जाया सकते है। बीपर्ट बीपर्ट तो बीचनियो है यह बीपर्ट पहले हम ओपरेटिंग एक्टिविटी समझ लेते हैं फिर इस पे बेसिस पे एक कोश्चन कर लेते हैं फिर हम इन्वेस्टिंग और फानिसिंग पहेंगें थोड़ा-थोड़ा समझ भी आने लगेगा तो फिर हमें करने भी बेर्चा लगेगा सबसे पहला मैं हर एक चीज को समझाऊंगा पहले सबसे पहले बात आती है नेट प्रॉफिट सर कैसे लेना है नेट प्रॉफिट पॉइंट नमबर वन नेट प्रॉफिट और ये नेट प्रॉफिट मैंने जो लिया है वो है आफ्टर टेक्स जो मैंने net profit लिया है वहाँ पर वो है after tax यह कहां मिल सकता है देखने को maybe यह statement of profit and loss में मिले या फिर adjustment में मिले या फिर balance sheet में मिले गाई सर स्टेटमेंट profit and loss में कहां मिलेगा यह आपके पास statement profit and loss पुराने वाले method से है जो आपने सीखा हुआ है पुराना वाला pattern है तो यह आपका profit and loss एक तरीके से होगा लेकिन फिलहाल आपको नए वाला pattern देखने को मिलेगा मैंने इसको पुराने वाला first question करने का try किया है फिर मैं नए वाले से करूँआ है कुछ statement profit and loss यह सारा चीजें उसके अंदर given होता है ठीक है ना तो यह जैसे यहाँ पर जो यह profit है ना यह जो आप profit देख रहे हैं ना 35500 इसी profit को उठा लेंगे सीधा वो यहाँ पर ले लेगे पहला matter दूसरा कई बार हो सकता है आपको इस profit and loss के या balance sheet के बाहर adjustment में देखने को मिले तो simple adjustment वाला ले ले लेगे मुद्दे की बात है सर balance sheet का balance sheet के अंदर जब आओ गया ना तो कई तरीके से given होगा main यह समझना है हमें समझना कि यह आपको पता हो सकता है लेकिन फिर भी यह तो पूरा पेज हमारा एक format में ही जाएगा चलिए example suppose आपको मैंने एक balance sheet दिया और हमेशा balance sheet में दो साल का data होगा जैसे 2022, 2023 मैंने एक balance sheet बना लिया ठीक है और आपको liability side में जो हमारा यहां तो हलागी particular लिखते हैं और फर्स्ट पॉइंट आता है इसमें जिसको हम रोमन में लिख लें इक्विटी एंड लियाबिलिटी इसके बाद क्या आता है ए पार्ट शेयर हुल्डर फंड मैं थोड़ा शॉट लिख रहा हूं फिर इसके अंदर आता है हमारा state a part share capital और बी पार्ट आता है reserve and surplus इस reserve and surplus के अंदर profit देखने को मिलता है जनरली reserve and surplus के अंदर तो कितने cases बन सकते हैं सारे case देख लेंगे चलिए पहला कीज देखे मान लो मैंने यहाँ profit लिखा simple पांच हजार और यहाँ छे हजार तो जो हम cash flow operating activity में लिखा है ने मैंने net profit तो यहाँ पर पता ही क्या लिखेंगे एक हजार सर कैसे एक हजार पहले पांच हजार था अब कितना हो गया हमारा 6000 तो इसका difference लिया जाता है इसका difference तो 1000 वहाँ हम code कर देंगे अगर यह वाला pattern हुआ तो कोई difference वाला सवाल नहीं है यह वाला adjustment में हुआ तो कोई difference नहीं लेकिन balance sheet में होगा तो हमें difference लेके चलना होगा समझ में आ रही है बात आपको चलिए सर दूसरे pattern पे चलते हैं पहला pattern समझ में क्या गया दूसरा आप से पूछूँ आप बताना जवाब देना मुझे आप से जवाब चाहिए मुझे second example मान लो मैंने लिखा पांच हजार और तीन हजार अब बताइए पांच हजार और तीन हजार आपके सामने दिख रहा है अब हमें दो हजार का difference लेना है तो मैं यहाँ पे दो हजार का difference कैसे लिखूँ negative में लिखूँ या positive में comment में जवाब देजे दो हजार का difference लेना है तो दो हजार का loss मानूँगा मैं जो मैंने भी example लिखा था कि मैं दो हजार का इस वाले example में loss मानूँगा या profit मानूँगा पहले वाले के नीचे answer भी लिख देता हूँ answer 1000 रुपे profit दूसरे वाले में बताइए सभी बच्चे बता रहे हैं सर लॉस होगा 2000 रुपे सभी ने जवाब दे दिया 2000 का लॉस होगा तो answer लॉस 2000 चलिए very good अगले point पहला रहता है नहीं यहांसे ठीट है थार्ड एक्जामपल सपोस करिए मैंने लिखा 1000 और 2000 लेकिन यह minus bracket का मतलब loss होता है अब बताईए answer में क्या लिखेंगे मुझे cash flow statement में क्या दिखाना चाहिए बताईए minus का 1000 रुपे दिखा दे या क्या दिखाना होगा कौन बताता है मुझे यहां पे cash flow में यहां profit अभी हम profit हर एक चीज पे detailed discussion चलेगी पहले हम profit पे समझ ले अब इस वाले example में बताईए profit कितना लिखेंगे answer में बच्चों ने जवाब दिया सर 3000, 3000 सभी बच्चों का जिसने भी जवाब दिया 3000, 100% उनका जवाब ठीक है 3000 चलिए सर, समझ में आए क्योंकि समझो 1000 तो पहले profit में थे फिर हमने 2000 के loss में पहुंच गए तो ultimately 1000 रुपे जो profit था वो तो नुकसान होई गया तो 1000 ये नुकसान और 2000 का और नुकसान तो total मिला के कितने का नुकसान 3000 तो इसलिए ये 3000 के loss में जाएगा चलिए सर होगा तो मैं नीचे भी ले लूँगा एक्जाम्पल के चलिए सर एक्जाम्पल नंबर था ये 1 ये 2 और ये 3 आजा ये 4 पे मान लिया जाए 2000 का loss और 1000 का loss अब बताईए answer क्या होगा कौन बच्चा बताएगा answer बताओ क्या लेना चाहिए 2000 का loss और 1000 का loss तो 3000 रुपे का loss ले लेना चाहिए क्या लेंगे बताओ आब बताओ 3000 आपके साफ से 3000 भाई लाइव वाले बच्चे बता दे सर 3000 वाले दुबारा 1000 पिंकी का जवाब 1000 1000, 3000 मिक्स जवाब है तो यहां का आंसर होगा 1000 प्रॉफिट सर कैसे देखो पहले 2000 का लॉस था अब आज मेरे 2000 का लॉस है यह लॉस मेरे पास ही है कल मैंने बुल आप 1000 का लॉस बचा तो मतलब 1000 कमाएं होंगे मैंने सोचो तभी तो 1000 का लॉस बचा होगा इसका मतलब हमने ढूड़ना है डिफरेंस में कि आपका नेट में प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ तो यहां पर हमने क्या देखा 1000 का लॉफिट चलिए यहां से अगला एक्जामपल नमबर लेके चलेंगे एक्जामपल नमबर पांच दो हजार और एक हजार आंसर बताईए बिल्कुल ब्रैकेट मैं तो लॉस है यह दो हजार मैं थोड़ा बढ़ा कर देता हूँ आपके लिए आंसर क्या है बताईए तीन हजार का तीन हजार प्राफिट बिल्कुल सही जवाब पहले दो हजार का नुकसान हुआ उसको रिकवर किया और हजार और प्लस में आगे तो प्राफिट होगा तीन हजार प्राफिट अगला एक्जामपल एक्जामपल नंबर छे एक हजार आगे कुछ भी नहीं है एक हजार और आगे कुछ नहीं है बताईए अंसर क्या होगा यहां पर एक हजार रुपे का लॉस क्योंकि पहले हजार रुपे पर प्राफिट खा अब कुछ भी नहीं है तो हजार रुपे का यहां क्या होगा सर लॉस हो जाएगा समझे बात एक और एक्जामपल एक्जामपल नंबर साथ तो हजाब अब क्या होगा दो हजार का प्रॉफिट मैं सारे छोटे छोटे केसिस ले लू तांकि कॉंसर्ट पक्का हो जाए और मेरे हिजाब से आपको समझ में आ गया होगा कि करना क्या है बस एक और लास्ट एक्जामपल लेके खतम करते हैं इसको आठ क्या होगा कितने का लॉस तो आंसर लॉस दो हजार तो जितने बच्चे भी लाइव है वो देख रहे होंगे कि क्या है नहीं है तो मेरे हिसाब से आपको प्रॉफिट का एक फंडा बहुत बच्चों को क्लियर हो भी सकता है और जिन बच्चों को क्लियर नहीं होगा तो इस तरीके से देखने को मिल सकता है अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस में दिया कोई जंजटी नहीं हो ही आप प्रॉफिट को उठा लीजिए अगर आपको बैलेंस शीट में दिया तो वहाँ आपको डिफ्रेंस से काम चलाना पड़ेगा और डिफ्रेंस में कुछ भी हो सकता है तो इतने सारे एक्जांपल में क्लियर हो गया आपको अट्जस्मेंट में होगा तो अट्जस्मेंट का सीधा उठा लीजिए सर एक बार दोबारा समझा दो प्लीज एक्स्प्लें थ्री एंड फॉर्थ केस थ्री एंड फॉर्थ केस थर्ड केस में देखे पहले हजार रुपे का प्रॉफिट था मैं पूरा ही एक पर बता देता हूँ यहाँ पे हमारा पांच हजार का प्रॉफिट था दो हजार बाईस में और 2023 तक हम 6000 रुपे प्रॉफिट पे पहुंच चुके हैं तो मतलब हमने 1000 रुपे और कमाया है इसलिए आंसर इसका 1000 प्रॉफिट है यहाँ पे 5000 रुपे का प्रॉफिट है लेकिन अब 3000 रुफिट रह गया है तो 5 वाला प्रॉफिट तीन होने का कारा ने नुकसान कर बैठे आप 2000 तो इसलिए 2000 का लॉफिट है यहाँ पे 1000 रुपे का प्रॉफिट है तो 2000 का लॉफिट है तो 1000 का प्रॉफिट वो तो गया ही मेरे जिव से दो का और लॉफिट होगे तीन का लॉफिट है यहाँ 2000 का लॉफिट है तो 2000 को पहले कमाया होगा फिर एक और कमाया होगा तो अल्टिमिटली 3000 का प्रॉफिट है यहां पे 1000 रुपे था और आप कुछ भी नहीं बचा तो इसका मतलब आपने पूरे 1000 रुपे गवा दिये तो 1000 का लॉस हो गया यहां पे कुछ भी नहीं था और आपके 2000 हो गया तो इसका मतलब 2000 कमा लिया आपने तो 2000 का प्रॉफिट यहाँ पे आपका कुछ भी नहीं था अब 2000 का नुकसान हो गया तो इसका मतलब 2000 का लॉस है ठीक है किलियर सभी बच्चों को बढ़ें आगे हम तो यानि सर हमने इसमें से यह पॉइंट देख लिया अब मैं इस पे कुछ पॉइंट पे ने स्टार लगाने जा रहा हूँ सर इस्टार का मतलब क्या है सर स्टार का मतलब जिसके उपर अडजस्मेंट होगा और उस अडजस्मेंट के साथ हम करेंगे इसको like depreciation और किसी पे प्रोविजन फोर टेक्स और किसी पर होगा जी हाँ इस पर होगा इस पर इनवे ना अड़्जस्मेंट देखने को मिलेगा अब और सबसे पहले net profit निकालेंगे फिर depreciation सवाल में दे रखा है तो directly add कर लेंगे अड़्जस्मेंट में है तो अड़्जस्मेंट के हिसाब से कर लेंगे लास्ट क्लास में बताया था मैंने तो आप ध्यान से देखो यह जो मैंने पिंक मारकर से लिखा हुआ है यह सारे noon cash item है कौनसे आइटम है यह तो noon cash item add हो गया और यह जो दो मैंने green से लिखा है यह expense related to financing activity है क्योंकि interest paid और यह तो यह हो गया और यह जो मैंने यहाँ पर yellow type का लिखा है यह सारा income related to investing activity है तो minus हो गया तो पहली class में हमने यह देखा तक क्या करेंगे तो simple सी बात है depreciation net profit लिखेंगे फिर depreciation क्या होगा add हो जाएगा depreciation adjustment से भी हो सकता और यहां भी adjustment भी देखें goodwill return of का मतलब जैसे पांच लाग का goodwill था अब चार का बच गया तो एक लाख रुपए का difference amount यहां add हो जाएगा transfer to general reserve पहले 2000 का general reserve था अब 3000 का हो गया इस transfer को मैं यह भी बोल सकता हूं increase तो अभी यहां आ जागा simple preliminary expense return of सबाल में दे रखोगा return of का मतलब क्या होता है कम हो जाना के घट जाना loss on sale of fixed assets adjustment का part होगा provision for tax current year का होगा या फिर adjustment का part होगा आपका given होगा interest on debenture यह भी adjustment से मिलेगा नहीं मिलेगा directly add हो जाएगा और dividend paid और dividend paid हमेशा होगा यह previous year का ठीक है rent receive simple दे रखा होगा dividend receive simple दे रखा होगा profit यह simple दे रखा होगा अब आज आते है working capital अब आप ध्यान से देखिए यह सारे profit and loss के part है तो हमारा net operating profit आ गया sir net operating profit मतलब P&L की item है आप ध्यान से देखिए तो हम P&L को न operating का part मानते हैं तो profit and loss से minus करने के बाद क्या आगया net operating profit आगया before working capital changes sir working capital क्या होता है working capital हमारा current assets minus current liability यानि working capital का मतलब जहां current assets और current liability का लिना देना होगा उसे working capital हम कहेंगे लेखिन लेखिन यहाँ पर मैंने लिखा है increase in current liability अब ध्यान दीजिएगा मैं कुछ example भी लूँगा और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ accept current liability लेगे ना तो accept bank overdraft BOD ठीक है ध्यान रखिएगा current assets में accept cash का balance और bank का balance मैंने वहाँ भी लिखवाए था तो यहाँ पर नहीं consider करेंगे cash का balance और बाकि सवाल करते करते हैं यह सारी बाते आपको याद हो जानी है ठीक है अब सर हमारा यह वाला हिस्सा तो यह fix है ऐसे ही पढ़ना है और यह वाला हिस्सा पताय क्यों add less होता है यह वाला हिस्सा जो होता है working capital वाला हमें देखना पड़ता है कि cash अगर outflow होता है हमें इसा याद रखिए कि cash flow में एक छोटा सा concept चलता है cash अगर outflow हो रहा है तो that is minus हो जाएगा और अगर cash हमारा inflow हो रहा है तो plus हो जाएगा यानि जब कभी पैसे आएंगे हमारे पास तो हम statement में plus कर देते हैं मूट लिख देता हूँ सर इसमें कैसे देखने का एक बड़ा simple सा तरीका है यहां तक operating investing मुझे यहां पर लिख देते हैं यहां पर आएगा बिजनस के लिए अगर good है तो minus होगा सर बिजनस के लिए कैसे good मतलब अगर आपका asset increase होगा assets अगर आपका current assets क्या होगा अब बताइए अगर आपका मैं बोलू कि आपका current assets पहले 5000 था और बढ़ गया तो यह business के लिए good है यह bad है आपका current debtor पहले 5 लाग का था अब 7 लाग हो गया तो business के लिए good है भाई business का assets बढ़ना एक तरीके से good बाना जाता है अब बताओ current liability में आप खुछ सोच के बताओ क्या होगा current liability में यानि liability क्या हो जो कि business के लिए good बन जाए तो आप बोलोगे sir liability क्या हो मतलब liability घट जाए liability क्या हो घट जाए तो यहां से हमें पता चल जाएगा के हमारा good है या फिर यानि कोई चीज़ बिजनस के favor में है तो उनको minus कर देते हैं अभी क्यों करते हैं वो भी समझ लेंगे और दूसरा अगर business के लिए bad है not good या फिर कह सकते हो bad तो हम उसे plus करेंगे sir जैसे increase जैसे मैं अगर बताऊं current liability तो बताईएगा आपको बताना है current liability current liability के साथ ऐसा क्या हो कि हम बोले भाई business के लिए ठीक नहीं है बढ़ जाए या घट जाए तो जबाब है increase तो यानि current liability same अगर हम बात करते है current assets बुरा बुरा सोचना है आपको तो आप मुझे बताईए कि ऐसा क्या हो business के साथ के current assets हमारा minus में चला जाए मतलब current bad हो current assets को लेकर उसकी बैड कब होगी जब वो घटेगा तो क्या हो जाए हमारा decrease और मैंने अभी एक छोटा सा ये भी example concept बताया आपको के भाई साब ये चीज़ों तो हम सीख रहे हैं बहुत अच्छी बात है समझा आ रहा है एक trick है ये लेकिन conceptual देखा जाए तो यहाँ पर लगता है cash inflow और outflow मैं example के साथ भी समझा देता हूँ मान लेजिए 2010 और 2011 ठीक है आपका debtor एक लाक रुपए है अब debtor आपका साथ हजार हो गया इसका मतलब debtor हमारा घट रहा है debtor घट रहा है मतलब current assets घट रहा है सर current assets घट रहा है तो business के लिए क्या है bad है या good है bad है तो इसे मैंने बोला trick है ये bad को add कर देना है trick है तो सर ये business के लिए bad है तो हमने add कर दिया क्यूं करा add logic समझना cash inflow और outflow का तो simple सा fund पाता है बार्वी में पढ़ा अब आपका एक लाक रुपए से 60,000 हो गया मतलब आपने cash को receive किया होगा कितने 40 तो 40,000 रुपए यहाँ पर add कर देंगे लिए ठीक है ने कितना add करेंगे हम 40,000 रुपए add कर देंगे ठीक है ठीक है ठीक है दूसरा example देखो मैंने debtor का घटना बता दिया अब मैं debtor का बढ़ना या फिर और कोई concept ले लेता हूं मान लेते हैं मेरा stock stock मैं अब पहले 6000 था अब मेरा 7,000 हो गया अब debtor क्या assets क्या हो रहा है बढ़ रहा है तो business के लिए क्या है good है तो मैंने बोला minus करो तो भाईया आपका 6000 से 7,000 क्या होगा आपने 1000 रुपए का और खरीदा होगा तो इसके लिए क्या दिया ह होगा आपने पैसा तो outflow है तो इसलिए क्या हो गया यह माइनस concept समझ में है क्यों हम चीजे एड कर रहे हैं और क्यों हम less कर रहे है अगला देखते है current liability क्रेडिटर आप बताओ 5000 से क्रेडिटर मेरा 4000 हो गया अब बताओ इसका मतलब क्या समझें 5000 से 4000 हो गया मतलब घट गया और liability का घटना business के लिए good बाना जाता है लेकिन हम minus करेंगे क्यों क्यों क्योंकि 5000 से 4000 हो तो 1000 रुपए हमने payment किया होगा payment करने के वज़े हमारा घट गया यह ठीक है दूसरा एक्जामपल आपका घटने का भी मैंने ले लिया तो एक liability बढ़ने का भी ले सकते हो जैसे आप मान लो loan ले ले लेते हैं छोटा सा short term loan ले ले लेते हैं मैंने 2000 से 3000 हो गया तो यह business के लिए bad है न लोन बढ़ी गया 2000 से जो short term loan है 2000 से कितना होगे 3000 तो क्यों बढ़ा होगा logic बताओ आपने loan लिया होगा और loan जैसे ही लिया होगा तो आपके पास क्या आया होगा कैस आया होगा तो इसलिए यह बढ़ी जया तो यह मैंने एक छोटा सा example बता है जिसके इसाफ से लेकिन आप यह याद रखे सिंपल सी बात है अगर हमारा assets ऐसे अगर हमारे business के साथ bad activity लगे के business के साथ बुरा हो रहा है business के favor में चीज़े नहीं होगे तो add कर दें है अगर आपको लगता है business के favor में चीज़े ओर यह बिजनस के लिए अच्छा है business के लिए good है तो क्या कर देना है माइनस कर देना बड़ी सीरी सी बात है तो इनको देखोगे न तो मैंने यहां current assets, current liability लिया तो that's why इसे बोलेंगे हम working capital तो देखो working capital minus plus यहां पे कहीं भी नहीं था अब हो रहा है तो यह इसके बाद अगला heading आएगा हमारा cash generation, cash generation from operation मतलब सब कुछ करने के बाद last minute text paid करेंगे यहां use या flow आजाएगा अगर answer last वाला negative में आता है तो word इस्तमाल करते है cash use from operating activity अगर positive में आएगा तो cash flow from operating activity एक सवाल छोटा सा हो जाए इस पे तो हमारे लिए थोड़ा सा understanding क्या होगा बढ़ जाएगा फिर हम आगे बढ़ेंगे ठीकर ना एक सवाल हो जाए इस पे तो ब साइध हमें space की ज्यादा जरुत पड़ेगी क्योंकि item ज्यादा है तो गोई बात में manage करेंगे हम सरफ इसमें operating activity करने जाए अब जब operating करोगे ने तो उपर टॉप पे लिखोगे cash flow प्रॉप ओपरेटिंग एक्टिविटी ठीक है डिटेल और अमाउंट है डिटेल और अमाउंट है सर यह कोश्चन टैनियर का है या बुक का यह अभी फिल सबसे पहले मैंने कहा यहां पर क्या लिखना है सबसे पहले हमें लिखना है यहां पर net profit सर नेट प्रॉफिट देखा जाए तो कौन सा लेना है यह वाला तीन लाख 35,500 ले लिया हमें अब इसमें से हमें आइटम ढूंदा है जो आइटम ऐसा होगा के रेंट पेड तो भी यह असली में कैस गया बिजनस कही है तो उसको तो छोड़ देंगे ऐसे आइटम को यहां पिक करेंगे जो कि expense related financing activity, noon cash item या income related investing activity सबसे पहला loss on sale of furniture है तो भी यह एड हो जाएगा एड हो जाएगा क्योंकि noon cash item है यह loss on sale of fixed assets कितने रुपय का 15,000 चलिए discount on issue of debenture return of इसे preliminary expense भी बोलते हैं तो अब discount return of हो रहा है तो discount return of भी एड हो जाएगा सर होता क्या है यह 12,000 suppose आपने किसी को discount दिया अगर shares पे हम discount देते हैं हलागे shares पे तो ban हो चुका है मतलब government ने मनाई कर दिया debenture पे दे सकते हैं अब 100 रुपय का debenture आपको मैंने 90 में दिया तो आपने मुझे 90 रुपय दिया तो 10 रुपय क्या मेरे जीव से cash जाएगा मैंने 100 का समान आपको 90 में दे दिया जो 10 रुपय का नुकसान है इसके लिए केकसी को पैसे दूँगा मैं नहीं दूँगा तो यह कौन सा item हो गया noon cash item इसलिए यह add हो गया हमारा कितने रुपय है 15,000 इसके बाद depreciation on sundry assets तो depreciation तो यहीं आएगा noon cash item इसलिए और depreciation कितना है 85 इसके बाद goodwill return of यह भी आ जाएगा कितने हमारे 25,000 इसके बाद journal expense है तो journal expense तो वेपार का खर्चा है नॉर्मल खर्चा है तो यह operating activity का पार्ट है लेकिन हमारे profit में सही माइनस हुआ है इससे कोई confusion नहीं होने वाला मालिक को तो इसका मतलब इसको नहीं लेंगे ठीक है कितने रुपए है सर शी हजार प्रोविजन फोर tax किसी को नहीं जाता कितने रुपए है सर प्रोविजन फोर 45,000 इसके बाद interim proposed dividend और interim dividend हाला कि थोड़ा पुराना question है मैं इस question में इस interim dividend को काट के ना कुछ और करना चाहता हूँ interim dividend की जगहें पर मैं इसको करना चाहता हूँ salary salary 35,000 रुपए मैंने गलत काट दिया मुझे purpose dividend काटना था मैं इस purpose dividend को काट के यहां करना चाहता हूँ salary अब बताओ salary तो वैपार का खर्चा है तो नहीं लेंगे interim dividend 35,000 रुपए तो किसका पाट है यह interim dividend financing का पाट है सर इंटरिम dividend financing का पाट है लेकिन दिखा ओपरेटिंग में रहे हो तो सर अभी ओपरेटिंग में और वहां ले जाके minus करेंगे जब आएगा तो यहां का point हो गया अब इधर देखिए interest on investment बताईए क्या होगा interest on investment अब आपको बताना है interest on investment क्या होगा interest on investment चलिए format देख लिजिया बताईए interest on investment क्या होना चाहिए सभी बच्चे बताएं सर provision for tax current year का लेना नहीं previous year का लेना है बताईए क्या होगा देखो लिखा हैने मैंने interest वैसे rent receive लिखा है investment यानी investment यानी income related किस्से है तो investing related से सारे क्या हो जाते हैं यहां नहीं लिखा मैंने लेकिन आपको थोड़ा सा logic लगाना है सर यह तो इसी का पार्थ है तो क्या होगा वहाँ पर जाके minus हो जाएगा किस नाम से interest on investment कितने रुपे बारह हजार बारह हजार देख लेते हैं बच्चों जवाब दिया सर लेस होगा लेस होगा ठीक है अब आजाते हैं प्रॉफिट अन सेल ऑफ बिल्डिंग बेचने पर प्रॉफिट हुआ वो भी क्या हो जाएगा लेस सोला है रेंट लेक्चर हौल रेंट मिला है तो सर रेंट भी क्या होगा लेस हो जाएगा क्योंकि आपका बिजनस किसी और का होगा रेंट कितना है हमारा अगर मेरा काम ही होगा ना किराये पे घर को देना तब नहीं होगा इनसारेंस क्लेम फॉर लॉस बाइ फायर अभी इसको मैंने नहीं समझाया है तो मैं आपके लिए एक काम करता हूँ इसका कुछ और नाम दे देते हैं तो इसलिए मैं इसको काट के इसकी जगहार पर नाम बदल देता हूँ जैसे commission receive और discount receive तो sir commission receive भी business का income ही होता है तो कहीं नहीं जाएगा और discount receive business का ही income normal है तो इसको भी कहीं नहीं लेंगा यानि sir PNL में जो कि business से related actual है और उसमें पैसा inflow outflow का चक्कर चल रहा है तो हम यहां नहीं दिखाएंगे सिंपल सी बात है ठीक है चलिए आ जाईए अब यहां पर देखेंगे ना यहां डेटर, बिल्स रिसीवेबल, क्रेडिटर, स्टॉक, प्रोविजन फोर टेक्स, एक्रूड, कमीशन, तो यह सारे एसेट्स और लाइबलिटी की चरचा चल रही है तो अब पहला हेडिंग क्या जनरेट होता है सारे खर्चे लिखने के बाद पहला हेडिंग जनरेट होता है operating profit before working capital changes तो हम वही लिख देते है operating profit before working capital changes net profit before working capital changes changes सर कैसे लिखना style भी आपको पता हो ना जिए पहले यहां से यह total करेंगे अब इन सब को total करके यहां लिखेंगे हम totaling का process last में कर देंगे clear चली आगे की कहानी इससे आगे लेके चलते हैं कि थोड़ा कंजिस्ट्र होजाएगा चलो पर आप वरकिंग सबसे पहले बिजनस के लिए गुड और बैड सूचना है और फिर मुझे बताना तो यहां पर मैं लिख रहा हूं डेटर और अब हमें डिफ्रेंस से काम चलाना होगा तो सभी बच्चे का जवाब आ गया क्या होगा हमारा बताओ सब्सक्रिया क्वारा कीटमे एक फैंतालिस और माईनस में एक लाख फंदरा हजार यानि सतर हजार माईनस होगा तो यहां अमाउं डिटेल अमाउं तो यहां लेस रिखेंगे सटर हजार ठीक है कुछ कफका अगले पॉइंट यहां difference काम हाएगा, creditor देखते हैं, 30 से 70 हो गया creditor, जवाब दो मुझे creditor का, क्या होगा creditor के साथ, बताएंगे creditor के साथ क्या होगा, creditor क्या हो रहा है, 30 से 70 हो रहा है, अब सोचना क्या है आप बिजनस के लिए good या bad, creditor क्या होता है, liability, तो business का bad है एक तरीके से liability का बढ़ना, liability बढ़ रहा है ना यहां पर creditor, तो business के लिए क्या है bad है एक तरीके से और business के लिए अगर bad है तो क्या करेंगे इसको add कर देंगे, add कर देंगे, सिवधा डिविदेंट रिसीव नहीं लिया मैंने? अच्छा 21,000 डिविदेंट रिसीव नहीं लिया? कोई बात में मैं लेता हूँ. चलो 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 लेते हैं. पहले मैं क्रेडिटर. कितने से हमाइ एड करेंगे? 40,000 से. डिविडेंट रिसी भूल गए लेना, चलो कोई बात नहीं ले लेते हैं, डिविडेंट, कितने रुपए था, 21,000, यहीं confusion हो गई थी है न, चलिए इसके बाद है हमारा, थोड़ा साफ सुथरा कर ले इसको, हम पहुंच चुके हैं, यह done, यह done, यह done, stock, stock 150 सी 165 है, तो stock sir, assets होता है, और assets क्या होता है, घट गए, तो business के लिए क्या है assets का घटना, bad है, कितने से घट गए है, पच्चिस से, तो 25,000 क्या हो जाना चीह stock, sir stock, add हो जाएगा, कितने से, 25,000, आगे देखते हैं प्रोविजन फो टेक्स तो प्रोविजन फो टेक्स देखा जाए तो मैंने यहां पे वैसे हला कि अकाउंट बनेगा मैं क्या करूं क्या करूं एक मिनट 45-35 ठीक है तो मैंने फॉर्मिट के अंदर मैं भी इस पे स्टार लगाता हूँ पहले पॉर्मिट दिखा कर बताऊंगा एक्रूड कमीशन सर एसेट होता है एक्रूड कमीशन क्या होता है एसेट्स यह कितने हो गए 13 से 20 हो गया एसेट्स हमारा 13 से 20 हो गया तो बताओ क्या करें एक्रूड कमिशन सर माइनस करेंगे कितने से साथ हजार से ठीक है चलो आगे चलते हैं एक्सपेंस पेड इन एडवांस यानि यह है जर प्री पेड और यह भी क्या है हमारे बिजनस के लिए एसेट्स यह हो गया 14 से 21 तो एसेट्स फिर बढ़ गया और एसेट्स बढ़ना गुड है तो क्या करेंगे माइनस तो 14,000 माइनस 21,000 that is 7,000 ओहो फिर से 7,000 माइनस प्री पेड एक्सपेंस ठीक है इसके बाद प्रोविजन फोर डाउटफुल डेट्स प्रोविजन फोर डाउटफुल डेट्स देखो 14 से कितना होगे हमारा 20,000,000 अल्ड़टी हम यह ले चुके हैं यह 6,000 अल्ड़टी ले चुके हैं ठीक है ना तो अब लेने की कोई अवास सकता नहीं है अल्ड़टी हमने ले लिया है तो इसको नहीं लेंगे यानि सर अगर पहले अगर नहीं गीवन होता इस साइड में कहीं नहीं दिखता तो फिर हम 6,000 रुपे एड कर देते हैं ठीक है ना यह करेंट लाइवलिटी का अंदर जाता है लेकिन इसको आप उपर भी कर सकते हो यहाँ 6,000 और आपका मन करें तो इसे वर्किंग कैपिटल के बाद भी कर सकते हो दोनों ऑप्सन अविलिबल है यह यहाँ करिए यह यहाँ करिए ठीक है चलिए इसके बाद है हमारा आउटस्टेंडिंग वेजिस लाइबिलिटी 15 से 25 बताओ क्या करें आउटस्टेंडिंग वेजिस 15 से 25 लाइबिलिटी बढ़ गया 10 अजार तो प्लस ठीक है अब प्रोविजन फोर टेक्स मैंने छोड़ दिया क्यूं छोड़ दिया मैं यहाँ दिखाना चाता हूँ यहाँ देखो मैंने लिखा है प्रोविजन फोर टेक्स कौन से वाला करंट इयर और यहाँ मैंने माइनस किया है प्रोविजन फोर टेक्स फेड और यहाँ पर मैं एक चीज लिखना भूल गया प्रीविएस इयर यानि करंट इयर का यहाँ एड होता है और प्रीविएस इयर का यहाँ लेस हो जाता है तो हम क्या करेंगे अब बताओ यहाँ पर प्रोविजन फोर टेक्स वाले केस में स्पेशल केस है यह तो 35,000 यह हमारा प्रीविएस इयर और यह है करंट 45 करंट इयर वाला तो हमने एड कर दिया है कहाँ एड किया यह रहा प्रीविएस इयर वाला लेस हो जाएगा यह हमारा कितना है 35,000 रुपए कब लेस होगा कैस जनरेशन के बाद चेक करो कब लेस होगा प्लास यहाँ होगा लेस कैस जनरेशन के बाद अब टूटलिंग का काम है पहले हम टूटलिंग कर लेते हैं देखेंगे तो फटा फट टूटलिंग का भी एक न आपको तरीका पता होना चाहिए देखते जाईए यहाँ पर हेडिंग लिख लेते हैं सर हेडिंग आएगा कैस जनरेशन फ्रॉम ओपरेशन मतलब क्या होता है सर कैस जनरेट हो गया ओपरेशन मतलब कामकास से तो यहां का टूटल यहां लिखेंगे इसमें लेस कर देंगे टेक्स पेड या प्रीवियर्स यह देट इस हमारा कितना है पैंतिस हजार यहां माइनस सर अब टूटलिंग पर आ जाओ 15,000 12,000 15,000 85,000 25,000 6,000 45,000 35,000 माइनस बारा हजार माइनस शे हजार माइनस 19,000 माइनस 21,000 सर यह आगया 192 देख रहे हैं हमें कहां लिख रहा हूं इन सब का टूटल यहां अब यहां से यहां को टूटल करना है प्लस 33 55,000 यहां के 5 27 कुछ चीज़े मैंने सवाल में चेंज की है तो बुक से बिलकुल मैंच ना करें हैं ठीक है अब इसके बाद मैं इसका टूटल करूँगा ठीक है इसका 70,000 माइनस का न तो पहले प्लस वाला ले ले लेते हैं 20,000 और 25,000 और 40,000 माइनस सतर हजार माइनस फाच हजार माइनस फाच हजार माaja से भाउट килne माइनस का तो देख रहे हैं मैंने कैसे किया यहां से यहां टोटलिंग करके 14,000 माइनस का फिर से देख लेते हैं सतर पाँच साथ बिल्कुल 14,000 माइनस अब क्या करेंगे एक यह यह टोटल है अगर मेरे फॉर्मेट नीचे रहता तो यह इसके नीचे आता है कि यह टोटल और यह इसको हम सब्स्ट्रेक्ट कर देंगे 57,500 माइनस चौदर डेट इस हमारा आगया 5,13,500 उसके बाद इस टेक्स को माइनस करेंगे माइनस 35,000 यह आगे 478,500 दुबारा इस वीडियो को देख लीजिएगा स्लो करके यहां लिखा जागा cash flow from operating activity तो यह छोटा सा मैंने एक format basically फिल करके दिखाया कि हम किसी format को कैसे करेंगे 10K added 234 पता नहीं बच्चों नहीं क्या बता है 24 कोई आंसर बता रहे होंगा चलिए ठीक है तो हमने यहां तक एक सवाल देख लिया अब आते हम continue किसी को इसमें doubt है तो बताईए नहीं तो continue जो चीज मैंने काट दी समझ लेना आपका वो है किसी को doubt है कितने नमबर का आता है यह यह 10 marks से 15 marks के बीच में आएगा 10 से लेके 15 नमबर के बीच का सवाल आएगा यह चलिए सर अगले सवाल पर अगला सवाल नहीं अगला सवाल बाद में करेंगे हम पहले क्या करते हैं सर हम पहले अगला format बना लेते हैं अगला format कौन सवा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी सर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में क्या होगा एड अगर कोई भी एसेट बेचा तो एड होगा profit on sale of fixed assets किसी भी एसेट पर प्रोफिट कमाया investment sold rent receives dividend receive यह तो हो गया add वाले आईट लेस purchase of fixed assets less purchase of fixed assets के बाद investment investment less purchase of goodwill या फिर patent सर बस investing activity इतना सा ही है total करेंगे और यहां जाएगा यह आपका ज्यादा सा ज्यादा minus में आएगा यानि cash flow भी आ सकता है आपका या used भी आ सकता है from investing activity और यह investing activity ना आपका maximum minus में आता है क्यों आता है sir investing activity minus में क्योंकि यहां पे outflow और inflow चेक करते हैं तो outflow जितना ज्यादा होगा negative में जाएगा और outflow कब होगा जब हम assets को खरीदेंगे और inflow कब होगा जब हम assets को बेचेंगे तो पैसा आएगा तो अगर आपका positive आ रहा है मतलब अच्छा नहीं है चलिए सर इसके बाद c part cash flow from financing activity cash flow from financing activity sir इसमें क्या होगा add share issue या increase add debenture issue preference share capital issue issue का मतलब है कि आपने shares लोगों को दिये तो बदले पैसे में आए होगे ये सभी add हो जाएंगे list buyback of share buyback का मतलब होता है share को खरीद ले तो खरीद होगे तो पैसे दोगे redemption of debenture debenture का redeem हो जाना ये minus है इसके बाद redemption of debenture के बाद dividend paid और ये भी प्रीविएस येर का हो सकता है ठीक है और यहां पर ये भी आ सकता है loan टेकन लेस्ट में में इसका कलर चेंज कर देता हूं माइनस का ठीक है यहां पर ये भी आ सकता है loan टेकन और यहां आ सकता है इसके loan refund टेकन अच्वार में एक पॉइंट यहां सकता है security premium एड़ में ठीक है हम थोड़ा इसको और चोटा करके हुआ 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 है चेकन चली यह प्लस का है यह माइनस का है अब इसको टूटल करेंगे हम सेम यह लाइन खीचा और इन सब को टूटल कर लेंगे और यहां लिख लेंगे यहां अंसर क्या आएगा कैश फ्लो फ्रॉम फ्रॉम फाइनसिंग एक्टिविटी ठीक है मैंने शॉट लिख दिया कैश फ्लो फ्रॉम फाइनसिंग एक्टिविटी इसको नीचे करते हैं आगे तू भी कंटीन्यू चलेगा यह और मैं सवाल भी करके दिखाऊंगा आपको देख न अब ध्यान से दिखिए हमने अभी तक क्या करा है सर हमने ओपरेटिंग एक्टिविटी भी कर लिया फाइनसिंग एक्टिविटी भी कर लिया और फाइनसिंग एक्टिविटी कर लिया operating activity को A part नाम दिया investing activity को B part नाम दिया और financing activity को C part नाम दिया अब हम यहाँ पे क्या करेंगे cash and cash equivalent हमारे तीन पार्ट है cash and cash equivalent में A part, B part और C part क्या है A part में operating activity और यह क्या है investing एक्टिविटी और तीसरा क्या है financing activity इन सभी को यहाँ लिख लिए चाहे minus में हो चाहे plus में हो फरक नहीं परता है इसके बाद इसमें add करेंगे opening balance कुछ चीजों का opening balance एड़ हो जागा सर किस चीज का opening balance एड़ होगा cash का bank का marketable security और short run investment इनका total करेंगे हाँ और जो यह total आएगा यह आएगा हमारा closing balance cash and cash equivalent यह total यह पूरा हमारा format है लेकिन सवाल इतना लंबा चौड़ा नहीं आएगा अगर आप सोच रहेंगे सर इतना सारा लंबा चौड़ा सवाल आगा बिल्कुल नहीं आगा इसमें से कुछ point आएंगे लेकिन आपको वो सारे चीजे पता होना जरूरी है तो cash flow पहले करोगे operating activity फिर करोगे आप investing activity फिर करोगे financing और इन तीनों को जोड़ दोगे और उसमें opening balances को जोड़ दोगे तो cash and cash equivalent बनेगा closing इसका answer जो है आपके balance sheet से tally होना चाहिए इसका answer balance sheet से tally होना चाहिए सर साइड हो जो दिख रही रहा ओके नेट नहीं चल रहा होगा नेट तो चल रहा है चाहिए यहाँ पे एक point में लिखना भूल गया जो कि मुझे लिख देना चाहिए जगह है मेरे पास यसलिए लिख रहा हूँ increase in bank draft ठीक है bank overdraft है थोड़ा गंद गंद लिखा है कोई बात नहीं है मैंने आपको याद हो होगा यहाँ पे चुडवा दिया था कि भीया bank overdraft मत लेना क्योंकि bank overdraft कहा रहा है मैंने यहां छुड़वा दिया था कि cash और bank का balance नहीं लेना क्योंकि cash और bank का balance कहां आ रहा है यहां पे आ रहा है ठीक है न बच्चे कह रहा है सर नेट बहुत खर्च होता है marketable security है security यह don't worry यह अपको पूरा pdf में लेगा यह marketable security ठीक है चलिए सर एक सवाल इस पर भी हो जाए पूरा cash flow statement पर एक सवाल जैसे मैं format बनाऊंगा वैसे आपको करना है बहुत छोटा सा सवाल लिया है मैंने आपके लिए एक practice के लिए और हलाकि question में कहता है heading पर बिल्कुल मत जाएए heading card देते हैं operating activity बोला लेकिन हमने पूरा कर लिया है तो हम cash flow statement बना लेते हैं क्या बन पाएगा cash flow जी हां बन जाएगा बनाने का तरीका क्या होना चाहिए एक आपकी ना तैयारी होने चाहिए पहले से आपको ready होना पड़ेगा सर रेडी या तैयारी कैसे format बना लेना है देखो मैंने question अभी नहीं पड़ा आपको भी ऐसा ही question बाद में पड़ लेंगे पहले हम क्या करेंगे format format के अंदर क्या होना चाहिए देखो format का मतलब क्या है समझना और इन चीजों को follow करना बहुत आसानी से आपका cash flow बहुत जल्दी हो जाएगा जी एक पूरा page ये वाला मैं operating activity के लिए ही रखूँगा ठीक है ना ये वाला पूरा page operating आपका register का मान लेते हैं एक page है तो ये पूरा हमने operating के लिए रखा है उसके बाद हम दूसरा page लेके चलेंगे और दूसरा page लेके चलेंगे किसके लिए सर ये लेके चलेंगे हम financing activity and other जो भी हमारे activity बनते हैं उसके लिए चलिए इसको थोड़ा छोटा कर दिया जा ओहो एक महीं रह गया ठीक है थोड़ा छोटा कर दिया तो हमने हाला कि दो page में इसको डिवाइड करा एक ये वाला page रहेगा ये वाला page ओपरेटिंग और ये वाला दो पार्ट सबसे पहरे blank format बना लेंगे हमने उपर लिखा cash flow from statement cash flow statement from नहीं cash flow यहाँ detail यहाँ amount यहाँ particular सबसे पहले a part क्या है cash flow from operating activity ठीक है a part cash flow from operating activity यहाँ तक किसी बच्चे कोई दिख्कत format भी एक टेक्नीक है भाई यहाँ वाइफाई वाइफाई बोल रहे है हमारे घर वाइफाई लगा है तुमारे घर नहीं लगा है पंदर रुपे करी चार्ज करा लो यह सब पहले class देख लो आप ए पार्ट ए पार्ट में न यहाँ से कुछ चीज़े सबसे पहले आता है हमारा net profit net profit के बाद आपको 10 से 12 आईने छोड़नी है मैं गिन लेता हूँ एक दो तीन चार पांच चेसा ताट नो दस मेरे यहां ओगया दस दे बार ठीक है इसके बाद अगला पॉइंट आएगा net कि ओपरेटिंग प्रॉफिट कि अधुद्ध फ़ड़ा साफ साफ लेकिते हैं यहां लेकित कि नेट कि ओपरेटिंग प्रॉफिट कि ओपरेटिंग पॉइन वार्किंग कापिटल च्यंजेज कि अग्या है पहला यह आ गया दस लाइन छोड़ा यह आ गया इसके बाद साथ लाइन यह चोड़ना है इसके बाद शेल साफ हम कि यहां आ जाते हैं छेज से शाफ लाइन हमें यहां क्या लिखेंगे यहां लिखेंगे cash generation from operation अब यह हमारा operating का format जाके complete हुआ ठीक है और यहां क्या लिखेंगे सर यहां B part cash flow from conceptivity investing activity थोड़ा धर चले गए हम इसके लिए आप 6-7 line enough है पूरे investing activity के लिए ज्यादा नहीं होता है इसमें बहुत कम होता है मैं C part यहां से लिख लेता हूँ cash flow from financing activity यह भी 6-7 line हो में नहीं पड़ जाता है जो बाते बोल रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान से याद रखना है बनाते टाइम पे अब देखो मैंने question पढ़ा ही ने लेकिन मैं पहले format बना रहा हूँ आपको यही करना है इसके बाद cash and cash equivalent इसके बाद हम क्या करेंगे सर एपार्ट बी पार्ट और सी पार्ट और इसमें एड कर देंगे ओपनिंग बैलेंस तो सर यह चीज़े ना आपको एकदम tips पर पता होना चीज़े सर यह लिख रहा है सबसे पहले operating activity बनाया format net profit फिर operating profit फिर before working capital changes फिर cash generation इसके अंदर यहाँ पर 7 line इंचोड़ा मैं lineों को भी लिख देता हूँ था कि अब भूल ना जाओ यहाँ पर छोड़ना है जो मैं bracket में लिख रहा हूँ इनके बीच का gap ठीक है जो इनके बीच का gap रहेगा या इधर लिख दे इनके बीच का gap रहेगा कितने line है 12 line 10 से 12 line इसके बीच का gap सिर्फ 7 से 8 line बाकी नीचे रहता है नहीं एक page पे इनके बीच का gap रहेगा सिर्फ 7 से 8 line इसके बीच का gap रहेगा कम से कम 7 से 8 line बस पता होना चाहिए और बाकी नीचे वाला तो last है उसके नीचे क्या gap छोड़ना वो तो चलिए start करते हैं यह पता होना चाहिए आपको चलिए sir कर लिया जाए start अब हमेना questions को कभी भी specific नहीं बनाना चाहिए specific नहीं बनाने से मतलब है कि ऐसा नहीं कि पहले हम operating करेंगे फिर investing करेंगे फिर financing करेंगे बिल्कुल नहीं जो मुझे दिखता जाएगा मैं करता जाओगा सबसे पहला point मुझे दिखा क्या equity share capital आप logically बताइए यह किसका पार्ट है operating का पार्ट है, investing का पार्ट है या financing का पार्ट है और equity share बढ़ गया issue हो गया 50,000 का तो मैं simple इहां लिख हूँआ equity share बहुत simple सी बात है क्योंकि हमारे पास format ready है हमें कुछ सोचने की जूरत नहीं है done general reserve 40-70 हो गया किसका पार्ट है general reserve बढ़ना operating का पार्ट है तो general reserve 40-70 हो गया तो हम लिखेंगा एक बात मुझे याद आगे, मैंने कहीं गलती तो नहीं लिख दिया general reserve increase गलत लिख दिया यहाँ decrease लिखना था increase तो उपर है न increase यहाँ increase बच्चे नोट करेंगे बोलेंगे सर दो-दो जगह increase यहाँ decrease है चली अब आज आते हूं वहीं पर कोई बात नहीं तर general reserve operating का यहाँ add हो जाएगा सर balance sheet में से difference का काम काज चलता है तो यहाँ पर 30,000 रुप है मैं कभी भी ऐसा नहीं सोचूँगा का मेरा यह बन जाए इसके बाद profit and loss अब कुछन बच्चा बताएगा बताओ profit होगा या loss होगा इतने सारे सवाल की यह थे क्या हो रहा है profit हो रहा है loss हो रहा है बताएगे profit हो रहा है loss हो रहा है 30,000 से 48,000 हो गया तो 18,000 रुपए का profit है तो net profit यहाँ वाले column में 18,000 चलिए परपोस डिविडेंट हाला कि यह पुराना questions है अब आपको परपोस डिविडेंट कभी भी देखने को नहीं मिलेगा तो मैं यहाँ परपोस डिविडेंट का नाम काटके सर नाम काटके दिखेगा नहीं मैं यहाँ परपोस डिविडेंट का नाम थोड़ा सा एडिचन कर देते हैं कोई बात नहीं कट जाओ भाई परपोस डिविडेंट इसकी जगह कुछ और नाम आ जाओ इसकी जगह आ जाते हैं loan bank loan ठीक है तो bank loan तो bank loan तो तो चलो पहले परपोस डिविडेंट को काट देते हैं इसकी जगह लिख देते हैं bank loan अब आपको यहाँ देखने को मिलेगा ही नहीं कभी bank loan अब बताए bank loan किसका पार्ट है पहले तो यह सोचिए सोच पारे हो bank loan किसका पार्ट है किसका पार्ट है bank loan financing का पार्ट है सर बैंक loan 42 से कितना हो रहा है सर 42 से हो रहा है हमारा 50 42 से कितना हो रहा है 50 हो रहा है तो इसका मतलब क्या समझें 42 से 50 का मतलब क्या समझें बताओ हमारा loan ले लिया गया पैसा आ रहा होगा तो add हो जाएगा कितने से add हो जाएगा हमारा बैंक लोन कितने सेड होगा आठ हजार से ठीक है यह प्लस है चलो आगे आ जाते हैं क्रेडिटर 55,000 से 83,000 अब बताओ क्रेडिटर किसका पार्ट है किसका पार्ट है क्रेडिटर बताओ ओपरेटिंग का करेंट लाइबिलिटी करेंट एसेट और करेंट लाइबिलिटी करेंट एसेट में क्या देखते हैं गुड और बैड और इसके बाद आता है है ना इसके बाद तो गुड और बैड के साब से देखो क्या हो रहा है हमारा यह 55 से 83 हो गया तो बिजनस के लिए बैड है तो एड कर देंगे अब इसके बाद है बिल्स पेवल भी लाइबिलिटी है 20 से 16 घट गया भाई बिल्स पेवल तो बताएं क्या करें चार हजार रुपए माइनस लाइबिलिटी का घटना बिजनस के लिए गुड है प्रोविजन फोर टेक्स बताये था ना आपको करेंट येर का एड और प्रीविएस येर का माइनस तो एड कर देते हैं प्रोविजन current year ऐसा क्यूं होता है इसके उपर adjustment करेंगा आपको खुद समझ में आएगा सारी चीज़े तो sir current year कितना है 50 और यहां से less कर देंगे हम प्रोविजन फोर टेक्स कितने रुपए का 4000 का प्रोविजन फोर टेक्स 40,000 चलिए sir assets पर आ जाते हैं goodwill 1,15,000 से 90,000 हो गया यानि goodwill घट गया goodwill घटने को बोला जाता है return of होना तो यानि 25,000 रुपए का घट गया तो यहां आ जाएगा sir goodwill sir अगर बढ़ जाता है न तो investing का part होता return of कितने 25,000 plus में land and building अब land and building 2,01,01 हो गया तो इससा मतलब क्या हुआ कौन बच्चा बताएगा पहले 2,01,01 तो सीधी सीधी बात है और एक ही बात है यहां पे दो कारण रहे होंगे मैं भी जब adjustment पर आँगा तो clear करूँगा या तो depreciation लग किया होगा इसलिए घट गया होगा भाई है न या फिर बेच दिया होगा आपके पास दो कारण होगे तो मैं फिलाल यहां पे मान लेता हूँ assumption कि depreciation लग के घटा होगा यह मेरा assumption है personal assumption है क्या है land and building है या फिर हम इसको sale माने आप बताओ आप जो बोलोगे वो मान लेगे क्या माने यह बिक गया होगा या डैप लग गया होगा बताइए आप बताइए भिक गया या डैप लग गया sir provision for tax previous year का 40 है previous year का 40 है तो current year का यहां लेते हैं previous का 40 वही लिखा है बच्चे कह रहे हैं एक बच्चा कह रहे है डैप, sale, दोनों आया थे दोनों कैसे ले लेंगे डैप या sale, sale ले लेते हैं investing activity का part यह बिचारा खाली रह जाएगा ना, कुछ रहा नहीं इसके अंदर इसको sale मान लेते हैं, तो sale of land and building कितने कभी गया 30,000, add हो जाएगा, 30,000 add होगा मतलब आपको investing और financing में सोचना है पैसा आ रहा है या फिर जा रहा है अगर पैसा receive हो रहा है, तो inflow यानी plus, पैसा जा रहा है तो minus यह concept लेना है operating activity में आपको थोड़ा format आपको used to होना पड़ेगा बार-बार practice से हो जाओगे, ठीक है अब मुझे बताएगा कौन बच्चा क्या करेंगे, plant है 80 से 2,00,000 हो गया 80,000 से 2,00,000 हो गया, सबसे पहले plant किसका पार्ट है बताओ investing का पार्ट है, operating का पार्ट है, financing का पार्ट है plant किसका पार्ट है, sir investing का पार्ट है, plant और plant कितना हो गया, 80,000 से 2,00,000 मतलब हम अगर देखें तो plant बढ़ गया, तो plant बढ़ने का reason है खरीद लिया होगा, ठेक है न, बढ़ने का रीजन क्या है, खरीद लिया तो कितना खरीद लिया plant भीया, एक लाख 20,000, एक लाख 20,000 रुपे का तो यह इन्वेस्टिंग में माइनस होगा यह प्लस होगा, बता दो मुझे क्यों minus होगा? क्योंकि मैंने पैसे दिये होंगे, तो a class 20,000 minus में. Sir debtor, debtor किसका पार्ट है? कुhन बताएगा debtor किसका पार्ट है? debtor बताओ, किसका पार्ट है? kisका पार्ट है debtor, बताओ? Sir debtor न? operating का पार्ट है. क्यूं? current assets और current library अब debtor देखते हैं भाईया 162 business के लिए बढ़िया business के लिए बढ़िया सभी नहीं जवाब दे दिया operating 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 तो debtor 162 business के लिए good तो minus कर दो debtor कितने रुपे 40,000 ये लोजी minus में stock 77 से 1,09,000 ये भी यहीं का part है 77 से 1,09,000 32,000 ये भी minus बढ़िया stock 32,000 इसके बाद last हमारा है bills receivable ये भी बढ़िया क्या होगा बताओ ये बढ़िया क्या करा जाए इसको थोड़ा नीचे ले जाते हैं बताइए क्या किया जाए इसके साथ बढ़ गया हमारा bills receivable सर bills receivable बढ़ गया तो minus कर दिया जाए कितने 10,000 ठीक है बिल्कुल बढ़िया चल रहा है cash and cash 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 opening balance add करो यहां cash का cash का opening balance add करो sir कितना है cash का opening balance जी cash का opening balance है 25,000 अब जब मैं पूरा solve करूँआ तो ये हमारा answer है ये answer आना चाहिए अगर 18,000 नहीं आया है तो दिक्कत है अब मेरा totaling का काम रह गया ध्यान देना यहां तक हर बच्चे को clear है पहले blank format का मतलब समझ में आया क्या है तो register के दोनों page करना एक इस side में एक इस side में तो बड़े आसानी सो हो जाएगा इसके अंदर बस अब हमें कुछ adjustment समझेंगे सारे अगली class जैसे भी हम लेते हैं या भी देखते हैं तो हम adjustment start करेंगे तो adjustment के हिसाब से करेंगे ठीक है ना अभी ले लेंगे कोई बात नहीं तो चलिए इसका total कहा करना है देखो मेरे पास ना इतना space बचा हुआ है तो इस space में हम नहीं हम इसके जस्ट ऊपर लाइन खीचेंगे तो सर्थ 30,000 50,000 25,000 एक लाग पांच हजार और अठरा हजार एक तेज़ अब इसका total जस्ट इसके ऊपर 28,000 माइनस 4,000 माइनस 40,000 माइनस 32,000 माइनस 10,000 58 और वो भी माइनस का 65,000 और माइनस का 40,000 25,000 आगे यह आगे cash flow from operating activity अब आ जाते हैं यह बिचारा बहुत छोटा सा रहेगा एक बीस और तीस कितने होते हैं 90 और यह आगे cash used from investing activity देखो अभी totaling थोड़ा गलत होगया हमारा totaling करने का style गलत होगया यहाँ नब्बे नहीं आए गई है इसको यहाँ line खीचेंगे और यहाँ लिखेंगे 90 और इसको इसके सामने लिखने वाले नब्बे ठीक है same इसको हम यहाँ लिखेंगे यहाँ line खीच लेते हैं तो यह कितना हो गया पचास और आठ अठावन दोनों प्लस और यह हो गया अठावन यह क्या हो गया हमारा cash flow यह flow हो गया क्योंकि positive है from financing activity अब तीनों मिल गया A भी मिल गया B भी मिल गया C भी मिल गया A है 25,000 Sir A है 25,000 और B है 90,000 माइनस का बी जो है वो 90,000 माइनस का और C 58,000 positive इन सभी को solve कर लिया जाए तो 25,000 प्लस 58,000 प्लस 25,000 माइनस 90,000 तो यह आगया 18,000 और यही 18,000 यहां लिखेंगे और यह आएगा closing balance cash का अब check कर सकते है closing balance cash का कितना है हमारा 18,000 तो यह आपको पहले से ही पता होता है कि हमारा answer क्या होगा बताइए किसी बच्चे को doubt रिजल्ट कब तक आएगा आप देखिए वो तो du के उपर depend करता है कि कब तक result आजाएगा 90 के minus है ओके negative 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 पाइल का कहना है sir here capital के 10 year share capital के 10 year के question भी कराओगे हाँ बिल्कुल करेंगे उसको भी कोसिस तो पूरी है बिजनस के लिए good वाला ओके no sir बच्चे कहरें के तरीका हाँ बिल्कुल थोड़ा सा trick एक मैं पैसे मैं memory trick से avoid करता हूं लेकिन कहीं थोड़ा कम पड़ जाए तोई करने परपोस डिविडेंट क्यों नहीं लिया इस पर धेर बड़ा सारा adjustment है accounting standard 4 है उस 4 को पहले हम चर्चा करेंगे यह 3 का पार्ट है जो जो चीजे न मुझे बहुत detail में जाना है तो उसको मैंने इसमें से हटा दिया सो डैट ऐसा ना हो कि यहां छोटा बता दो यहीं दिमाग में रह जाए फिर बाद वाले चीज़े भूल जाओ प्रोविजन फोर टेक्स वे डिटेल में जाएंगे यहां तक हर बच्चे को क्लियर है तो आगे बढ़ा जाए सर फाइनल अकाउंट के आंसर कब तक मिलेंगे आंसर मिले नहीं मैं भी मैसेज कर देता हूं भेज़ेंगे कल भेज़ेंगे फाइनल अकाउंट वाले बच्चों का आँसर अभी कर देते हैं मैसेज यह लिज़े अभी कर दिया अब ही मैं सोच रहूं कि एक अर्जस्मेंट तो कर लिया जाए है कि कर ले एक अर्जस्मेंट लिए इस अर्जस्मेंट स्टूडें और कि डाउट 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 वोके डाउट भी लेगते हैं और अगली क्लास के अंदर ही तीन घंटे के अंदर सारा अजस्मेंट खतम कर देंगा अगली क्लास तीन घंटे को के नेट वेट बचा के रखना अगली क्लास में ठीक है तो तीन घंटे में हम सारा अजस्मेंट 10-12 अजस्मेंट है सब निप्टा देंगा तीन घंटे में अग क्या रहे जाएगा सर्प्रैक्टिस सरफ हम करने वाले हैं प्रैक्टिस कुश्चंस के पास की कुश्चंस के वो देखना फिर फटा-फट सारा हुने लग जाएगा में अज्जस्मेंट इसलिए हमने स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लिया है ओके सर चलिए मिलते हैं हम नेक्स क्लास के अंदर अब कुछ बच्चों के जिनके डाउट बता रहे थे कुछ बच्चे उनके लिए मैं रुख जाता हूँ और बाकी बच्चे जो भी जिनका कैस्ट फ्लो स्टेटमेंट स्टार्ट हुआ है कैस्ट फ्लो स्टेटमेंट कर रहे वो लीव कर सकते हैं class को ठीक है या एक ही बच्चे का doubt आ रहा है भावेस मुझे आप call करिए आँ क्या नाम है भवनीश भवनीश आप मुझे call कर लीजिए और फिर मैं अभी आपका doubt call पर ही ले लेता हूं ठीक है बाकी मैं इस class को ओ मैं disconnect करने जा रहा हूं तो sir मिलते है next class में very very good night और ये पूरा format अच्छे से note करिएगा और self ये question मैंने एक बार कराया है और एक बार आप खुद करिएगा चेप्टर का निचोड मिल जाएगा ठीक है ना चलिए good night समझना है तो आप noting के लिए मैं नहीं बोल रहा है noting के लिए मैं PDF आप सबको देना हूं तो में ध्यान से और जितना भी time हम spend करते हैं उसमें समझ लेना कि ये topics ऐसे ऐसे क्यूं हो रहा है विद लॉजिकल समझना किसी से mcq बना के पूछ लेते हैं वो ऐसा नहीं है कि आपको पूरा format और question देंगे इसमें से mcq question भी पूछा जा सकता है आपका तो चलिए सर adjustment start करते हैं भाई अवाज बच्चों की नहीं आनी चाहिए cash flow statement में adjustment सर adjustment क्या है खूब सारे adjustment है लेकिन first adjustment करने जा रहे है पर सदस्達 में आपी ऐ। अ कं टीक्स अ हिंग है अल जुए अ तो इन अ पूर्ट थे अ इंकम टेक्स और प्रोविजन पो टेक्स बहुत इंटरस्टिंग पॉइंट है ये कैसे इंटरस्टिंग पॉइंट है देखिए में पॉइंट अब यहाँ पे इंकम टेक्स आपको बहुत तरीके से सवाल में देखने को मिल सकता है और मेजरली तीन तरीके से देखने को मिल सकता है एक हो सकता है आपको गीवन हो स्टेटमेंट या फिर हम पहले कर लेते हैं स्टेटमेंट लिख लेता है Statement of Profit and Loss सर हो सकता है Profit and Loss Statement में गीवन हो या फिर या फिर अभी का हेंड्रेज आ रहा है अभी हेंड्रेज का मैं आंसर नहीं दूँगा वोईज में दिक्कत है तो बता देजिए या फिर और और गीवन इन अडजस्मेंट अउनली तर दो जगा गीवन हो सकता है अब समझाना मैं कैसी बात कर रहा हूँ किस टाइप की मैं बात कर रहा हूँ जैसे मैं दिखाता भी जाऊंगा यह हमारा है Profit and Loss यहाँ पे आपको टेक्स दे रखा है मैं इस सवाल की बात कर रहा हूँ या तो हो सकता है Profit and Loss यानि Statement Profit and Loss के अंदर देखने को मिले या फिर हो सकता है यह हमारा Balance Sheet है Balance Sheet के बाहर देखने को मिल जाए Provision for Tax यहाँ अंदर है न तो Balance Sheet के बाहर जब देखने को मिलेगा तो That is called Adjustment Balance Sheet के अंदर नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ Balance Sheet के बाहर तो उसे Adjustment बोलेंगे तो जब ऐसा Given होगा हमें Point तो हम इसके जनरली दो Treatment करने वाले हैं Sir Sir दो Treatment क्या करोगे एक ये Add हो जाएगा In a Net Profit Add हो जाएगा In a Net Profit Sir Net Profit मैं हर चीज को आपको दिखाते जाऊँगा कौन से Net Profit की मैं बात कर रहा हूँ और Less हो जाएगा Cash Generation From Operation Generation From Operation और सर यहाँ पर जो Add होगा ना Net Profit में और यह तो इसको और थोड़ा कर देते हैं और Detail में ले जाते हैं क्योंकि यह मुझे Notes में भी डालना है Same Amount मतलब समझे आप कि वही Amount जो दे रखा है वही Amount हमारा एक तो Add हो जाना है कहां पर Net Profit में और एक Less हो जाना है सर Generation के बाद सर आप एक बार Question देखिए लास क्लास में किया था तो यहां पर हमें Income Tax गीवन था या तो Profit and Loss में जैसे गीवन था तो देखिए Same Amount मैंने एक Provision for Tax छे हजार यहां लिया हुआ है और छे हजार सेम हमने कहां माइनस किया अरे यहां पर दो दे रखा था नीचे adjustment में भी था तो सिर्फ और सिर्फ P&L में होगा तो 6000 यहां भी ले लेंगे और 6000 यहां भी माइनस कर देंगे सिर्फ और सिर्फ P&L यहां पर आप मत देखिए क्योंकि यहां न यहां पर भी है मैंने अभी क्या बात किया है कि सिर्फ P&L में हो या फिर सिर्फ adjustment वहाँ शब्द जो है वो ध्यान से देखेगे और लगाया मैंने, end नहीं लगाया अब ऐसे वाले के लिए माय लग note बता हुआ ठीक है न, same amount क्या करेंगे हम add कर देंगे, same amount less कर देंगे concept wise भी समझेंगे यह मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ यह बोल दिया तो बोल दिया अगला, when given in the balance sheet only तो भी दो जगह जाएगा तो भी दो जगह जाना है सर अगर तरिफ balance sheet में देता है तो दो जगह जाएगा add हो जाएगा in net profit previous year net profit previous year amount भाई हट जाओ क्यों चिला रहा है यह लेस हो जाएगा पर यह मैंने प्रीवियस गलत लिख दिया current year होगा यह लेस हो जाएगा previous year amount previous year amount समझने का यह देखे आप यह हमारा balance sheet है अब balance sheet के अंदर कोई adjustment नहीं है balance sheet के अंदर provision for text था यह रहा अब यहाँ दो साल का data है आपके पार तो जो नया वाला जो सबसे latest साल होगा उसे हम current year मान लेंगे है ना और जो उससे पुराना होगा previous year तो मैंने बोला previous year वाले को क्या करना है हमें माइनस करेंगे और current year वाले को add करेंगे तो सवाल में देखिए यहाँ 40,000 है और 50,000 तो हम 40,000 को बोलेंगे previous year और 50,000 को बोलेंगे current year तो देखिए मैंने यहाँ पे 50,000 add कर दिया है provision के नाम से current year का और minus कर दिया है देखिए 40,000 यहाँ पे लेकिन सर माइनस प्लस कहां करा है net profit में लेकिन माइनस कहां किया है मैंने cash generation के बाद उसके बाद cash generation के regular वालों के लिए enough है ना यह class अब पता नहीं क्या के रहे है provision for doubtful नहीं यह मैं इसकी बात कर रहा हूँ चलिए सारा करवाएंगे दीरे-दीरे मुझे समझ नहीं आया बच्चे ने क्या बताया तो अब मुझे आप बताईए छोड़िए वो सारी बाते ध्यान देखिए बाते नहीं बाते नहीं हो निचे समझो मैंने का less previous year amount लेकिन कहां से cash generation from operation से कि अब होगा अब होगा अब होगा अब जैसा को बोला चाट के देने के लिए या आप खुदी जब जा रहे तो चाट लो बारे सोड़ी तो तो सारे कली परसो कल लगवा दूंगा आप लिए परसो तक में लगवा देते हैं क्योंकि अच्छा नहीं मैं लगवा दूँआ बाकी अभी खंबों पर भी लगवा दिया देख लोगे तो अच्छों आप वह खंबे पर मैंने चोटे चोटे पर अब देखते पहले बैनर लगाते पिर देखते हैं अभी इसके अ अभी इसके ना यह बंद हो रहे हैं कि यह आथा पूप्राइब अभी हुआ है अरे बच्चे देट शिट मांगए रहे भाई आछ अब कि अबाज अबाज भाज वाज वो इस चेक कर लीजे ठीक है तो मैंने यहां क्या लिखा आप देखो साथ के साथ ध्यान देना लेकिन प्रिवियस दे यह कहां से कैस日本 generation from operation यानि सर यह ना नोट में थोड़ा एड़ कर देता हूं तो समझिएगा after cash generation from और बिल्कुल as it is यह सारे नोट 10-year के अंदर जाएंगे जब आप 10-year खरीद होगे तो आपको तो मैं पहले लिखवा रहा हूं और as a tease मैं 10-year के अंदर भी चार्ट को प्रिंट करवाऊंगा जिसमें बच्चों को last time पे इसको revision करते time पे आसानी हो सेम इसलिए मैं पूरे पूरे वर्ड भी लिखूंगा जब मैं पूरा करके देदी तो वह semester 1 का तो हो गया था अभी तो 4 का हो गया 4 वाले बच्चों के पास तो आ गया होगा चलिए अगला प्वाइट वंबनी बैले बैले चीट जो अध्युञ्णत्य। वेन गीवन बैलेंशीट एंड अडजेस्मेंट और स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस समझेगा मैंने क्या लिखा मैंने कहा कि जब बैलेंशीट में तो होगा ही होगा और साथ के साथ अडजेस्मेंट में मिल जाए या फिर प्रॉफिट एंड लॉस दोनों में से कहीं हो तब हमें क्या करना चाहिए अगर ऐसे गीवन होगा तो हमें बना लेना चाहिए प्रिपेर प्रोविजन फूर टेक्स अकाउंट सर अभी तक ना एक कोश्टन मैं एक्स्पेक्ट कर रहा था आप लोगों का आना चाहिए लेकिन किसी बच्चे का आया नहीं एक कोश्टन कि why we are add previous year और less current year या फिर less हमारा previous year और add current year ये क्या चक्कर है कि हम current year और previous year का का काम करते हैं उसको मैं समझा देता हूँ उसको मैं समझा देता हूँ सर कैसे ध्यान दीजिएगा बातों को आज new year है और इसी new financial year पर आपने बहुत सारी बाते भी सुनी होगी कि आज से बड़ी सारी चीज़े बदलाव हो जाएंगी मतलब आज से कुछ UPI के payment पे या फिर कुछ चीजों के rate बढ़ जाएंगे या कुछ चीजों के rate वैसे हो जाएंगे बहुत सारी चीज़े ऐसा पता क्यूं हुआ समझना बात को और ऐसे कैसे पता चलिए यह दो दिन पहले लोगों ने commitment कर दी कि तीन दिन पहले लोगों ने commitment कर दी यह दो से तीन दिन पहले लोगों ने commitment कर दी थी कि सर मैं यह handraise वाले को हटाई देता हूँ बजट आता है और बजट जो आता है न वो आता है फैव के मन्त में और फैव के अंदर बहुत सारी बाते बताई जाती है कि अगले साल यह सारे चीजे अप्लीकेबल होगा यानि अगर मैं बात करूं तो पुराना साल की बात करें तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए एक चार दो हजार बाईस था और जो की आज यानि कल की डेट एक अतिस तीन दो हजार तईस को समाफ्थ हो गया अच्छा दो साल हो गया ये 22 करते हैं न 22 था और जो कि 23 में खतम हो गया हाँ जी आवाज नहीं आनी चाहिए आपकी जो बच्चे बैठे हैं ये साल खतम हो गया इस साल के मन्थ में न एक फैब का भी मन्थ आया था जो कि मान लेते हैं इस जगह पे फैब का मन्थ आया था और इस फैब के मन्थ में देखा जाए तो फैब के मन्थ में एक आता है बजट बजट सेशन होता है और यहां पे बजट जो होता है न वो हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर यानी एफम सर हमारे देश का फाइनेंस मिनिस्टर कौन आ गया निर्मला सीता रमन जो की फाइनेंस मिनिस्टर है इस दिन इनका क्या काम होता है मेन काम मुख्य काम क्या होता है हमारा बजट का मतलब होता है प्लैनिंग और प्लैनिंग कभी भी काम जो हो चुका है उसके लिए नहीं करते जो काम हम future में करने वाले हैं उसके लिए planning करो गया और budget का दूसरा शब्द मान लो planning तो planning जो यहाँ पे करने वाली है ये वो इस साल की planning नहीं करेगी क्योंकि ये साल तो खतम ही है तो जब कभी भी ये planning करेगी तो आप समझ सकते हो ये planning जो लेके आएगी वो इस साल से आगे साल के लिए planning लेके आई होगी और इस साल का planning का मतलब क्या वो actual success होता है नहीं होता हम पढ़ाई को लेके भी planning करते हैं कि बारवी में इतने percent लाएंगे कुछ लोग उससे आगे भी निकल जाते हैं और कुछ का नहीं achievement होता तो ये क्या है हमारे future perspective planning है तो इस दिन निर्मला सीता रमन क्या करती है बोलती है इस budget को अगर सुनोगे तो मैं सुनी रहा था budget को तो उन्हेंने बोला कि next financial year भाई next financial year यानि एक चार दो हजार तेईस से 31 तीन दो हजार चौबिस इन्होंने कहा next financial year के लिए मैं कुछ plan कर रही हूं Sir क्या-क्या plan कर रही है यानि हम next financial year के अंदर जो कोई भी tax भरेगा कब बात करें इस date पर बोल दो है निर्मता सीता रमन इस date पर इस date पर इन्होंने बोलना चालू किया कि अब जो भी tax भरेगा next financial year में 7 लाख रुपए तक उसके income पे tax माफ कर दिया जाएगा ऐसा बोला गया मतलब 7 लाख तक सालाना income है उसके tax नहीं देंगे दो रिज्दिम होंगे नए रिज्दिम होंगे पुराने रिज्दिम होंगी इस दिन से जो insurance महंगा हो जाएगा इस दिन से अगर जो नया काम start करेगा ये हो जाएगा post office में पैसे जमा करेगा उसके ये tax लग जाएगा pen card link नहीं होगा ये लग जाएगा यानि यहां से बता है basically इनके पास दो परचे होते हैं एक इस पूरे साल में हम कितना पैसा collect करेंगे उसका अनुमान और एक इस पूरे साल में हम कहां खर्च करेंगे एक उसका अनुमान दो परचा एक expense का खर्च है और एक revenue का है अब income कहां कहां से आएगा वो सब बताएगी कि इतना tax rate है यहां यहां से income आएगा GST से यहां आएगा और खर्च कहां करेंगी यह infrastructure करेंगे किसान को देंगे development करेंगे इधर बाटेंगे यह योजना चलाएंगे यह इसी को हम call करते हैं बड़ी सी बात है budget अब हम income tax भरने की बात करें हम अगर बात करते हैं सर क्या income tax भरने की तो बड़ी सी बात है हमने अगर यहां से लेके यहां तक में काम कमाई की है तो हम कभी भी इस डेट पे इंकम टेक्स नहीं भर सकते हैं कि आप सोचो 31 मार्च दो कल ही गया 31 मार्च क्या 12 बज़े तक कोई काम हो रहा होगा यह नहीं हो रहागा और कल insurance इतने भी के ना राद के 12 बज़े तक भी के हैं उसका कारण था कि जिन लोगों ने यहां तक insurance ले लिया वो अपने income tax के अंदर उसका छूट यानि deduction ले सकते हैं तो सर 12 बज़े तक अब 12 बज़े तक काम हुआ तो क्या कोई वेक्षी ऐसा कोई चमतकार तो है नहीं कि इसी दिन 12 बज़े के बाद ही अपना वो balance sheet बना ले और पी एंडल बना ले ऐसा तो कोई ऐसा कोई जादू तो है नहीं उसको इस पूरे साल की कमाई पे balance sheet और profit and loss बनाने के लिए समय चाहिए और उसको government ने समय दिया है के भाईया तुम्हे हम समय दे देते हैं अगर आप company हो तो आपको समय दे दिया गया 30 September last date है यह समय का मतलब यह नहीं कि इसके बाद भी चलेगा आप 30 September तक अपने income के उपर टेक्स भर दीजिए इतना time क्यों दिया गया ताकि इस duration के अंदर आप क्या करें अपना minus plus calculation कर पाए सीदी सी बात है क्योंकि जो आपने इस साल में सारा sale purchase किया है उसको जमा घटा करना proper अपर format में फिल करने में समय तो लगेगा छे मैने का वक्त दे दिया आप चाहें तो दो मैने में हो जाता तो दो मैने में टेक्स की डिटेल दे दीजिए आपने जैसे निकाला अब इस date पे आप क्या करिए paid कर दीजिए मान लीजिए आपने यहां पे अपना balance sheet और पी पचास लाख रुपए अब आपको टेक्स तो देना है ना मान लेते हैं कि 30% का टेक्स है तो आपको 15 लाख रुपए सरकार को paid करना होगा अब मुझे एक बात बताईê यह P&L और balance sheet कि साल से related है यह P&L और balance sheet कि साल से related है सर यह previous year का है यानि इस साल का है ही नहीं यह है previous year का और हमने payment भी कर दीए इसका और payment करा होगा तो क्या गया होगा पैसा गया होगा ठीक है पैसा गया होगा हमारा सेम यही सिलसला फिर चला होगा इस साल के लिए सर यही सिलसला इस साल से मतलब क्या है यानि फिर से आप दिमाग लगाओ कि यहां से फिर एक दिन ऐसा आएगा जब यह साल खतम हो जाएगा और जब एक दिन ऐसा आएगा जब ये साल खतम हो जाएगा तो ऐसे सिचुवेशन में ये आएगा एक चार दो हजार चौबिस और ये खतम होगा इकतिस तीन दो हजार पच्चिस को अब फिर आपको टाइम दिया जाएगा 30 सेप्टेमबर और फिर आप यहाँ पे टेक्स कैलकुलेट करोगे और आप यहाँ पे पेमिंट करोगे यही कहानी रहेगी और यह एक साल की कहानी नहीं चलते जाएगी तो यानि सिंपल सी बात है अब इस साल के अंदर देखो दो बा कि बात करूँ इस साल का यह बैलेंस चिट कौन से साल का पिछले साल का और इस साल का यह पी इंडल किस साल का बताओ मैंने थोड़ा जल्दी बोल दिया हो तो उसको सुनिए यह पी इंडल पे भी नेट प्रॉफिट आया और net profit आया 40 लाद अब ये कौन से साल का profit है इस साल का है किस साल का है 2024-25 का है ये P&L या 23-24 का है अब मैं आपको दो data देता हूँ 2023 और 2024 का data है और एक 2024 और 2025 का data है तो आपके सामने दो साल दे दिये मैंने और आप देखोगे के दोनों साल P&L बना है और दोनों साल payment भी हो रहा है क्या हम इस साल 23-24 में सरकार को tax हमने दिया या नहीं दिया दिया था हमने कितने दिये 15 लाद लेकिन जो दिया आपने पैसा वो इस साल की income पे था या पिछले साल की income पे था सर यानि payment जो इन दोनों डेटा में देखा जाए तो यहां वाला डेटा का हमने क्या कर दिया है पेड कर दिया है सर इस साल का P&L कहा है सर इस साल का P&L यह है इस साल का P&L कौन सा है अगले साल में जो की बन के तयार हुआ क्या इस साल के अंदर हमने payment किया इसका नहीं क्या वो कब paid किया हमने next year यानि current year का जो भी tax हमारा बन रहा था इस tax का तो हमने paid ही नहीं किया क्योंकि वो payment कहां सिफ्ट हो रहा है और मैं बोला रहा हूँ कि इस साल का आपको cash flow statement बनाना है इस साल का आपको cash flow statement बनाना है cash flow statement एक simple सी बात कहता है अगर पैसे हमारे पास से outflow होता है तो minus कर देंगे और inflow होता है तो add कर देंगे यही कहानी है तो अब आप और no flow होता है तो भी add करेंगे दो चीजे हैं अगर पैसे आएंगे तो add करेंगे और अगर पैसे no transaction होता है जैसे मैं पैसे no flow हो रहा है वो भी add हो जाता है जैसे depreciation add कर देते हैं दो बाते हैं और पैसे अगर outflow है तो minus करेंगे तो सबसे पहले बताओ ये जो मैंने payment किया है तो इसमें क्या हुआ और इसके अंदर tax हमने अगली बार payment किया लेकिन इस साल के हिसाब से P&L में बनाया तो गया है इस साल का tax है calculated अगर मैं बात करूँ इस साल का tax calculated है तो जिस साल का हम tax calculate कर लेते हैं लेकिन payment हम अगले साल करते हैं तो calculate करने को हम बोलते हैं made करना tax को हमने बना लिया है अभी payment नहीं किया हमने क्या करा नेक्स को बना भले ही अगले सार में, लेकिन हम टेक्स इसी के हिसाब से लेकि चलेंगे, तो यह होता है, Mayd, तो यहां पे जब हमने टेक्स बनाया, तो हम अपने स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर दिखा रहे हैं, तो यहां खड़े हो के सोचों के हमने P&L मे 40 लाक पर tax दिखा दिया लेकिन हमने दिया इस साल में नहीं है तो इसलिए सिरफ ये क्या होता है हमारा net profit में current year का हम tax को add कर देते हैं सर्थ क्यों add कर रहे हैं क्योंकि इसका payment गया ही नहीं होगा current year का payment current year के session में एक payment जरूर किया है लेकिन वो कौन से वाले tax का किया है तो इसलिए हमने previous year वाले को क्या कर दिया minus कर दिया अब previous year मैं उसको क्यों कह रहा हूं क्योंकि वो पिछले साल का है calculation और current year मतलब वो इसी साल का है तो income tax के अंदर हमेशा जो previous year होता है उसका tax payment हो जाता है और वो payment कब होता है अगले साल जाके assessment year के अंदर ठीक है न तो बड़ी सीधी सी बात है कि आपको previous year वाला add करना है और minus करना है और current year वाला add कर देना है बड़ी simple सी बात है चलिए सब अब देखते हैं हम अगर आपको balance sheet एक मैंने बात बताया कि previous year वाले को आप क्या कर देंगे previous year वाले को minus और current year वाले को क्या करेंगे add current year वाले tax को एक और नाम से मैंने बोला था भी made इसको बोला जाता है made यानि बनाया गया अब बोला गया के भाई साब अगर आपको अगर आपको balance sheet और pndl दोनों जगह गीवन हो तो you should prepare provision for tax account sir provision for tax account बना लेंगे अब मुझे simple simple बातों का जवाब देना provision for tax जो है हमारे लिए liability है या assets है provision for tax सरकार को tax देना है इसका मतलब होता है तो provision for tax liability है क्या assets बताइए मुझे liability और liability हमेशा कहां होता है credit side में होता है या debit side में होता है बताइए simple सी बात है sir liability always credit side ये बना लिया हमने provision for tax provision for tax ठीक है चलिए सर ये particular amount चलिए अब liability का balance bd कहां से शुरू होता है पता है by side से liability का balance bd होता है by side से सभी बच्चों ने सही जवाब दे दिया liability होता है by balance अब मुझे बताइए जो balance bd का मतलब opening balance होता है एक तरी के इसे ठीक है न अब जिधर balance bd होता है न उसका opposite side balance cd होता है balance cd अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा जिस side balance bd होता है उस side से plus होता है तो मैं कह सकता हूँ ये भले ही credit side हो लेकिन इधर से ही plus होगा और ये debit side है तो इधर से क्या होगा अगर मैं और profit कमाता जाओं और income tax और देना है मुझे सरकार को तो मेरी liability बढ़ जाएगी और अगर मैं सरकार को payment कर दूँ उसका तो मेरी liability घट जाएगी तो अगर मैं बोलू मैंने सरकार को पैसे दे दिये हैं पेड कर दिये हैं तो यहाँ पे आएगा two side में और किस नाम से आएगा bank से paid bank से paid का मतलब सरकार को मैंने tax दे दिया है और अगर आपने और पैसा कमा लिया तो यहाँ आएगा statement profit and loss क्यूंकि यह वाला statement profit and loss में जाता है जिसे बोलते हैं made और एक चीज़ याद रखिएगा आप cash flow statement में मैं कुछ बाते बता रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान से सुनना cash flow statement में balance bd balance cd का कोई transaction नहीं होता cash flow statement में ना तो balance bd को कहीं दिखाये जाता है ना ही balance cd account बनाने के बाद जो उसके अलावा points हमें मिलते हैं difference करके उसको treat किया जाता है तो अब मैं अगर कहूं के बताईए के हमारा balance bd cash flow statement में कहां जाएगा तो जवाब सर यह कहीं जाएगा ही नहीं सर balance cd कहां जाएगा तो कहीं नहीं जाएगा तो जाने वाली चीज़े दो चीज़े जो मैंने white marker से लिखा है सर यह जो हमने profit and loss से बनाया है तो यह current year का बना होगा तो इसको क्या करेंगे सर हम इसी के नीचे लिख देता हूँ जो made है ना वो क्या होगा सर वो add हो जाएगा add हो जाएगा statement profit and loss में क्या है एड हो जाएगा यानी made हो गया और जो यह वाला है ना paid यह less हो जाएगा cash generation from operation cash generation from less हो जाएगा ठीक है समझ में ही बात आपको यानी एक चीज़े add हो जाना है और एक point less हो जाना है और इसके अंदर balancing figure कोई भी हो सकता है या तो possible है कि यह balancing figure हो ठीक है या possible हो कि यह balancing figure है यानी हो सकता है maybe आपको opening balance दे दे closing balance दे दे और बोल दे कि income tax इतना बनाया गया है तो opening डाल देंगे closing डाल देंगे और income tax इतना बनाया इधर दिखा देंगे बाकि यह balancing figure निकल जाएगा या हो सकता है opening balance दे दे, closing balance दे दे और मैं बोलू कि मैंने इतना tax payment किया है तो आप इधर entry डालोगे तो balancing figure ये निकल जाएगा तो जब हम सवाल करेंगे नहीं तो अच्छे से clear हो जाएगा अभी हमने adjustment वाले सवाल ने सरफ adjustment समझते हैं आप मुझे जवाब दीजिएगा ये मेरा balance sheet है ठीक है ये मेरा balance sheet roughly फिर मैं इसे हटा दूँगा यहां से आपको सिर्फ समझाने के लिए PFD लिखा है मैंने 500 और 600 और 10 और 11 है ठीक है और मैंने बोला made provision for tax प्रोविजन फोर टेक्स मैंने मेड किया है सर हजार रुपए बताइए अकाउंट मनमन में calculate करिए क्या निकले लें मैंने कहा प्रोविजन फोर टेक्स पांसो दसमें था और 611 में है और मैंने made कर दिया PFT हजार रुपएगा तो अकाउंट में देखे सबसे पहले तो ये वाला पार्ट एक तो BD आएगा और एक CD आएगा BD में क्या चला जाएगा CD में और ये made है तो इधर आएगा कितने हजार अब balancing figure निकाल लीजिए 1500 और ये क्या जाएगा bank से और अब आपको करना है ये वाला कहां चला जाएगा operating में made statement profit and loss में add और ये वाला paid कहां चला जाएगा इसमें balancing figure ये निकल गया समझ में आई बात आपको ऐसा ही आपको made की जगह पर क्या दे सकता है bank से paid सभी बच्चों ने जवाब दे दिया 900 900 समझ में आ गया ये चलिए इसको मिटा देते है कि अरे तो ये कहानी थी हमारी और एक important adjustment कहलो किसका provision for tax का अब इससे आगे चलेंगे इसमें किसी बच्चे को कोई doubt clear है adjustment number one done ये adjustment number one है चलते हैं आप adjustment number two पे इससे बच्चे को कर दो ऊसरा अजय में आफ्यों सस्जारी को जनलाक दूडिवेंट में एक अट एक ज्थ्ड लग.. ड्रेशियोटday में एक बनलाक दोडिय है , व्योरोकी द्वक्रिवर औरैужने दिविले ज़क्र क्रूच करन दो में कि अबेख करो ध्यान दीजे ध्यान दीजे इदर Sir, adjustment no. 2 depreciation Sir, depreciation लगता किस पे? Fixed assets ठीक है न? Depreciation लगेगा कहा? Fixed assets पे हम depreciation को दो पार्ट में करेंगे एक provision for depreciation वाला पार्ट जिसे accumulated depreciation कहते हैं और एक simple depreciation जो कि हम करने वाले हैं अब depreciation के case में 2 बाते हो सकती है इपक्रिजाई आद तक होत fucking है इप प्रिजिए्टENTE ट्रह में इपषी इंग प्रेश्ट right स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ऐसा प्रॉबिबिलिटी है कि आपको गीवन होगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में सरक्ष्ट फ्लो के अंदर भी अड़्जस्मेंट की डबल एंट्री एफेक्टिड हो जाता है और नोन अड़्जस्मेंट की सिंगल एंट्री वही चलता है अड़्जस्मेंट वाला हिसाब के ताब अगर मैं बताऊं तो कैसे देखी आप ध्यान से यह हमारा प्रॉफिएंडल है आपके सामने यहाँ पे आपको डप्रीशेशन दिखेगा 85,000 दिखा तो मैं इस पीएंडल की बात करता हूँ तो अगर आपको पीएंडल में यानि स्टेट्मेंट प्रॉफिट एंड लॉस में डप्रीशेशन दिखा तो ऐसे सिचुएशन में ऐसे पॉइंट्स में आपको क्या करना है सिंपली स्रिफ एड़ कर देना है कहां गया यह रख डैप पिछे असी अजार बस तो हमारी एक ही जगा इंट्री जानी है कहां जानी है एक जगा लॉसरा एड हो जाएगा सर एक है सर यह एड हो जाना है आड इन नेट प्रॉफिट इन नेट प्रॉफिट इन ठीक है और बेसिकली इस adjustment का नाम दूनो तो fix assets के उपर adjustment चल रहा है basically मैं बोलू तो fix assets का पार्ट है ठीक है fix assets को मैं अलग से करवा दूना लेकिन अगर आपको देता कहां पर अशर ये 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 देता है adjustment में adjustment में अगर आपको adjustment में देता है तो prepare करना होगा prepare fix assets assets account अब सर फिक्स assets में आपका machinery furniture whatever name call करो कुछ भी हो सकता है सर फिक्स assets account बनाने के लिए बड़ा simple सा logic है और अगर हमें operating activity बोला जाए ना बनाने के लिए सिर्फ क्या बोला जाए operating activity तो no need to prepare any account ध्यान दीजेगा मैंने जो बाते बोली है उसको ध्यान से सुनीगा मैं note बना के लिख दूँगा सर जो यह account मैं बना रहा हूना इसके भी condition मैंने बताया आपको कब बनाओगे यह account जब आपको तीनो activity बनाना हो operating, investing और financing लेकिन जब आपको स्रिफ और स्रिफ एक activity बनाना हो यानि operating activity तो जरूरत ही नहीं है ठीक है मैं note में डाल दूँँगा मैं पूरे cash flow statement के इसाप से चल रहा हूँ एक activity के इसाप से adjustment नहीं लेके चल रहा हूँ तो सर यह हो गया हमारा fixed assets account सर fixed assets account में amount सबसे पहले fixed assets हमारा debit side होता है तो हम इसका balance bd स्टार्ट करेंगे टू balance bd और इसका cd आएगा by balance और आपको पता होना चाहिए assets अगर घटाना हो अब आपको पता चल गया भई bd इधर है और cd इधर है अगर मैं पूछू आपको assets घटाना हो account अभी बता जितन अगर मैंने बोला कि इस fixed assets को अगर घटाना हो तो किस side से घटाएंगे credit side से और घटाने के दो कारण है सर क्या क्या reasons हो सकते हैं एक तो depreciation depreciation को short form में लिख रहा हूँ या फिर आपका हो सकता है sale scrap का मतलब ही sale होता है bank से या फिर sale पता चल आपको दो reason हो सकते हैं यानि आपको अगर adjustment में given हो तो sir adjustment में क्या given होगा debt भी दे सकते हैं and sale का value दे सकता है तो account बना लेना है और इस side में क्या निकलेगा बढ़ेगा बढ़ने के दो reason है या तो purchase कर लो तो बढ़ जाएगा है ना और दूसरा क्या reason हो सकता है profit बढ़ जाए profit हो जाए है ना तो यहां पे एक तो purchase यानि वो भी purchase के लिए भी bank शब्द ही इस्तमाल होगा और bracket में purchase loss एक loss से भी घटेगा हमारा ठीक है ना एक loss से भी घटेगा चलिए मैं कह दूँ profit bracket में और एक घटने का reason है और loss bracket में चलिए और by side में आ जाएगा by balance cd थोड़ा short use कर लिया चलिए अब मेरा एक सवाल है मेरा एक question है आप मुझे जवाब दीजेगा मैं देखता हूँ आप कितना ध्यान से समझ रहे हो मान लिजिए balance bd मेरा 500 रुपए है यह 5000 रुपए है ठीक है तो बताओ यह इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है यह ओपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर जाएगा यह मैंने कहा कि मेरा balance bd 500 मान लो 5000 मान लो whatever तो यह बताओ यह इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाएगा यह ओपरेटिंग यह फाइनेंसिंग लाइव में जो बच्चे हैं वो भी बताए किसमें जाएगा तो सही जवाब कुछ बच्चे बोल भी रहे हैं और काफी बच्चे ने बोला कहीं नहीं जाएगा और ऐसा ही balance cd कहीं भी नहीं जाएगा ध्यान रखना है आपको क्यूंकि बहुत बच्चे परेशान लेकिन हाँ इसके अंदर जो points निकले है न इस points को तो कहीं न कहीं ले जाना होगा क्यूंकि मैं यह adjustment के हिसाब से करा रहा हूं सर यह adjustment मैं करवा रहा हूं आपको अगर purchase है तो यह हो जाएगा less from investing activities और अगर profit है तो less हो जाएगा from net profit in operating activity in operating activity समझे बाद अब हम assets को खरीदेंगे assets को जब खरीदेंगे तो हमारा क्या होगा investing assets खरीदना और fixed assets is a part of investing activity investing activity हमारा किस concept पे चलता है inflow और outflow की concept पे चलता है अगर पैसा जा रहा होगा तो minus और आ रहा होगा तो flood तो अगर हमने purchase किया है तो but obvious सी बात है कि हमारा पैसा जा रहा होगा है न तो क्या करेंगे हम investing में minus profit and sale of fixed assets यह operating का पार्ट है यह हमने पहले भी देखा था क्योंकि यह हमारा income होता ही नहीं है हमारा तो इसलिए operating में क्या कर देते हैं इसको less कर देंगे जब sale करोगे तो पैसा आएगा मैंने बोला investing का पार्ट है तो अब आपको decide करना add होगा यह less तो पैसे जब inflow है तो add होगा तो यह add हो जाएगा add in investing activity अब इसकी बात करें हम यह भी add होगा in net profit add होगा net profit in operating activity क्यूंकि यह known cash item है अब देखिए इसके अंदर कहा कि in case आपका स्रिफ operating activity बनाना हो ना तो account बनाने की जरुरत नहीं है क्यूंकि operating depreciation अगर हमें दे दे depreciation अगर हमें given हो तो operating activity ही बनाना है तो बस यह operating activity में उठाके लिख देंगे मैंने बोला अगर depreciation हमारा adjustment में given हो और हमें operating activity बनाना हो तो फिर बनाना पड़ जाएगा account हमें profit loss निकालने के लिए fix assets तो better है हम shortcut में ना जाके practice करते करते पता चल जाएगा तो simple अगर हमें depreciation adjustment में देगे ना तो मैं तो कहूंगा कि account बना ही लो और account बनाना बहुत मुश्किल नहीं balance bdcd डाला और debit credit में डालके हमने क्या तर दिया इसको खतम करके समझ में आरीए बात आपको कि depreciation add in net profit बिल्कुल सही निदी आप एक बार बता जीजेगा क्या point यह भी हम और भी discuss करेंगे इस पर अब बात आता है if no information is given तर आपको कोई जानकारी नहीं गीवन फिर भी depreciation निकल जाता है कोई जानकारी कहीं दूर दूर तक depreciation की बात नहीं करी जैसे मैं आपको दिखाते जा रहा हूं जैसे आप यहाँ पे assets को ध्यान से देखिए हमारा यह land and building दो लाग से 71 हो गया तो अब यहाँ पे दो ही वजह हो सकते हैं या तो depreciation लगा होगा या तो sold हो गया तो अब यहाँ कहीं भी depreciation की दूर दूर तक कोई जानकारी नहीं है लेकिन यहाँ भी depreciation ढूंडा जा सकता है तो मैं यही कह रहा था कि अगर आपको कोई information ना given हो सर कोई information ना given हो तो हमें क्या given होगा कोई information ना given हो और इसके साथ हम बना देते हैं बट balance sheet given सर no information के साथ साथ आपको याद रखना है कि balance sheet तो होना ही चाहिए उस case में दो condition लग सकता है सर दो condition क्या क्या या तो हमारा या तो हमारा और यहां पर भी दो बाते में लगा देता हूं सर यहां कौन सी दो बाते लगेंगी या तो given होगा हमें land या given होगा हमें other fixed asset land और इसको slash करके ये भी लिख देता हूं या land and building ही कर देते हैं चलो land and building ठीक है और जो यह बाते मैं लिख रहा हूं third वाले point में यह हमारा only assumptions है और जो भी हम अजम्शन मानेंगे always याद रखना उस अजम्शन को आपको note में जरूर दिखा के आना है ठीक है अगर note में नहीं दिखा होगे तो हो सकता है आपके marks ना मिले तो अगर आपका land और building से related information नहीं given आपके balance sheet में land और building दिखता है या other assets की दिखता है इसको थोड़ा सा और मैं थोड़ा और आपके लिए और easy कर दें अगर हमारा क्या होता है decrease in case क्या होता है decrease का मतलब समझ रहे हो अगर decrease होता है तो दो चीजें हो सकती है नग decrease या तो land and building decrease हो रहा होगा या फिर इसके अलावा कोई asset decrease हो रहा हो रहा है plant and machinery furniture कोई भी या नहीं अदर तो अगर land and building decrease हो रहा है न तो इसको consider करना है क्या सर सेल और अगर plant and machinery या other assets हो रहा है तो इसको consider करना है सर यहां क्या है depreciation मैं इसको थोड़ा सा चलिए यह है कहानी इसकी और यह है कहानी इसकी पूरा लिख देते हैं अब तो जगह बन गई ना अब मुझे जवाब दीजिएगा मैं इसका अंसर नहीं लिखने वाला आप मुझे जवाब दीजिए अगर आपका यह निकल के क्या आता है sale हाँ जी धर ध्यान दीजिए मुझे जवाब दीजिएगा अगर यह निकल के sale आता है तो कहां लेके जाओगे अगर निकल के sale आये मैंने बोला कि in case एसे decrease हो जाए मतलब घट जाए और आपने consider करा sale तो कहां कौन से activity में treatment करोगे तो यह हो जाएगा हमारा एड हो जाएगा कहां इंवेस्टिंग एक्टिविटी में और depreciation हुआ तो एड हो जाएगा ओपरेटिंग एक्टिविटी लिखते हैं यहां चलेगा और ओपरेटिंग एक्टिविटी चलिए यह कहां इती decrease की मिक्स मत कर देना इसके साथ साथ यह पूरा थोड़ा अलग से है ठेक है ना यह मिक्स ना कर दो आप नोटिंग में तो थोड़ा मैं आपके लिए काम असान करता हूं कि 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 चलिए अब mix नहीं होगा अगले पाट की बात करते हैं अगर हो रहा हो अगर अगर अपने decrease देखी लिया तो सर लगे हाथ increase की भी बात कर ले अगर increase होगा तो फिर दो तरीके के वे असेट सो सकते हैं न सर कौन कौन सा असेट सो सकता है बताओ बताइए या फिर हम इसको complication से खतम करें मैं verbally बोल दूँ हो सर अगर increase हुआ तो always consider करना है purchase चाहे land and building हो चाहे आपका plant and machinery हो यहां पर वह concept नहीं लगेगा डिक्रीज में confusion होता है क्योंकि ऐसा पता है क्या कहता है जो हमारा एस टैन है प्रॉपर्टी प्लांट एक्क्यूपेंट या यह शिक्स हुआ करता था तो वह पता क्या क्या कहता था कि हम लैंड और लैंड के उपर डेप्रीशेबल लैंड इ यह depreciation तो नहीं लगेगा यह तो sale ही होगा और दूसरे पार्ट के अंदर assets depreciation लग गया होगा इसलिए यह assumption है मेरा जो यह add sale माना है और चाहे यह करा है that is assumption यह क्या है हमारा एक assumption है जिसको आपको exam में लिख करके आना है अगला है increase तो वह purchase ही होगा सर और कोई दूसरा option नही देखा होगा कि हमारा assets increase हो गया तो उन सारी बातों को cash flow में ज्यादा incorporate नहीं कर रहे हैं तो यह था हमारा total simple सा पार्ट एक depreciation जब सिर्फ depreciation गीवन हो तो यह किसका पार्ट था सर सिर्फ depreciation चलिए अब अगले point पर आते है सर अगला point बड़ा simple सा point adjustment नमबर तीन adjustment नमबर तीन सर यह क्या करा होगे आप प्रोविजन पूर depreciation या फिर सर यह adjustment examiner का सबसे फेवरेट adjustment है यह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो अक्सर पूछा ही पूछा करता है यह adjustment ना तो उसके point में डालता ही डालता है तो इसको बड़ा simple सा है अब यहाँ पे भी बात आईगी अब यह आपको समझ में आ जाएगा क्यों examiner का फेवरेट है यह तर यहाँ पे दो चीज़े हो सकती या तो यह given हो सकता है given in the balance sheet only वह बाते नहीं होनी चाहिए किसी स्टूडेंट की यह तो क्या हो सकता है आपका स्रेफ और स्रेफ balance sheet में हो सकता है balance sheet में हमें दिखाएंगे एक वर कैसे होता है balance sheet में एक style से होता है यह हमारा assets है ध्यान दीजिएगा यह assets है मैंने लिखा building चार लाक और पांच लाक ठीक है और इसके नीचे मैंने लिख दिया provision for depreciation दो लाक और तीन लाक ऐसे लिखेंगे वो और यहाँ minus का ऐसे कल दे और फिर हो सकता है आपको नीचे minus करके भी दे दे यह stripes से तो अगर सर सर्फ balance sheet अब यह जो PFD है यह हमारे किसमे गीवन है अगर सर्फ और सर्फ balance sheet में गीवन है सर्फ और सर्फ balance sheet में तब हमें कुछ नहीं करना कोई account prepare नहीं करना बस हमें provision for depreciation का difference जो होगा वही current year का depreciation माना जाएगा यानि यहाँ पे दो लाक और तीन लाक है तो एक लाक रुपे का जो difference बढ़ गया है वो depreciation current year का depreciation माना जाएगा और उस current year के depreciation को कहां ले जाएंगे net profit में add कर देंगे operating activity के अंदर फीक है बड़ी सीधी सी बात है तो मैं इसे हटा देता हूँ यह सिर्फ मैं आपको बताता जा रहा हूं कि कैसे होगा नहीं होगा तो सर इस case में difference amount amount will be added in a net profit in इन ओपरेटिंग एक्टिविटेज देखें क्या कहा मैंने जो भी डिफ्रेंस अमाउंट होगा वो एड हो जागा जैसे मैंने अभी एक्जाम्पल में बोला था दो लाख से तीन लाख हुआ तो डिफ्रेंस कितना आया था एक लाख उस एक लाख रुपए को एड कर देए किसमें नेट प्रॉफिट में वो नॉर्मल डेप्रीशेशन माना जाए ठीक है न सर अगला क्या हो सकता है वेन यहां पर भी वेन से स्टार्ट कर देते हैं वेन गीवन in the balance sheet ठीक है ना वेन गीवन इन गीवन बालेंस शीट and adjustment or सर जब आपको यह दो जगे गीवन हो एक balance sheet में दिखाया था और साथ के साथ adjustment adjustment में भी न आपका assets sold और purchase देगा यह adjustment में देखो balance sheet में तो PFD मिल गया और adjustment में क्या मिलेगा assets को खरीदा हो या बेचा हो ठीक है related to sale of part of assets sale of part of assets यह ठीक रहे है इस case में prepare fix assets account and provision for depreciation account provision for depreciation account हाँ जे ध्यान दीजे अगर आपका provision for depreciation balance sheet में दे दे और adjustment में assets sales related information दे दे तब हमें account बनाना ही बनाना पड़ेगा और तब कितने account बनाने पड़ेंगे दो account बनाने पड़ेंगे एक बनाना पड़ेगा वो fix assets का account और उसके साथ साथ एक provision for depreciation account बनाना पड़ेगा और provision for depreciation को हम क्या कहते हैं सर प्रोविजन for depreciation को accumulated depreciation के नाम से भी जाना जाता है जो कि मैंने दोनों नाम common में लिखे हैं तो सर जो दो account बनेंगे वो किस टाइप से होंगे मैं बता देता हूं मैं यहां बना रहा हूं इसका account और यह account इतना असान है ना बस आपको ध्यान से कैसे बनाना यह समझना है और although आपने यह account प्रोविजन for depreciation सीखा था तब भी बनाया था परिकुलर अमांट परिकुलर अमांट प्रोविजन for ओपरबाद विखें था था रिश्या ना था यह दितना था था जा आपको प्रविजन दी दीखा था हूं प्रड़े प्रिक्स एंध झे खर्विझास प्रविज्ट पॉर। उस्क प्रविज्टावांच ध्यान दीजिए सर दो अकाउंट बन गए दोनों अकाउंट के पहले आपको नेचर समझना पड़ेगा कि सर वो एसेट से या लाइबलिटी एक सेसेट अकाउंट लिखा है तो अपने आप में एसेट से और provision for depreciation always liability होता है एक तरीके से उसके दो तरीके होते हैं या तो हम एसेट में से माइनस कर दें या फिर आपको liability में स्वो कर दो दोनों option अभी लेबल होते हैं तो सर आपको liability और एसेट का अगर knowledge हो जा Laurie तब आप बड़े आसानी से इस साइड में इसका आने वाला है बैलेंस बैलेंस बीडी है ना और इस साइड में आएगा आपका बैलेंस सीडी और इसकी बात करें तो इसका इस साइड में आएगा बैलेंस बीडी और इसका इस साइड में आएगा CD समझ रहे हैं इस साइड में balance BD और CD और इसका BD और CD इसमें किसी को कोई दिक्कत ये clear है अब ये इधर से घट जाएगा और ये इधर से बढ़ेगा और ये इधर से घट जाएगा ये तो पता ही है जिधर आपका BD होता है उस साइड से बढ़ता है और जिस साइड CD होता है उस साइड से घटता है बड़ा सिंपल सा concept लेके चलो कभी भी दिक्कत नहीं आएगी आपको तो सर अब बात करते हैं सर यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे जो current year का depreciation होगा इस साइड आ जाएगा यानि statement profit and loss statement profit and loss वो होगा हमारा depreciation current year का और इस साइड आ जाएगा हमारा जो हम assets बेचेंगे यानि इस assets के account के नाम से आएगा अब समझेगा बात से मैं इसका example भी लूँगा और फिर मैं कराओंगा इस साइड में आ जाएगा हमारा fix assets fix assets account आ जाएगा और यहाँ पर क्या रहेगा सर इधर आ जाएगा आपका जो यहाँ fix assets लिखा है न वो इस साइड में आ जाएगा देट इस आपका provision जाएगा depreciation थोड़ा short use दिया सर एक example समझ लेते हैं तो ज़्यादा असानी होगे कि roughly example ले लेंगे और फिर समझ लें दो लाग से तीन लाग पचास अजार से एक लाग समझे यह दे रखा हैं नीचे कह दिया मैंने एक लेटास पाचास और अैड भूक वेल्म से बाचे कास्च अजा अड 35,000 अब मुझे ये नहीं पता कि इसमें कितने बच्चों को जानकारी है उसके लिए मैं आपको कुछ इसके पॉइंट्स बता दूँ देखिए हमारा एक मसीनरी था मसीनरी है हमारा पांच लाक रुपए का इसके उपर डेप्रीशेशन लगाना है मान लेते हैं 10% है तो डेप्रीशेशन लगेगा 50,000 तो हमारा यहाँ पे बचने वाला है 4,50 तो जो ये वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं cost और ये वाला पार्ट है इसको बोलते हैं book value या फिर इसको प्यार से WDV भी बोल देते हैं अगर बोला जाए WDV assets है तो इसका मतलब क्या होगा book value है इसका मतलब क्या होगा book value कई बार examiner question देता है WDV of assets तो book value है यानि सर अब मैं इसके formula अगर बनाओ और book value का मतलब होता है आज का value as per account यानि accountant के हिसाब से आज भीया ये 4.50 का होगा इसका मतलब सर अगर हम sale की बात करें profit या loss की profit या loss की तो हम कैसे निकालेंगे sale का value minus में book value यानि मेरे हिसाब से sale मैंने 5 लाक रुपे का या 4 लाक असी हजार का अगर मैंने sale कर दिया अगर हमने 4 लाक असी हजार रुपे का sale कर दिया और book value था इसका 4.50 तो आपका profit कितना आ गया यानि आप कैसे निकालोगे sale value आपका कितना है मैंने बताया आपको sale value 4,80,000 तो आप easily यहाँ पे profit and loss निकाल सकते हो तो यानि जब कभी भी profit पूछू तो sale और book value का सहेता लेना पड़ेगा लेकिन अगर मैं पूछू का भईया depreciation बता दो कैसे आएगा तो very simple depreciation कैसे निकलता है sir अब cost और इसके बीज का क्या difference है cost minus में क्या यही होगा तो आपको छोटी सी knowledge भी मैंने sir book value क्या होता है यानि depreciation लगने के बाद जो assets होता है that is book value और जितने का खरीदा उसको cost price cost price और book value का बीज का जो भी difference पाया जाता है that is depreciation अगर मैं इसमें एक साल का और depreciation लगा दूँ मान लेते हैं 50,000 और लगा दिया तो बचा कितने का तो बताईए यहाँ पर book value क्या है बताईए book value क्या है मैंने एक depreciation और लगा दिया 4 लाग तो आप बताईए book value आप साड़े चार लाग को बोलोगे या चार लाग को बोलोगे मैंने एक बार और depreciation लगा है ठीक है न देखो पहले 50,000 डेप लगा है साड़े चार बचा फिर 50 डेप लगा है फिर कितना बचा तो मेरा जवाब है कि भाईया अब book value हम 4 लाग को बोले है साड़े चार को चार लाग रुपय का सभी का जवाब भी आ गया सर्थ 4 लाग चार लाग और आपका भी जवाब चार लेकिन फिर भी कुछ बच्चे साड़े चार भी सोच सकते है तो इसका मतलब एक और point mind में clear होना चाहिए हमें accounts में यानि book value का मतलब सिर्फ एक साल का depreciation नहीं होता पूरे उसके life का depreciation होता है यानि इस assets के life भर में कितना डेप लग चुका है एक लाग, पचास और पचास तो यहाँ पे हमारा book value यह माना गए clear? तो यहाँ पे दो बाते समझी हमने एक depreciation जो होता है वो सिर्फ एक साल का नहीं होता वो पूरे life का भी depreciation होता है ठीक है? law क्या कहता है? हमारा accounting standard क्या कहता है? कि भीया, provision for depreciation का मतलब है यह हमारा depreciation का account है और sir, assets का मतलब यह assets का account है law कहता है कि भीया, assets account अगर आप बना रहे हो तो इस assets account में सरिफ उसी assets को आपको रखना है जो assets आपके use में है और आपके pass है अगर किसी assets को आपने बेच दिया तो वो assets आपका है यह नहीं तो इससे निकाल के बाहर कर दो तो very simple, इसलिए हम assets को बेचते हैं तो buy side में दिखा देते हैं निकाल के बाहर कर देते हैं और दूसरा कहता है भीया, इतना अच्छा account है एक depreciation account इस account के अंदर उसी का depreciation रखना है अगर किसी assets को आपने बेच दिया तो इस्तमाल में नहीं है उसके depreciation को निकाल के बाहर कर दो तो sir अगर हम यह side से start था, निकाल के बाहर this side कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी अगर कोई assets विक जाता है, तो उसका depreciation निकाल के क्या करना होगा तो आप मुझे बताइए, उसका depreciation 2 से निकाल के बाहर करें, या buy से निकाल के बाहर करें निकाल के बाहर करने का मतलब है घटा दीजिए उसमें से तो किदर से, buy से घटाएंगे या 2 से, तो sir दिमाग कहता है पहले balance BD चेक करो, कहा है अब balance BD अगर इधर है तो भाई इधर से तो नहीं घटा सकते है किस से घटेगा हमारा 2 से घटेगा, समझ में आ रही है बात आपको यानि sir 2 से घटाएंगे तो यह जो हमने लिखा है न तो यह आपका total debt है total debt और sir total debt किसका होगा आप जवाब दो, यह किसका debt होगा total, जो assets हमारे पास है या जो बिक गया है सभी बच्चों ने debit debit भी answer दे दिया तो यह जो मैंने कहा fix assets क्या है मारा total debt किसका total debt जो बेच चुके हैं उसका total debt यह ध्यान रखने आपको और इस depreciation को उठा के इधर ले जाना पहले समझ में आया मैंने BD लिखा statement profit and loss लिखा यहाँ पे depreciation लिखा यहाँ पे depreciation क्यों आया यह concept clear होना चाहिए क्योंकि वो assets भिका रहा होगा या भिक चुका होगा उसका depreciation तो इधर ही लिखना होगा और इसको हम उठा के कहा रख रहे हैं सर सर इसको उठा के यहाँ से हमने यहाँ ले जाए इसको उठा के हम कहां से कहां ले गए यह रहा ठीक है अब एक बात और बोलने जा रहा हूँ cash flow statement में ना तो balance BD का कोई जगह होता है ना ही जो transfer हो रहा होता है न एक account से दूसरे account उसका भी कोई treatment नहीं होता cash flow statement बिल्कुल समझ मैं आई बात मैंने दो बाते बोल दी अभी तक कोई assets अगर balance BD और balance CD किसी account में आए तो cash flow statement में कहीं नहीं ले जाना और अगर कोई transfer हो रहा हो एक account से दूसरे account में interchange हो रहा हो तो उसका भी कोई काम और इस account में देखो fix assets क्यों लिखा है इसको मैंने address दिया है कि भाई तू चला जा कहां और यहां से देखोगे तो क्या पता चलेगा तू आया कहां से है यह आपको यह लिखना होगा नहीं तो आपका account टेक्निकली गलत माना जाए ठीक है अब मैं यहां पे हमारी बाते खतम हो गई और यह account भी खतम हो जाता इसके साथ अब आपसे मैं पूछूं के इस पूरे account में से इस्तमाल करने वाली क्या चीज है कौन बताएगा इस पूरे account में से मैं क्या इस्तमाल करूँ cash flow statement में क्या balance bd इस्तमाल करूँ क्या balance cd इस्तमाल करूँ क्या fixed assets इस्तमाल करूँ नहीं तो एक ही point बच किया तो इस account में से सरफ और सरफ यह इस्तमाल होगा जो की add हो जाएगा net profit में in operating सर बातो बातो में मेरा सवाल तो लिखा हुआ रहे गया सर बातो बातो में सवाल तो लिखा हुआ ही रहे गया अब यह बताएगे मैंने यहाँ पे लिखा कि एक assets था जिसकी कीमत 50,000 था उसका book value 30,000 था उसे बेच दिया पेंथीस अजार में मैं जानना चाहता हूं कि इस account में से क्या हमें कोई depreciation निकाल के बाहर करना पड़ेगा इस situation के अंदर इससे कोई मतलब ही नहीं है आपको सिर्फ इस statement को जिन बच्चों को सभी को दिख रहा है इस statement को देखके बताईए कितना depreciation है जो इधर लिख देंगे तो आप depreciation लगाने का भी formula भी बताया था और वो भी बताया था देखो 50 का cost था और book value 30 का depreciation का formula जो बच्चे दिमाग नहीं लगाते और जो दिमाग लगाते हैं simple बात है भाई या book value और उसके बीच में difference तो 20,000 रुपए होगा अगर ये सवाल मैं करूँ न फॉर्मिट में तो मुझे 20,000 यहां दिखा के यहां भी दिखाना होगा यहां पर यह क्या एसर balance BD होता है यह balance BD यहां आ जाएगा यह balance CD यहां आ जाएगा यह balance BD यहां आ जाएगा और यह balance CD यहां आ जाएगा ठीक है इसके बाद यह assets का debt भी यहां के यहां transfer हो जाएगा यहां तक समझ में आ रही है बात है अब assets को बेचा जाएगा क्योंकि यहाँ भी बेचा गया है तो assets को बेचने का मतलब depreciation कम नहीं होता है fix assets account कम होता है assets को कहां से बेचेंगे इधर से मैं इधर लिख देता हूँ buy, sale bank से करना buy, bank लिखना और bracket में अब sale करोगे तो दो बाते या तो loss या तो अगर profit हुआ तो two side में और loss हुआ तो अगर यारे अगरे और अगर हमने खरीदा तो किदर जाएगा कौन बताए मैंने खरीदा तो किदर जाएगा सब्सक्राइब लॉजिक के हिसाब सोच के बताना तो सब्सक्राइब जाएगा टू बैंक और ये टोटल कर दिया अब इस अकाउंट में से क्या क्या इस्तिमाल हो सकता है बताओ सर इस अकाउंट में से मुझे बताना है क्या ये इस्तिमाल होगा नहीं होगा क्या ये इस्तिमाल होगा हो जाएगा कहा होगा Investing activity में क्या होगा Minus हो जाएगा क्या ये इस्तिमाल होगा होगा Operating activity में Minus अभी मैं लिखूंगा भी क्या ये इस्तिमाल होगा नहीं होगा क्योंकि ये Transfer हुआ तो Transfer का मतलब जहां से जा रहा है वहां नहीं जहां पहुँचा है वहाँ भी उसकी कोई value नहीं रह जाती है और इसका क्या होगा हमारा investing activity में add और loss operating activity में add और balance cd तो सर कहां कहां जाएगा उसको लिख देते हैं चलिए add in investing activity add in और add थोड़ी less होगा और उपर भी मैंने add लिख दिया उपर भी less होगा less less in net profit in operating activity ठीक है चलिए सर अरे अब इधर कहां लिखें ये तो बनाने का बस समझाना था सटा थे हुआ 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 है हुआ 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 है कर् describes him एड़ इन इनवेस्टिंग एक्टिविटी यह क्या होगा एड़ इन नेट प्रॉफिट इन चलिए यहां तक किसी को डाउट इसमें किसी को डाउट यह कित कुणस अड़्जेस्मेंट नंबर था पहले देख लीजिए किसी को डाउट है तो वो सेल के वेल्यू में प्लस होके चला गया ना आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कितना एड़ करोगे दस अगर हजार की चीज बारा सो में बीचा तो इन्वेस्टिंग में कितना एड़ किया कि बारा सो तो दो सो उसमें जोड़ जुका है ना पहले ही कि एक बार और जोड़ देंगे दो सो डबल जोड़ जाएगा कि क्लियर है सर चलिए फिर आगे बढ़ते हैं कि अभी का अभी तो आठ बज़े हैं कर 17 चैप्टर है आपकी किताब में अधडेस्में नूमबर पूर लून अगला adjustment है adjustment on loan और जब मैं adjustment और loan बोल रहा हूँ तो adjustment और loan भी हो सकता है और चाहे debenture भी हो सकता है या फिर debenture भी हो सकता है सर यहाँ पर दो चीज़े हो सकती है when no information given और एक हो सकता है when information given यानि loan से related जानकारी या तो दिया जा सकता है या फिर नहीं दिया जा सकता तो when no information is given यानि सर अगर आपको बोर्ड पे ध्यान दीजिए अगर आपको कोई जानकारी ना दे सर मतलब balance sheet 10 परसेंट इसका मतलब क्या है कुछ जानकारी नहीं है पर सिंपल सी बात है पता है 10% debenture दो लाक ये 10 है और ये 11 मान लेतने साल 10 में 2 लाक था और इसमें 3 लाक हो गया है इसका मतलब एक लाक का भी है debenture और बढ़ गया है तो हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं कि 1 लाक का debenture बढ़ गया तो क्या करना है हम बात कर रहे हैं इसके उपर जो rate लगा है तो कोई अलग से आपको जानकारी नहीं मिल रही तो ऐसे situation में क्या करना है सर interest लगाना पड़ेगा अब interest लगाना पड़ेगा तो समस्या यह आ जाता है दो लाक पे या तीन लाक पे जब जानकारी नहीं है तो समस्या यही आ गया ने सर दो पे लगाए या यहाँ पे अगर मैं समझाओं माल लेते हैं यह पूरा साल है अगर यहाँ दो लाक रुपे है यहाँ भी दो लाक है और इसी साल फट से मैंने एक लाक का लोन ले लिया तो मैंने पैसे इस्तमाल सिर्फ दो लाक ही करे हैं एक लाक रुपे तो साल के एंड में मैंने लोन लिया है तो मुझे काइदे से ब्याज इस दो लाक पे पूरे साल पे देना चाहेगी एकिने दूसरा पॉइंट अगर मैं बोलू कि यहाँ दो लाख है और इसी साल एक लाख रुपे का मैंने लोन लिया तो इस टाइम पे तो दो होगा और कंटीनु में लास्ट में तीन लाख दिखेगा तो सुरू में तो दो लाख था लेकिन उसी टाइम हमारा अजम्षब हम यह मानके चलेंगे कि हमने लोन लास्ट में लिया है तो बताओ अब किस पे लगाए हमने लोन कब लिया है लास्ट में तो किस पे लगाएंगे दो लाख और इसको बोला जाता है ओपनिंग बैलेंस और इसको बोला जाता है closing यह आप तो अच्छे से जानते हैं, अभी बताये भी था, तो ऐसे situation में, interest will be calculate on opening balance, interest calculate on, सर ऐसे situation में, दो लाक रुपए पर 10% लग जाएगा, बड़ी simple और CDC बात है, किसी को इसमें कोई दिक्कत है, चाहे loan के उपर हो, चाहे, किस पर हो, debenture के चाहे, ठीक है न, अगले point पर चले, when, date of date of when date of loan end or debenture, जी, given, जब आपको date, दे दे, debenture का या loan का, date किस चीच का सर, कि हमने इस loan को कब लिया था, तब हमें opening balance वाला जम्शन नहीं लेना पड़ेगा, तब हमें interest तो निकालना है, but according to date, तो हमें interest निकालना पड़ेगा, interest will be, interest will be, according to date, तो सर हम interest निकालेंगे, according to date, सर according to date का मतलब, एक example अगर समझ ले, तो बहतर होगा, एक्जामपल, एक अगर मतली खाएpark, ऑग्ए़म्यो सक्फेखर, अगर मतली टॉशन ले ले से हमें, सर दो हजार, पेईश, दो हजार, चौविस, 10% रिवेंचर, एक लाउख, एक लाउख, and दो लाउख, केस, लाउख, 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 लाउख नमबर थी ओन देखिए इसको तीन केस बना दिया है मैंने अलग-अलग तीन केस बना दिया तीनों केस के अंदर आपको जवाब देना है कि इंटरस्ट क्या होगा और मैंने यहाँ पे एक चीज रहे गया था कि सर इंटरस्ट तो ओपनिंग वैलेंस पे निकालेंगे लेकिन इंटरस्ट जाएगा कहा चलो मैं एक साथ ही लिख दूँगा दोनों में काम आ जाएगा पहले इस पे इंटरस्ट निकालेंगे अंसर पॉइंट नमबर वन का अब आप ध्यान दीजिए मैं डारेक्ट आंसर लिखूँगा समझाता जाऊँगा आंसर भी लिखूँगा दो हजार ये तेईस है और ये दो हजार चौबिस है ये 31 मार्च है यह है आपका इस डेट पे लोन एक लाक आ रहा है इस डेट पे दो लाक आ रहा है सवालने पहले केस में क्या कहा कि आपने जो लोन लिया है यहां पे कितना डिवेंचर आपका एक लाक तो इस situation में एक लाक लिया है तो अब हमें जो interest calculate करना होगा किस पर करना होगा क्योंकि ये दो लाक रुपे पूरे साल इस्तमाल किये हैं समझ रहे हैं दिकत सभी बच्चों ने जवाब दे दिया किसी ने 20 बताया, किसी ने 15 बताया किसी ने 10 अब देखते हैं एक ही ने बताया, तीनों अच्छा वो अलग-अलग case का बता रहे है ये रहेगा समझ में आ रहे हैं आ रहे हैं ने समझ में दूसरा case तो पहले case का अंसर पहले case का अंसर जो है देट इस दो लाक इंटू में 10 बाई 20,000 जिस बच्चे का ये आंसर था बिल्कुल सही जबाद case नंबर 2 का अब ध्यान दीजिए इस डेट पे 1 लाक है इस डेट पे 2 लाक है यहाँ पे मुद्दा जो है ना वो एक लाक रुपे से गड़बर हो रहा है यानि एक लाक रुपे का एक्स्ट्रा जो ले रख रहा है अब मैंने डिबेंचर इशू करा 31 मार्च 2024 में यानि जो एक लाक रुपे का बढ़ा है ना वो इस डेट पे मैंने इशू किया है तो इस डेट पे हमारा सार्टिंग में साल में एक लाग का लोन था और लास तक भी लोन कितने का था एक लाग का ही था इसका मतलब पूरे साल जो पैसे इस्तमाल हुए वो कितना है तो हमें ब्याज किस पर लगाना चाहिए तिम्पल सी बात है जितने दिन कंपनी पैसे को इस्तमाल करेगा उतने दि अगला है कि हमने यहां पे एक लाग था और यहां पे दो लाग है सर एक लाग रुपे कहां इंकॉर्पेट हो रहा है तो सर एक लाग रुपे सवाल खुद कह रहा है कि 30 सेफ्ट नमबर यानि कहीं न कहीं यहां एक लाग रुपे और एड़न होके तब गया यहां डेट पे एक लाग था बढ़ते गए बढ़ते गढ़ते एक लाग और लून ले लिए फिर लास्ट में पहुंचते पहुंचते दो लाग तो यहां से यहां तक कंपनी के पास करजा तरिफ एक लाग है और इसके बाद कंपनी के पास करजा तो यहां से यहां एक लाग पे ब्याज लग जाएगा और यहां से यहां दो लाग पे ब्याज लग जाएगा सिंपल सी बात है इसके दो तरीके करने का पहला तरीका यहां देखे पहला तरीका मैंने बोला कि पहले यहां से यहां तक हमारा एक लाग पे ब्याद लगेगा यानि यहां से यहां 30 सेप्टमबर की बात करें तो 6 मेने की बात चल रही है तो सर एक लाग के उपर 10% और वो भी 6 मन्स का यानि 6 by 12 that is हमारा निकल के आता है हाँ और इसके बाद आपने 2 लाग रुपए लिए 2 लाग हो गए ना सेप्टमबर के बाद तो अब आपका 2 लाग पे 10% अज़ तीन नहीं सेप्टमबर जुलाई सेप्टमबर ले लीए है अच्छा यह सेप्टमबर लिखना था घडवढ हो गई मेरे से मैं सेप्टेंबर लिख रहा था मैं दिसंबर ले लिया तो 39 वो उल्टा हो गया था ठीक है अब 2-6 एक तो ये तरीका, कुछ बच्चे बोलेंगे, सर हम तो दूसरे से भी कर सकते हो, आसान लग रहा है, भई लग सकता है, क्या करेंगे पता है वो, वो कहेंगे, सर एक लाख रुपे तो पूरे साल इस्तमाल हुआ, तो दस बटे सौ करो, और बाकी का एक लाख जो एडिशनल थ तो वो च्छे मैंने इस्तमाल हुआ, तो उस पे आप कर दो, तब भी जवाब क्या आएगा, पंद्राजार, तो दोनों का आंसर ठीक होगा, अब इस आंसर को मैं थोड़ा सजा के लिख देता हूँ, आंसर नंबर थ्री, एक लाख, इंटो 10 परसंट, इंटो 6 बाई 12, और दो लाख, इंटो 10 परसंट, इंटो 6 बाई 12, That is पांच हजार That is दस हजार Total पंदरा Or एक लाग Into 10 by 100 That is दस हजार Or एक लाग Into 10 by 10 Into 6 by 12 5 हजार That is पंदरा समझ में आगी बात आपके दोनों में से जिसको जो मन में निकल रहा था वो हो गया अब बात करते हैं सर ये सब तो सारी बात है ठीक है लेकिन करेंगे क्या है इसका निकाल के सर दो जगह लेके जाना है अब देख लो एक जाएगा ये एड इन नेट प्राफिट अब पता है कि ओपरेटिंग में हर बार नेट प्राफिट पता क्यों लिख रहा हूँ क्योंकि ओपरेटिंग में एड करने के खूब सारे जगह है एक नेट प्राफिट में भी हो जाता है एक वरकिंग कैपिटल के बाद भी हो जाता है तो पता होना चिए कहां एड़ करना है ठीक है एक हो जाएगा यह लेस फ्राम फाइनेंसिंग एक्टिविटी किसी को दिक्त सर कोई साभी इंटरस्ट निकालो ट्रीटमेंट तो यही रहेगा कोई साभी इंटरस्ट निकालो सर ट्रीटमेंट तो यही रहेगा इसको गलत जगह ले गया अब ठीक है खीक है कोई दिक्कत इसमें अभी नहीं अभी नहीं अभी ख्लास हो लेगी पंद्राजार एफे लेटा पहले यहां तक देखिए किसी बच्चे को डाउट अटजस्मेंट नमबर पांच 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 ठाज बच्चे को बच्चे को अटेज ? अभी नहीं यहां देखिए सेविए यूज सेविए यहां पांच डिविडेंट बाई देखो आप सब घर ते प्रामिस करके निकले थे कि नौ बजे तक लास होगी इसलिए आप नौ बजे तक बैठाए तक आज मैं लेट भी तो आया था ना तो उस लेट की भरपाई कर रहे हैं अब डिविडेंट अब डिविडेंट मुद्वे की बात है और डिविडेंट पे धेर सारा कन्फियूजन है बहुत पहले दिये चेंज हो चुका था डिविडेंट कैसे बनता है कैसे दिखाते हैं क्यूं दिखाते हैं उसकी एक हम डिसकुशन कर लेते हैं सब जाके हम डिविडेंट को यहाँ पे लिखेंगे आई यह डिविडेंड के थोड़ा समय हर बार अरे बोर्ड मीटिंग थोड़ी था और अरे चार आई दितलूबंटर तवस्यच साष nuclear पर छूदी। जन्नल मीटिंग जन्नल मीटिंग की बात करने है यह दो को आइए अग्याइए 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 इस में इसमें बात कोई नहीं है इसमें बात की आप कौमर्स के बच्चे हो तो मजदूरी की बात क्यों कर दें चलिए सर हम समझने डिविडेंट लेकिन डिविडेंट से पहले हमें समझना होगा कुछ के डिविडेंट डिस्टिब्यूट कैसे होता है और डिविडेंट के इतने टाइप है तो कौन से डिविडेंट को हमें लेना चाहिए या कौन से डिविडेंट को नहीं लेना चाहिए अब हमार सारे डिविडेंट के जो टाइप है ना सबसे पहले यह जो पर्सन यहां पर आपको बैठे वे दिख रहे हैं यह सारे पर्सन इस मीटिंग के मेटिंग का मतलब क्या होता है सभा एक जनसभा जहां पर एक से ज़्यादा वेक्षी मुख्ये वेक्षी है और बहुत सारे लोग जो है, उनकी बातों को सुनने के लिए आए हुए हैं, that's called meeting. Same अगर हमारा company की बात करें, तो company के अंदर दो meeting करना बहुत, एक meeting करना बहुत important होता है, जिसको बोलते है annual journal meeting, short form में हम AGM भी बोलते हैं. Annual journal meeting करना इसलिए जरूरी है, क्योंकि company का जो honor होता है, वो shareholder होता है, और बाकी जितने भी company में काम कर रहे होते हैं, वो एक servant होते हैं एक तरीके से company में, तो honor को उसके काम की सारी जानकारी देने के लिए, हमें उस meeting में सभी honor को बुलाना चाहिए, तो honor company का कौन होगा shareholder, तो आप जो यहाँ पे देख रहे हैं न, ये सारे लोग जो बैठे हुए हैं, ये सभी को एक नाम मैं दे देता हूँ, share, सर ये किसलिए आए हैं, ये सारे के सारे top पे जरूर बैठे हैं, लेकिन ये company के मालिक नहीं है, real मालिक तो ये है, अब ये company का सब कुछ करते हूँ, इन सभी के, ये company के जो ये है, जो जितने लोग बैठे हैं, इसमें से दो तरीके के इंसान होंगे, एक होगा इसमें, board of director, इसके अंदर एक होगा हमारा, chairman, सर एक होगा, chartered accountant, एक होगा company secretary, इन लोगों का मुख्यता रहना बहुत जरूरी है, इन लोगों का रहना बहुत important है, अब इन सभी के पास, एक सबसे पहले, एक किताब होगी, that is, जिसको हम balance sheet बोलेंगे, और ये balance sheet, इन सभी लोगों के हाथ में बाट दिया जाएगा, और बोला जाएगा इन सभी के द्वारा, इसमें से जो बोलेगा वो chairman बोलेगा, board of director भी चुप चाप बैठा रहेगा, और CA और CS भी बैठा रहेगा, दोनों सब तीनों बैठे, chairman यहाँ पे उठके आएगा, और सब को बताने लगेगा, कि हमारी company का पिछले साल में क्या performance रहा है, पिछले साल का मतलब यह 30 September को meeting हुई होगी, और profit जो generate हुआ होगा, और balance sheet जो बना होगा, वो पिछले साल का ही बना होगा, अभी सिखाया था, तो meeting में हम discuss क्या करेंगे, कि हमारा profit कितना रहा, हमने फैसला किया है कि company के नए product launch कर रहे है, हमने फैसला किया है कि company के नाम को थोड़ा बदल दिया जाए, हमने decide किया है कि हम एक काम कर रहे हैं, कुछ नए share issue कर रहे हैं, हम debenture issue कर रहे हैं, तो जो भी फैसला लेंगे, तो बिना मालिक के पूछे हुए कोई फैसला नहीं लिया जाता तो साल के एंड में बुलाओगे तो जर्नल मीटिंग में फैसला लिया जा रहा है और साल के बीच में बुलाओगे अन्वल जर्नल मीटिंग में अब इनसे जब हम पूछेंगे तो अब इसका मतलब इनको जवाब भी देना है अब इनके जवाब में अगर मैं पूछ हूँ तो जवाब mix हो जाएगा कौन yes कह रहा है कौन no तो इनके जवाब दो तरीके से हम मांगते हैं या तो बोलते हैं भाया या तो show of hand के थुरू आप म आपने hand raise कर दे मैंने कहा कि मैं इस बार company को 20 लाक रुपे dividend देने जा रहा हूं और सभी में बाट दिया जाएंगे कितने लोग सहमत है हाथ उपर करिए तो इसमें से सभी लोग हाथ जितने उपर करेंगे 51% जितनी भी यहाँ पे लोग है उसका 51% अगर agree हो जाता है तो 20 ल का dividend नहीं देना चाहिए तो इसका मतलब नहीं दिया जाएगा इसको बोला जाता है resolution pass करना जो की होता है हमारा ordinary resolution company के अंदर दो resolution pass किये जाते हैं एक किया जाता है statuary resolution pass और एक किया जाता है ordinary resolution pass statuary resolution pass करने के लिए 75% लोगों की मत सहमती होना जरूरी है ordinary resolution के लिए हमारा 51% का लोगों का voting होना जरूरी है तो जो company में मुख्यता वर्क होगा में काम होगा company का नाम बदलना बहुत बड़ी बात है company का प्लेस बदलना बड़ी बात है तो ऐसी चीजों के लिए हमें special resolution का सहारा लिना पड़ता है और ऐसा काम जो की हर बार होना तय है जैसे balance sheet बाटना dividend बाटना यह ordinary बात है तो इसके लिए क्या होगा ordinary resolution आपके एक्जाम जो लौका पेपर हैं उसके अंदर होट कोस्टन फेवरेट कोस्टन रहता है क्या होता है या फिर आपका जब हम law को भी पढ़ेंगे तब देखेंगे तो अब इसके अंदर बात करते हैं इनसे हम पूछेंगे तो दो option है एक तो यह क्य by poll कर सकते है पोल का मतलब कैं और इनके पास हर वेक्ति के पास two share है तो इसको दो वोट करने का धिकार है और soul of hand में भईय सब बराबर एक समाने इसके पास 50,000 share है और इसके पास एक share है तो पचास अजार share की भी उतनी उकाद है जितनी एक share वाले की और voting by poll में 50,000 वालों की value जादा होगा तो यह voting by poll होगा या so of hand होगा meeting start होते time पर बोल दिया जाता है पहला जो meeting होगा वो voting by so of hand ही होगा जब so of hand में agree हो जाते हैं और यहाँ पर सभी कुछ disagree हो जाएं और chairman से बोल दे सिकायत कर दे के sir यह voting by आपने so of hand कराया मेरे पास 50,000 शेयर था इसके पास 200 शेयर रहा हो यह मेरी बराबरी का राइट ले रहा है तो यह गलत है तो चेर्मन बोलता है हम मानते हैं आपकी बात अगर 10% शेयर होल्डर 10% वोटिंग राइट वाला परसन यह चीजी कंप्लेन कर दे इस चेर्मन को तो चेर्मन अपना डिसीजन बदल देता है और बोलता है चलो अब करेंगे हम voting by poll और उस voting by poll को करने के बाद फिर फैसला लिया जाता है यह तो है मीटिंग की बाद तो मीटिंग में हमारा में मुद्ध क्या है ऐudth दिविडंड की बाद में मुद्ध दिविडंड बोले तो इस डाहेक्टर ने बोला कर भईया हम आपको 2 लाख ुपय का डिविडंड देना चाहँ रहे हैं इस बोलता है कर हम सोच रहे हैं मेरे फैसला है मैं आपसे सुझाव ले रहा हैं 20 लाग का dividend दे दिया जाए तो ऐसे dividend को कहा जाता है आपका proposed dividend या फिर बोला जाता है recommended dividend proposed dividend या फिर recommended अब बताईए ये तो इसने बोला इसकी बातों ये सिर्फ परपोजल रख सकता है लेकिन वो finally approved किसे करना है जो shareholder है finally approved कौन करेंगे ये बैठे वे लोग अगर इन सभी बैठे वे लोग ने बोल दिया हाँ तब तो dividend देगा अगर बोल दिया नहीं तो dividend तो आप सोचिए एक बात balance sheet बन चुका है और इस director ने क्या करा balance sheet में पहले ही सोच लिया कि मैं 5 लाग का dividend दूँगा और 5 लाग का provision बना के बैठा है लेकिन meeting में balance sheet बन चुका है एकदम print हो चुका है signature हो चुके है CA के signature होगे CS के signature होगे सब के signature होगे balance sheet बट चुका है और इसने dividend इसके अंदर लिख दिया है अब shareholder यहाँ पे बोल दे कि भईया dividend नहीं देना तब तो भईया ये balance sheet जो है ये क्या हो गया गलत हो गया सब के signature खराब इतने सारे paper खराब accountant की मेहनत खराब सब खराब हो गया इसलिए क्या हमें dividend अपने balance sheet के अंदर पहले से लिख लेना चाहिए इसे बाद में लिखना चाहिए बाद में लेकिन सब बाद में लिखो के तब भी खराब पास हो गया तब भी लिखना पड़ेगा तो law ये कहता है कि भाईया हम ऐसा करेंगे एस फॉर में amendment आया एस फॉर हमारा balance आपका event occurring after the date of balance sheet यानि balance sheet बनने के बाद जो घटनाएं होती है उस घटना को किस तरीके से treatment किया जाएगा वो अब एस फॉर में हमें सिखाए जाता है तो एस फॉर में ये balance sheet बनने के बाद की घटना है तो ये चला गया एस फॉर के अंदर उसमें बोला गया कि भाईया current year का dividend जो भी होगा वो हमेशा हमेशा आपका balance sheet में आएगा ही नहीं और अगर previous year का dividend है तो वो balance sheet में आ सकता है क्योंकि minus कर सकते हैं वो तो approved भी हो चुका है दूसरा अगर हमने balance sheet बनाने से पहले एक meeting कर लिया या हमें पता है कि मान लेते हैं कि हम company बनाने के लिए 7 member की जुरत होती है आपरृवड हो जाता है शेयरहों बोलता है dividend दे दिया जाए तो उसको बोला जाता है हमारा final dividend या फिर उसको बोला जाएगा final dividend या फिर उसको बोला जाएगा dividend paid अब मुझे एक छोटा सा मेरा सवाल का जवाब देना यहां तक कि इसके अंदर value किसकी है final dividend है आपके पास और दो ये नाम है अलग अलग तो किसकी value है यानि इसकी तो कोई value ही नहीं है ये काम हो भी सकता या नहीं भी हो सकता तो बोला गया purpose dividend या recommendation dividend की कोई value ही नहीं बची तो cash flow में क्या करेंगे इसका तो बोला गया cash flow से इसको बाहर कर दो cash flow में इसकी कोई value नहीं है तो क्या कर दो cash flow को बाहर कर दो final dividend payment हो रहा है that's why ये financing activity में जाना चाहिए sir लेकिन एक और dividend आता है कई बार क्या होता है ये तो balance sheet बनने के बाद की कहानी थी कई बार balance sheet बना ही नहीं और हमने सब को बुला लिया balance sheet बना नहीं और हमने सभी को बुला लिया भाई आजाओ आजाओ खुशी की बात है आजाओ और मैंने सब को बुलाया और एक good news देने के लिए इनको बुलाया है good news ये है के पूरे जो है UP का ये construction company और good news ये है के पूरे UP का metro इसी को बनाना है government का पूरा UP का metro बनाने का tender इसी को मिला है तो अब देखो कितना बड़ा project मिल गया तो company को जब कोई बहुत बड़ा project मिलता है तो अंदाजा पहले ही हो जाता है भाईया के हमारा क्या होगा ये इतना profit इतना लगाएंगे इतना कमाएंगे सब पहले पता चल जाता है तो पैसा इतना सारा हो सकता है तो वो क्या करते है खुशी की बात यही है good news यही है इन सभी को बताएंगे ये सारी बाते सब को पताएंगे सब को क्या है एक बार माइक में बोलेंगे सब को पता चल जाएगा ठीक है सभी को पता चलिया ये बात के भाईया good news है बोला अभी balance sheet बनाया नहीं है लेकिन हमें पता है कि इस साल हमारा बहुत profit बढ़के आएगा चलो इसलिए हम क्या कर रहे हैं आपको दे रहे हैं dividend दे रहे हैं shareholder आपको दिया जा रहा है क्या dividend जब shareholder को dividend दिया जाएगा तो उसे बोला जाएगा interim dividend इस dividend को क्या बोलेंगे sir interim dividend बोला जाएगा sir interim dividend क्या होता है interim dividend वो dividend होता है जो balance sheet बनने से पहले जो कि साल के बीच में दे दिया जाता है तो sir ये interim dividend तो हमारा हमेशा paid वाला ही होता है तो क्या interim dividend हमारा cash flow statement में आना चाहिए बिलकुल आना चाहिए क्योंकि पहले ही paid हो गया balance sheet में तो आएगा ही आएगा ही तो interim dividend हमेशा entry किया जाएगा proposed dividend का कोई value नहीं है और recommendation dividend का भी value नहीं है और final dividend ये dividend paid operating activity में treatment होगा लेकिन sir अगर proposed dividend आपको 2 साल का दे दिया जाए मान लो आपको proposed dividend 2 साल का दे दिया जाए 2010 का दे दिया जाए 2011 का दे दिया जाए ये 5 लाक और ये 6 लाक तो generally हम एक assumption यहाँ पे choose करते हैं कि 2011 में जो propose हुआ होगा वो तो balance sheet बनने के बाद हुआ होगा लेकिन 2011 के अंदर आप payment करोगे पिछले वाले का तो इसलिए हम क्या करते हैं previous year वाले को consider करके हम treatment में ले लेते हैं cash flow statement में current year वाले को ignore कर देते हैं और footnote में डान देते हैं it is a contingent liability क्योंकि इसका फैसला भी नहीं आए तो जब दो साल का purpose dividend देया जाए तो आपको पुराने वाला dividend activate हो जाता है simple सी बात है तो अगर मैं यहां पे आपको बताऊं सर dividend की बात तो या तो आपका हो सकता है यहां पे purpose dividend या तो क्या हो सकता है purpose dividend सर आप बताईए purpose dividend balance sheet के अंदर होगा क्या जवाब नहीं हो सकता final dividend होता है होता है profit and loss में से minus होता है या हो सकता है final dividend या हो सकता है आपका interim dividend या हो सकता है interim dividend तो सर अगर purpose dividend हुआ तो यहां पे दो केसिस आएंगे सर purpose dividend आए तो दो केसिस आएंगे purpose dividend always given होगा आपको adjustment में given in adjustment सर अगर adjustment में given होगा तो दो बाते आपको एक current year का given होगा एक आपको previous year का given होगा सर अगर हम बात करें current year का और हम बात करें previous year का तो current year का no treatment it is it is contingent liability यह क्या है सर यह contingent liability है सर सर अगर आपको गीवन हो प्रीवियस येर का क्या अगर गीवन हो प्रीवियस येर का तो दो बाते एड हो जाएगा इन नेट प्रॉफिट ओपरेटिंग एक्टिविटी और लेस हो जाएगा प्राम फाइनसिंग एक्टिविटी सर और लेस हो जाएगा प्राम फाइनसिंग एक्टिविटी चलिए सर और अगर फाइनल डिविडेंट हुआ फाइनल डिविडेंट हुआ फाइनल डिविडेंट हुआ तो दो बाते हैं सर हर जगा दो बाते क्यों ये भी अड़्जेस्मेंट में ही होगा फाइनल डिविडेंट जो बोल दिया था दे दो टेर होल्डर ने अप्रूबल दे दिया अगर फाइनल डिविडेंट हुआ तो दो बाते हैं देखो लेकिन यहां करेंट ये और प्रिविएस ये की बात तो है नहीं तो यही अमाउंट जो अमाउंट दे रखा है एड हो जाएगा उपरेटिंग प्रॉफिट में और फाइनिसिंग एक्टिविटी में सर इंट्रिम डिविडेंट हुआ तो इंट्रिम डिविडेंट भी तो एक्ट्वाली है सेम बात अट्रिम अट्रिम डिविडेंट की हम बात करें तो फाइनल डिविडेंट सर और इंट्रिम डिविडेंट का मतलब डिविडेंट दे दिया गया है ओपरेटिंग एक्टिविटी में डिविडेंट करो कोई जंजट नहीं है परफोस डिविडेंट में जंजट है कि प्रिविएस येर और करंट येर का चेक करना होगा current year वाले का कोई रोल नहीं होता previous year वाले कोई add करना है और previous year वाले कोई less करना है यह जितने भी dividend की मैंने discussion किये यह सिर्फ equity dividend की बात है अभी preference dividend पे आएंगे हम यह किसकी बात है सिर्फ equity इसमें बताईए कोई doubt फिर आगे चले चलिए सरफ back अभी आगे नहीं बढ़ेंगे इसका मैंने सोचा कि यह था हमारा interest on loan that is expense यह क्या है हमारा expense अब हम बात करते हैं इसी को आगे पार्ट में ले जाए जाए सर आगे पार्ट में यानि advance outstanding outstanding interest इस adjustment को नाम देते हैं हम अगला वैसे चार का ही पार्ट है यह लेकिन अलग है कहीं ना कहीं तो हम इसे पांच नाम दे देते हैं हम change कर देंगे हर देखे नमबर क्या नहीं मैं इसको पांच उसको साथ कर देंगे जो भी है अभी देखते जाते हैं अच्छे डलवा दिया यह अगल शलीए अगल आउटस्टेंडिंग इंटरस्ट आउटस्टेंडिंग इंटरस्ट का मतलब होता है ब्याज हमने नहीं दिया यहीं होता है इसका मतलब अब मेरे एक सवाल का जवाब देना ठीक है मैंने लिखा 10 परसेंट 10 परसेंट इंटरस्ट और 10 परसेंट लोन रुपीज 10 लै आप मुझे इंटरस्ट निकाल के दिखाईए सर इसमें निकालना क्या है सिंपल सी बात है यह 10 परसेंट इसी के उपर निकाल लेंगे जो की आ गया 10,000 यह 10,000 रुपे आपके लिए इंकम है आपके लिए खर्चा है आपके लिए एसेट्स है यह आपके लिए लाइबलिटी है बताइए यह क्या है 10,000 आपका पर गेए एक्सपेंस है इंट्रस्ट निकाला एवी तो मैंने ये थोड़ी ना बोला है कि नहीं दिया है आरे उससे छोड़ो नहीं एक्जांपल चल रहा है पुछ तो ये क्या है हमारे लिए सर एक्सेंस से सर एक्षपेंस लेकिन समझना और रटना दोनों चीज़ा लागा है मैं फॉर्मेट बनाता हूं आपके नोट्स रिवीजन के लिए बना रहा हूं कुछ बच्चे अगर लास्ट ताइम पर याद भी न रहे तो पढ़ लेंगे कि यह इधर जाएगा इधर जाएगा बात खतम पेपर में करके आएगे नंबर आ जाएगा लेकिन पहले समझ लोगे न तो फिर आपको वह फॉर्मेट देखने के बाद ही सीधा याद आ जाएग आगे कहानी मैंने लिखा अरे इस लाइन को क्या हो गया एक आगे कहानी लिखा बैलेंशीट बनाएं आपके सामने आप कि देखते हैं आप कितना दिमाग लगाते हो यह दो हजार दस दो हजार बाइस और दो हजार तेईस दो हजार बाइस और दो हजार तेईस यहाँ पे करेंट लाइबिलिटी था और यहाँ पे आउटसेंडिंग इंटरस लिखा मैंने यहाँ आउटसेंडिंग इंटरस लिखा इसका क्या मतलब है इसका क्या मतलब है Outstanding Interest लिखा 1000 रुपे इसका मतलब 2022 में हमारा कोई Outstanding बट 2023 में 1000 का Outstanding हो गया कोई स्टूडेंट मुझे बताएगा यह 1000 है उधर 10,000 चलो आपको confusion खतम 2000 कर दिया एक 0 ले रहे थे ना कि भीया कम लगा दिया हो क्या पता तो उससे मैंने 2000 कर दिया तो मेरा 2000 का Outstanding मतलब पहले नहीं था अब है मैं एक छोटा सा सवाल जानना चाहता हूं हमने interest payment कितना किया है यह तो interest निकाला expense, expense यह होता है मैंने मकान में रहा, मैं एक किराया मेरे को देना है, तब भी मेरे लिए expense माना जाता है और दे दिया तब भी expense माना जाता है अगर देना है तो एक तो P&L के debit में Outstanding के नाम से entry करते हैं फाइनल अकाउंट में और एक लाइब लीटे में भी चला जाता है तो आप मुझे यहां पर बताईए कि भीया मैंने interest कितना payment किया है तस हजार या आठ हजार जितने बच्चे लाइब में वो भी बताएं तो सर इसका सही जवाब है हमने payment किया कितना आठ हजार रुपे हमने payment कितना किया है आठ हजार रुपे पेड किया है तो जो चीजे आपने अभी सूज भूज अपनी समझदारी से बताया यही एक्जाम में भी गीवन होता है तो इसका मतलब सर पेड मिंट आपने आठ हजार किया है अब interest मेरा निकला कितना था दस हजार आपका जो profit and loss में जो interest होता है वो किस activity से related होता है profit and loss वाला interest जो होता है वो किस activity में चला जाता है operating activity में add हो जाता है और जितना part payment करते हैं न वो part less होता है कहां जाके financing activity में यानि यहां पे interest calculate तो दस हजार होगा operating में add भी दस हजार होगा but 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 financing activity में कितना minus होगा आठ हजार पे minus होगा समझ में आ रही है बात सर अब ये current liability है तो आपने ये भी बताया था कि current liability और current assets working capital का part होता है तो क्या वहां पे भी treatment होगा वहां इस current liability का कोई treatment नहीं होगा समझ आई बात आपको तो यानि again current liability does not include bank overdraft cash credit and any outstanding interest और unclaimed dividend नहीं include किया जाता हो आपे लेकिन include हो भी जाता है कही बार यहां तक समझ में आ रहा है क्यों नहीं कर रहे है अगर मैं इसको लिखता suppose करो 4000 और इसको लिखता है मैं 6000 ठीक है अगर पुराना कितना था हमारा 4 और फिर कितना हो गया 6 तो clearly 2000 रुपे हमने payment नहीं किया इस 10 से कहां नहीं वही है मीचे लिखता कि current year का current year का interest outstanding सिर्फ 1000 रह गया है समझो बात को यानि सर 10 था और यहां पर outstanding interest कितना दिख रहा है 2000 कुछ और भी हो सकता है मैंने वोला current year का 1000 रह गया तो इसका मतलब 1000 रुपे जो होगा वो कोई और होगा किसी और पार्ट पे होगा जरूरी नहीं है कि सिर्फ इसी कही है किसी और पार्ट का हो सकता है तो ऐसे सिच्वेशन में हम 1000 रुपे को तो एक तो 1000 माइनस करके 9000 चला जाएगा फाइनेंसिंग में माइनस और यहां पर तो 10,000 रुपरेटिंग में एड होना ही है और 1000 रुपे का जो difference आ रहा है आउट्सेंडिंग इंट्रस हुआ तो सर यह कहां कहां देखने को मिलेगा एक तो एड हो जाएगा तो एड हो जाएगा पुल अमाउंट इंट्रस्ट एड़ इन ओपरेटिंग एक्टिविटी ओपरेटिंग एक्टिविटी में कहां पर भाईया इन नेट प्रॉफिट सेकेंड बात लेस हो जाएगा प्रोम कहां से फाइनसिंग एक्टिविटीज लेस हो जाएगा प्रोम फाइनसिंग एक्टिविटीज से कितने अमाउंट अमाउंट आफ्टर डिड़क्टिंग आउटस्टेंडिंग आउटस्टेंडिंग क्या ये लाइन समझ में आ रही है आपको ठीक है नोट आउटस्टेंडिंग एंट्रस्ट गीवन इन गीवन इन कहा गीवन होगा चर्ण लिएबिलिटी ठीको आूटस्टेंग इन्टच्ट क़झ इन करन लिएबिलिटी बिली नट आटस्टेंग अंटस्टेंग एंट इन अटेंग्ड़ लिए इन not treatable will not so in cash flow statement yeah figure that is not part of working capital I am so I am so I am sorry this may be a yes I am I am I am I am I am समझ में आ रहा है जो मैंने लिखा है क्योंकि इसके अंदर मैंने जो समझाया पी इंडर बना के वही बाते मैंने यहां पर लिखे दिया है ठीक है न कि अगर आपको इंट्रस्ट दे रखा हो कैलकुलेट और आउट्सेंडिंग वाला कॉंसेप्ट उसके अंदर अगर आ जाता है तो इंट्रस्ट तो पूरा अमाउंट हमारा ओपरेटिंग में आड हो जाएगा बट फाइनसिंग में जब लेस करेंगे तो डिड़क्ट करके करेंगे आउट्सेंडिंग अमाउंट और जो लाइबलिटी में गीवन होगा उसको हम कहीं ट्रीटमेंट में नहीं लेगे चलिए सर अगला हमने करा था सर डिविडेंट और डिविडेंट के अंदर एक हमने कहानी भी देखा था एक शब्द आता है अनक्लेम्ड डिविडेंट अनक्लेम्ड डिविडेंट का मतलब ह मोते हैं कि कोई व्यक्ति अपना डिविडेंट लेने ही न आए है कि तरख सारे Amos लिए और वह पर्मानेथी माल मनले रेने के बाद वैसे अब ऐसा होता नहींगे कि अपना डिविडेंट न तो चेक ले तो चेक ले तो तेरे डिविडेंट का पैसा पहले ऐसे हुआ करता था तो पहले इस तरीके से डिविडेंट बाता आता था लेकिन अब जब shares खरीदते हैं तो उस fine पे हमें पहले ही account number बगएरा दे लिया जाता है और जितना share होता है, automatic उसके account में हम भीज देते हैं तो हई वेक्ति तो unclaim होगा नहीं, अब इस एक condition के अंदर unclaim हो सकता है मान लेते हैं Mr. X जो है उसने हमारी company के shares खरीदे shares खरीदने के बाद उसका death हो जाता है, लेकिन उसके परिवारबारों को पता ही नहीं कि इसने कहीं shares में भी पैसा ले रख तो परिवार वाले shares को भी claim नहीं करेंगे हुआ यूँ death होने के बाद परिवारबालों ने उसका account चेक किया तो account में पैसे थे, account से पैसे वैसे निकाली account को क्या करवा दिया बंद है, जब account को बंद करवा दिया तो जब company उस account में पैसे भो written back आ जाएगा, कि वो account तो है इन ही नहीं, तो वो dividend जो company देना चाहा रही है वो claim या नहीं हुआ, not claim फिर company उस पते पे भी अपने अधिकारी को भेजेगी कि भाई आप पता करके आओ कि कोई है नहीं है उनका shares है वैसे generally करती नहीं है company मान लेते हैं कि law के हिसाब से भीजना चाहिए भीजा जाएगा और पता किया जाएगा फिर भी नहीं मिल पाएगा तो ऐसे dividend को बोलेंगे unclaimed dividend और unclaimed dividend वो होता है जो क्योंकि उस जो जिसकी death हो गई उसको तो dividend नहीं मिला तो हम बोल देंगे ये dividend unclaimed है लेकिन मान लोग कभी ना कभी उसके घर वालों को सफाई करते हुए shares के document मिल गए हो सकता है ना अब shares के document मिल गए तो दोड़ा दोड़ा जाएगा company के पास भाई हमारे family member ने हमारे husband ने हमारे बेटे ने भाई shares करी देते एक करोड रुपे के अब इसके ऊपर dividend भी होगा और इसका हमें बेचना भी है आ जाएंगे वापस तो वह डिविडेंट बाद में जाके claim हो सकता है पूरा का पूरा लेकिन company claim dividend को साथ साल का वक्त देती है कि भाईया इंतजार करती है अगर कोई वैक्ति डिविडेंट नहीं ले रहा या हम उसे नहीं दे पारे तो company अपने पास साथ सालों तक होल्ड करके रखती है साथ साल तक भी नहीं मांगने आएगा तो वह समझ जाती है कि अब यह मांगने नहीं आएगा और वह डिविडेंट का पैसा वह इन्वेस्टर इन्वेस्टर जो प्रोटेक्शन प्लान होता या फिर इन्वेस्टर को जो एजुकेट से भी के पास से इन्वेस्टर को एडूकेट करती है समझाती है उस वयलफेटर फंड के अंदर डाव देती है जाकर वह 5 साल के पैसे को साल के बद लिए ना देने बोलते हैं रूल है यह कंपनी लौका तो हम उसी को फॉलो करेंगे भाई तो ऐसे सिच्विशन में वहां चला जाता है तो हमें इतना लंबा नहीं जाना हमें बस एक कंसेप्ट समझा कि what is the unclaimed dividend और यह unclaimed dividend का क्या रहता है सर unclaimed dividend और outstanding interest का बिलकुल कहानी सेम है जिस तरीके से हमने dividend बनाया होगा dividend जब paid करने का सोचा होगा तो P&L में पूरा डाल दिया होगा और जब payment करने के लिए गए तो जो लोग नहीं मांगने के लिए आए उसका पैसा कट करके payment हुआ होगा तो P&L में तो ज़्यादा गया हुआ है हमारा dividend लेकिन payment कम हुआ है तो again हम जब add करेंगे operating activity में तो full amount add कर देंगे लेकिन जब हम payment करने जाएंगे तो financing में after deducting unclaimed dividend को add करेंगे और जो current liability में आपका dividend दे रखा होगा उस dividend का कोई treatment नहीं होने वाला उस dividend का को कोई treatment नहीं होगा तो सर डिविधेंड का एक और पार अनक्लेम डिविदेंग के अंक डिविडेंड को एं अनक्लेमटi चे यह नंबर चेंज करह दो कहां खें भाई साब नमबर चे कर रहे हैं सर यह हो गया साथ साथ पॉइंट अगेन अन्कलीम डिविडेंट अगेन अन्कलीम अपूइंट इसकि तो. for example final dividend or प्रोसी देप्से पी जे जे एक ना dividend बताते बताते एक declare dividend भी आता है तो एक होता है purpose कि अमने बताया और अगर आप agree कर देते हो ना हां sir हां dividend दे दिया जाए तो उसे final भी बोल देते हैं और उसको declare dividend भी बोलते हैं तो कई बार exam में देखने को आएगा आपको declare dividend तो वो ध्यान दखना है less हो जायेगा हूं, from financing activity, after deducting unclaimed dividend, after deducting unclaimed dividend, note in case in this situation, in this situation unclaimed dividend, dividend. dividend. current likelihood, but no treatment in cash flow. statement, koi treatment, naihinpa. चलिए, sir, ये थी बात हमारी unclaimed dividend का. अब बात करेंगे हम debtor का. और प्रोविजन फोर प्रोविजन फोर प्रोविजन फोर और रुपीस एक लाग रुपेगा, आपने गुट सोल्ड किया रैपीस एक लाग रुपेगा करेडिट पर, तgew NERUM है वह टेटर है, राम क्या है यह मारा टेटर है अब ऐसे सिचुविशन में हम एक डेटर को सोल्ड नहीं करते हैं काफी सारे लोगों को सोल्ड करते हैं तो अगर मुझे लगता है कि मुझे राम पैसे ना दे शायर तो हम एक अंदाजे से एक साटेन परसंटेज का एक हम क्या करते हैं एक हम conservative loss मान लेते हैं कि भाईया हो सकता है इसमें से 5% हमारा पैसा ना मिले देट इस 5,000 रुप है और हम अपना डेटर अब कंसिडर करेंगे 5,000 ये हमारा observation है हमारा assumption है कभी भी हम राम को ये नहीं बताएंगे कि भाईया मुझे लगता है कि तू पैसे नहीं देगा तो हम त situation में तो वह पिच्चानवे ही देगा तो ये हमारा assumption है लेकिन finally end of the year डोनों condition हो सकती है राम ने ऐसा कर दिया कि उसने पूरे पैसे नहीं दिये और ये भी हो सकता है कि राम ने सारे पैसे दे दिये अगर राम हमें सारे पैसे दे देते हैं तो word लिखा जाता है all debtor are good good का मतल किसी debtor ने कोई पैसे देने में default नहीं किया और अगर राम ने पैसे नहीं दिया तो simple सी बात है कि भी अब कोई word ने लिखा जाएगा simple provision for doubtful debt यानि अगर आपको कभी भी आपको debtor given हो और debtor के साथ साथ आपको PFD provision for debtor given हो और debtor के आगे लिख दे all debtor good तो इसका कोई value ही नह रह जाता समझे बात आप इसका कोई value नहीं रह जाता तो यानि अब provision for doubtful debts दो तरीके के हो सकते हैं may be possible है के provision for doubtful debts बनाया लेकिन debtor good निकल गए और एक provision for doubtful debt बनाया लेकिन सारी debtor good नहीं निकले तो उस situation में हमने सही करा provision for doubtful debts बना लिया तो अगर ये हलाकि provision for doubtful debts हमारा current liability का पार्ट होता है लेकिन इसको हम treatment करते टाइम पे अगर if all debtors are good अगर सारा debtor good होता है तो सारा debtor good हुआ तो अप प्रोविजन फो doubtful में दो बाते हो सकती है दो साल का आपको मिलने वाला है सर दो बाते क्या होगी या तो ये increase हो रहा होगा या फिर decrease हो रहा होगा सर अगर increase होगा इंक्रीज होगा तो ये add हो जाएगा in net profit में और जब भी मैं net profit बोलू तो मैं operating activity की बात कर रहा हूँ हम यहां से treatment इसको लेके चलेंगे और अगर decrease होगा तो less हो जाएगा कहां in net profit में नेट प्रॉफित में अपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर लेकिन सर वेन ओल डेटर और नॉट गुड जब सारे डेटर गुड नहीं हैं तो इसको treat करना है as current liability सर current liability as a treat करोगे तो कहानी हुए है बिजनस के लिए good है तो minus कर देंगे और bad है तो less कर देंगे यारी increase हो रहा है liability तो add हो जाएगा और decrease हो रहा है तो minus हो जाएगा और आपने अगर इसे current liability मान लिया तो आप अच्छे से जानते हो working capital के अंदर इसका treatment होगा तो दोनों का treatment फरक है समझ में आ रहा है एक तो हमने इस वाले treatment अगर good हुआ तो working capital से पहले ही कर देंगे और इसमें यहाँ पर कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा increase इंक्रीज या तो यह इंक्रीज होगा या फिर यह होगा इंक्रीज होगा तो एड हो जाएगा इन वर्किंग कैपिटल और लेस हो जाएगा एज वर्किंग कैपिटल लिखते हैं इनने एज लिखते हैं बताईए कोई दिक्कत कोई दिक्कत है तो बताईए मुझे बताईए कोई दिक्कत है इसमें फिर आगे चलें इसके अंदर अगला हैडिंग करेंगे हम सिक्यूरिटी प्रीमियम करते जाते हैं देखो अगर पहले से सोच लेंगे कितने अर्जिस्मेंट है अगरे वज वड़िए कितने अक्कोई से सक अगरे एक वारे जगे हम दिक्षे वारे हम दिक्कत है प्रीमियमियम करते हैं अगरे है झाली बताईए कोई दिक्कत है लेए हम दिक्ट։ झाल झाल प्रोविजन था लेकिन अब इस कहानी में आएगा हमारा बेड़ेट कि अगर बेड़ेट हो गया तो क्या करेंगे अगर हमारा ओल डेटर गुड है नहीं नहीं एक थोड़ा सा मैं चेंजिस कर रहा हूं यह वाला जो होगा ना एज़ा आप ट्रीट करोगे इसे उपरेटिंग एक्टिविटी में वेन आल डेटर आर नॉट गुड इसको नॉट गुड कर रहे हैं यह नॉट गुड होगा नॉट गुड और यह वाला हिस्सा होगा ना सर अरगो थोड़ा वो उल्टा हो गया था अरे बागी ट्रीटमेंट में कोई दिक्कत नहीं है सर साथ के साथ आपको बेड़ेट्स देखने को मिल जाए क्या मिल जाए आपको बेड़ेट्स मैं इसी को बढ़ा देता हूँ एक और अज्जस्मेंट बनाते हैं यह अज्जस्मेंट नमबर साथ आठ है एक और बनाते हैं हुआ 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 है तो प्रोविजन पूर प्रोड़ेट्स and bed debt given Sir, अब दोनों चीज़े given है आपको provision for bed debt be given है और bed debt be given है अब क्या करा जाए ऐसे situation में तीन बाते अब अगर bad debt देगा तो क्या all debtor good रहेगा अगर आपको provision for doubtful debts भी दे रहा है और बता भी रहा है कि भाईया इतने तो do भी गए तो क्या all debtor good है नहीं है simple सी बात है all debtor good तो रहेगा इनी तो यहाँ पे जब all debtor good नहीं हो तो मैंने क्या बता है जब all debtor good नहीं है तो इसको आप as an operating activity में add less कर देंगे तो प्रोविजन का treatment for bed debt will be या प्रोविजन प्रोविजन प्रोवेड़ेट का क्या होगा sir provision for bed debt का होगा आइड होगा आइड होगा इंक्रीज डिक्रीज डिक्रीज अब जो भी adjustment मैं करूँगा न यह आपके बारवी class में नहीं था इंक्रीज एड इन नेट प्रोविट डिक्रीज लेस इन नेट प्रोविट इसको तो आप ऐसे ही treatment कर दें इसको न हम दो तीन तरीके से कर सकते हैं लेकिन मैं आसान वाला बता रहा हूँ ताकि आपका question में दिक्कत न और betdates को क्या करना है betdates को क्या करें आप less कर दें from debtor less कर दें simple सी बात है from debtor यानि आपका एक साल का debtor 50 है दूसरे का आपको दिखा रहा है 60 है और betdates भी बोला है तो 10,000 की इंक्रिमेंट तो लगा है और betdates मानलो 2000 है तो हम 10,000 ना इंक्रिमेंट लेके सिर्फ 8,000 रुपए इंक्रिमेंट लेके करें समझ में आई बात आपको यानि मैं बड़ी simple सी बात कर रहा हूं मेरा यह बन गया एक balance sheet और यहां debtor लिखा हुआ है एक लाक और यह 50 तो बढ़ी गया debtor कोई बात नहीं है मैंने करा यहां पे ना betdates भी है भाईसा betdates हमना लिख 20,000 रुपए तो हाला कि मैं normally अगर debtor ऐसे दे तो बढ़ रहा है business के लिए good है तो 50,000 हम minus करने वाले थे लेकिन चुकि betdates भी दे दिया उसने 20,000 रुपए तो अब हम क्या करेंगे 50 में से 20 को पहले minus कर देंगे और 30,000 रुपए का treatment को ले के आएंगे कहां पे सरहं operating activity के अंगे ठीक है ना और bad debt क्योंकि non cash item होता है bad debt क्या होता है हमारा noon cash इसलिए उसको net करके दिखाते है इसके दो तिन adjustment है यह भी हो सकता है कि net profit में add करूँ और इसको हम ऐसे ही रहने दे लेकिन अब simple सी चीज़े आपको यही follow करना है कोई दिक्खत वाली बात नहीं है clear इंक्रीज डिक्रीज दो साल का डेटा है और उससे आपको देख के पता करना होगा कि वो बढ़ रहा है या फिर घट रहा है चलिए यह adjustment नंबर कौन सा हो गया नौ दस security premium security premium security premium क्या होता है security premium जब कभी भी हम shares या debenture उसके face value से महंगा करके बेचते हैं तो उसको security premium बोला जाता है यानि 10 रुपे वाले share को अगर हम 11 रुपे में बेच रहे हैं तो एक रुपे security premium तो अब security premium का भी cash flow के अंदर treatment होगा और सर security premium जो है न यह आपको कहा शो होता है पता है reserve and surplus के अंदर head में शो किया जाता है बट खैर उसको हटाईए बात करते हैं security premium given हो सकता है in case दो जगह पर in case given on issue तर issue का मतलब issue का मतलब जब हमने आपसे पैसे लिये 10 रुपे तो एक रुपे एक्स्ट्रा लिया आपसे हमने तो इसे बोला जाता है issue security premium आपका issue पर given हो सकता है number 2 in case given on redemption sir redemption का मतलब जब security premium आपने redeem किया redeem का मतलब होता है कि security premium जब आपने debenture को बोला भाया तो अपने debenture हमें वापस कर दे तेरे पैसे देंगे 100 रुपे तेरे से लिये था अब 110 लौट आएंगे तो यह redemption के हो गया ठीक है बाकि redemption आफ debenture वाले चैप्टर में हम detail में पढ़ेंगे इसको ठीक है ना सर हम debenture और share security premium किसकी बात कर रहे हो सर यह तो shares पर होता है debenture का तो हम यह debenture वाला सीख रहे है या shares वाला सीख रहे है तो sir on shares पर हो या फिर debenture पर हो सर एक बच्चा बोलेगा sir क्या preference share और equity share अब बताओ तो किसी भी share share जब लिखा जाता है ना तो मतलब equity और preference दोनों और debenture कोई भी हो सकता आपका ठीक है किसी पर भी हो तो अगर आपका issue पर होगा तो ऐसे situation में it will be add in financing activity financing activity तो sir ऐसे situation में financing activity के अंदर क्या होगा add हो जाए क्यूंकि भाई 10 वाला share है और 12 में दिया तो 2 रुपए inflow हो गया ना आपका और security premium always related to the financing activity तो इसलिए वहाँ पर यह क्या हो जाता है अगर redemption हुआ तो हम यहाँ पर ना एक assumption लेते हैं अजियूम डेट security premium security premium हम assume करते है security premium का payment जो किया होगा हमने profit में से किया होगा अब देखो security premium की दो जगह से payment हो सकते है या तो security premium से ही payment हो जाए तब उसका treatment अलग हो जाता है तो मैं ज्यादा complicated में नहीं ले जाँ हूँ अभी मैं assumption ले रहा हूँ कि कहां से payment किया premium को अपने profit में से निकाल के पे किया है अगर ऐसा assumption हुआ आपने profit से paid किया तो भाईया आपने profit को क्या कर दिया होगा minus जबकि आपका यह operating का तो पार्ट ही नहीं है समझ रहे हो ना यह पार्ट किसका है financing का तो आपने operating में file तुम्हें यहां कर दिया profit में से तो यह add हो जाएगा add in net profit net profit in operating activity operating activity और less हो जाएगा from financing activity from financing activity समझ में आई बात आपको सर अगर आप बात कर रहे हैं security premium का तो हो सकता है maybe possible security premium आपका issue पे हो तो भाया simple financing activity में add हो जाएगा लेकिन अगर security premium redemption पे हुआ तो एक add कर देते हैं operating activity यानि net profit में और एक minus कर देते हैं financing activity में लेकिन ये assumption follow होता है इसके पीछे कि बाते जो है वो यह है कि हमने profit से premium दिया होगा अगर premium को other than profit से दिया है for example security premium से दिया है तो profit से minus नहीं हो तो profit में add क्यूं करेंगे तो इस वाले दूसरे आले part को अगर मैंने यहाँ डाला ना तो सब खराब हो जागा थोड़ा बहुत concept बिगड़ जागा तो इससे यहां कि ग्यारा के जगह पर मैं खूब सारे नोट लिख चूँ तो चलिए ग्यारा if any assets ya investment purchase by issue of shares or debenture अगर आपने कोई भी assets या कोई भी investment खरीदारी कर ली और आपने उसके बदले पैसे नहीं दिया आपने बदले में shares दे दिया जिसको हम other than cash का concept कहते हैं अब यहां पर दोनों बाते हो सकती है या तो थोड़े पैसे दिये होंगे या थोड़े पैसे नहीं दिये होंगे या फिर पैसे की जगह पर bills of exchange बी आर बीपी दे दिया हम ने तो तीन चार बाते निकल के आ जाती हैं हम चलिए हम इसको तीन पार्ट में लिके चले हैं है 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 फुल एसिट पर्चेज बाई कि एशू ऑफ शेर जब सारे के सारे एसेट्स खरी दे गए हैं शेयर को इशू करके तब बताओ मैंने पांच लाख रुपे का एसेट्स खरीदा और मैंने पांच लाख रुपे का डिबेंचर या सेर दे दिया तो इस सिच्वेशन में चैस फ्लो तो इस्यू करने पे हमें पैसे मिले और नहीं मैंने एसिट खरीदने प्रते दी तो इस सीचुएशन में कैश फ्लोव टेट्मेंट में इसका नोव ट्रीट्मेंट गर not treatment in cash flow statement but it is it is used for preparing लेकिन इसका इस्तमाल करेंगे हम fix assets अकाउंट को बनाने में यानि सर समझा नहीं बात को जब यूज नहीं करेंगे तो यूज मतलब कि एक ट्रीटमेंट नहीं है तो यूज कैसे suppose करो कि मैंने 5 लाग का तो ये खरीदा और मैंने 6 लाग का अगर मैं बात करूँ आपके सामने एक अकाउंट बनाता हूं अकाउंट बनाया और यहां पे 2 बैलेंस बीडी है और ये 4 लाग का है और बाइ बैलेंस सीडी है ये fix assets का अकाउंट है सर ये है हमारा आप 12 लाग का तो अब इसका क्या मतलब समझे मैंने बोला no depreciation no sale कुछ भी नहीं है तो आप बोलोगे सर इसका मतलब तो यहां पे क्या आएगा पट्चेज निकलेगा balancing figure और 8 लाग का निकलेगा बात तो सही है लेकिन मैंने बोल दिया आपको कि मैंने 5 लाग का तो अधर दिन cash में खरीदर है तो अब 8 लाग रुपे को ऐसे नहीं लिखना आपने आपने लिखना है बैंक से खरीदा है मात्र तीन लाग और आपने शेयर से खरीदे हैं कितने पांच लाग अब cash flow statement के अंदर इसका तो कोई treatment नहीं है इसका कोई treatment नहीं है और इसका भी कोई treatment नहीं है अब यह जो तीन लाग निकला है वह investing activity में जाके माइनास तो मैंने क्या लिखा है यहां पर नो treatment cash flow statement तो देखो कोई treatment तो नहीं हुआ बट यूज करेंगे preparing fixed assets account अगला पार्ट सर अगला पार्ट if partly issues shares and partly paid cash अब मैं जब cash लिख रहा हूँ तो cash और bank दोनों ही है वहाँ पर ठीक है ना तो आप उसमें परिशान ना हो के भीया सर यह bank हुआ तो क्या करेंगे देखें पार्टली issue shares and partly paid in cash तो ऐसे situation में दो हिस्से हैं इसके अंदर cash वाला पार्ट है एक तो और एक shares वाला पार्ट है है ना तो जो cash वाला पार्ट होगा अब इसका example देख लो मैंने एक पांच लाग रुपे का machinery खरीदा machinery पांच लाग का खरीदा मैंने issue कर दिये चार लाग का share बचा एक लाग एक लाग का मैंने cash देखी है तो अब ऐसा नहीं है कि हम other than cash involved हो गया तो हम इसको cash flow statement में बिलकुल ही नहीं दिखाएंगा ऐसा नहीं होगा दिखाएंगे लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक लाग रुपए समझ मैं है तो जो cash वाला part है यह हमारा चला जाएगा less हो जाएगा from investing activity और जो share वाला part का no treatment shares वाले part का no treatment जी बताएं कुछ समझ में आ रहा है ठीक है चलिए तीसरा part मैं सारे aspects cover कर लूँगा examiner जहां से मन करें वहां से पूछे अगर आपने अच्छे से पढ़ाई किया होगा तो आपको पता होगा जी इसका तो यह होना है और ने अपके तूर मैं से हों और अन्यूद है और कावा कुएझ तो तेरट पार्टली इवन बिल्स ओफ एक्शेंज सर पार्टली गीवन बिल्स ओफ एक्शेंज अब यहां तीन बाते हैं एक्जामपल देखिए मैंने एक मसीनरी खरीदा पांच लाक रुपे का मैंने बोला भईया एक काम करते हैं तुझे न डिबेंचर दे देते हैं मैंने शेर्स और डिबेंचर दोनों लिखा है तेरे को चार लाक का डिबेंचर दे देते हैं यानि यहां तीन पॉइंट इंवाल्व हो गया, उधार भी हो गया, अगर मैंने उसे कुछ लिकित में दे दिया कि अगले महीने दूँगा, तो that is called bills payable. आपने अगर bills of exchange पढ़ा है, तो वहाँ पे होता है, कि जब कभी उधार माल हम खरीदते हैं किसी से, तो उनको एक security के लिए एक document देता है, that is bills payable. और अगर आपने कोई document नहीं दिया, और आपने बोला भाई, यकीन कर मैं पैसे दे दूँआ, that is, creditor, चाहे bills payable है, चाहे creditor है, है तो current liability, है ना, है तो current liability, तो अब यहाँ पे तीन points निकल के आगे सब, एक तो part आगिया cash वाला, cash वाला part, एक आगिया आपका bills of exchange वाला part, और एक आगिया शेयर तियर डिवेंचर वाला part के लो, अब आपको पता चली या होगा क्या करेंगे, सर, cash वाला part जो है, यह खरीदा नगद में है, तो less हो जाएगा सर, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में से, लेस हो जाएगा सर, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में से, और bills of exchange वाला part, treated as working capital, इसे एक working capital की तरीके से treat किया जाएगा, बढ़ रहा है तो add घट रहा है तो minus जो सीखा था, और जो shares वाले part का क्या करें बोलो, no treatment, no treatment, इसे अठा देते हैं, चलिए सर, ये सारे points जो अब हम करने वाले हैं ये बारवी class से कोई लेना देना नहीं है इसका, सारा ये advance है, ये लो, पूच रहे कितने adjustment है, कोई दिक्कत, यहां तक सौंज में आ रहा है, next adjustment, या मैं note लिखवा रहा हूं, some important note, जो जो मुझे याद आता जा रहा है, मैं लिखते जा रहा हूं, if increase, tangible, asset or tangible, intangible, if increase, if increase, goodwill, patent, patent, goodwill, your patent, it is part of, it is part of, investing, activities, we assume, that increment, by purchasing, by purchasing, goodwill, patent, increase, बढ़ जाए, बढ़ जाए, तो वह part, investing activity का होता है, और हम यह मानते हैं, कि हमने खरीदा है, अगर self generated हुआ, सर तो, मैंने इस पार बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम करने के विए से डेड़ लागता हो गया, तब तो नहीं खरीदा है, तब यहाँ पर cash flow होई नहीं रहा, तो इसकी entry नहीं करते हैं, बाकि इस ताइस पर question नहीं आता हूँ, मैं बहुत आगे तक सोच रहा हूँ, पैसा नहीं पूछेगा आपसे इसना, वह बस अगर बढ़ जाएगा तो आपने जो add किया है, मैं clarity purpose के लिए लिख रहा हूँ, कि जब हम add करते हैं, तो हमारे इसके पीछे का logic रहता, वो यह रहता है कि हमने खरीदा होगा, तब यह add किया है, note number one, note number two, if journal reserve decrease, then, it will be, क्योंकि increase का तो बहुत point होता है, decrease का सायथ हो, it will be, less from net profit, net profit in operating activity. Note number three, preliminary expense या underwriter commission, preliminary expense या underwriter commission, इसको तो अज़ेस्मेंट में तब्दील कर दिया जाये तो ज्यादा बैटर है, so if increase then it will be part of investing activity investing activity part of investing activity it will be increase then it will be deduct in investing activity it will be part of deduct from investing activities discount discount on debenture discount share share तो नहीं हो सकता ना मना है सक्षण 53 कहता है तुमने डिसकाउंट पर इशू नहीं करना है तो इसके बाद लेखिन डिबेंचर पर ऐसा कोई नो फ्लो का तो डिसकाउंट अन इस्व और इस्व आ अफ डिबेंचर अ विल बी अडिड इन ऑपरेटिंग अ एक्टिविटेश अब मुझे एक बात बताना अ देखते हैं आपने अभी तक क्या समझा है एक बात बताईए यह बैलेंच शीट है अगर आपने इसका जवाब दे दिया तो फुट्टी कर देंगे मान लेते हैं मैंने लिखा 10% ठिबेंचर एक हजार और दो हजार दो हजार में फिर कंफ्यूद हो गया एक हजार से हो गया चार हजार यह दो हजार बाईस और दो हजार तेईज इबेंचर इशू ऑन डिसकाउंट एड़ रेट 10% इबेंचर 10% के डिसकाउंट पे इशू किया गया मुझे जवाब चाहिए कि भाईया डिसकाउंट अमाउंट क्या है डिसकाउंट अमाउंट कौन बताएगा पहले तो डिसकाउंट अमाउंट बताएगे काउंट इट नहीं है करनी है एक बच्चा तो तीस रुपे लिख रहे है पैई हजार और चार हजार है 300 अभी तो शुरू हुआ है घर कहां जाना है अभी 300 अब मेरी यह कोश्चन है मेरा के सर यह 300 रुफ है कहां जाएगा अभी लिखा है आपके सामने बूर्ट पर देख के बता दो सर एड हो जाएगा in operating activity में अब मुझे आप financial activity की भी कुछ कहानी बता दो सर फाइनेंसिंग activity में debature कितना जाएगा financing activity में debenture जाएगा या नहीं जाएगा पहले तो यह बता दो discount पे है जाएगा चलिए sir financing activity में आपने कहा debenture जाएगा लेके जाओ sir कितना लिखे financing activity में debenture बढ़ रहा है 3000 से यहाँ पे यह है जो financing activity में कितना जाएगा 3000 2700 यह जाएगा ही नहीं यहां सभी बच्चों का जवाब आ रहा है 3000 3000 3000 जो बच्चे लाइव में है वो बोल रहे है 3000 3000 3000 यह तो मैं आप से पूछ रहा हूं सर यहां पे जाएगा क्योंकि आपने cash कितना receive किया है cash कितना receive किया है सर 2700 तो receive किया ना आपने cash financing activity क्या कहता जितना पैसा आया प्लस कर दो finance के थूँ और जितना गया माइनस कर दो तो सर यहां पे 2700 रुपे financing activity में जाएगा अभी बस इस line को complete करके आप मैंने आपको बोल दिया है तो commitment कर दिया है तो छुट्टी कर देंगे discount on issue of debenture will be add in operating activity but पाँचवा पोइंट लिख देता है if debenture issue on discount amount then debenture amount added in financing activity financing activity after deducting discount amount तो सर यह हलाकि मैंसे adjustment में भी तबदील कर सकता था लेकिन यह adjustment ही ध्यान रखना यह वो points है जिस points पे confusion बन जाती है बच्चों की और जिसकी वज़े से questions हमारा पूरा गलत हो सकता है ठीक है न तो इस situation में आपको यह point एक आपको rewind रखना है सर और भी point है जैसे कि किसी assets को हमने बेच दिया profit पे उससे profit हमने capital reserve में transfer कर दिया तो क्या होगा जैसे कि हमने और भी काफी सारे points है जिसके अंदर हम discuss करेंगे तो इसकी कल है हमारा मंडे परसो क्लास होगी परसो टीटीएस है साथ बजे क्लास रखते हैं परसो और परसो वाले दिन हमारा adjustment तो complete हो ही जाएगा ज्यादा adjustment नहीं बना एक से दो adjustment है तो adjustment तो हमारा complete हो ही जाएगा साथ के साथ हम पूरा questions करने लगेंगे चलिए साथ एक question करेंगे इसमें cash flow statement और मैं उमीद करता हूँ जो बच्चे starting से हैं उन्होंने सारे adjustment को बहुत सुन्दर सुन्दर writing में लिखा होगा तो आपके सामने कुछ एक adjustment सामने दिख रहा है तो यह adjustment कैसे करना है आप register open करके रखिएगा और ताकि जब मैं पूछू तो आप बताते जाईएगा पहला adjustment कहता है depreciation और एक और कहता है पच्चिस अजार plant and machinery दो जगए depreciation है इसके बाद कहता है interim dividend interim dividend का भी treatment लिखवाया हुआ है और depreciation का भी लिखवाया हुआ है and income tax paid income tax का भी ले रखा है अब मुद्दे की बात है सर जब कभी भी income tax paid होता है तो मैंने वहाँ पर बड़े सारे cases बताए थे सर क्या cases आपने बताए थे वहाँ पर कि आपको कब provision for tax account बनाना है कब नहीं बनाना कब previous year कब last year सब बताए था तो आप ध्यान से देखेंगे ना provision for tax balance sheet के अंदर भी given है और income tax के बारे में यहां भी कह रहा है तो ऐसे situation में बताएए कि एर वाले हो क्या बच्चे बूच रहे हैं यार हाँ कुछ बच्चों को ऐसा भी था कि जिन बच्चों का essential repeat यानि यार है उनका paper भी बिल्कुल सेम आने वाला है ऐसा नहीं क्या लगाएगा कुछ बच्चों का कहना था चलिए थोड़ा सा delay हो गया मैं कहां था फिर दुबारा आ जाते हैं मैं adjustment पर जैसा बताया था कि यहां पर भी provision for tax है और यहां पर भी income tax तो क्या हमें इसे previous current year से काम चल अकाउंट बनाना पड़ेगा इसके बाद हम आगे बात करते हैं सर लेंड इन बिल्डिंग यहां है और यहां पर भी दिरक है तो इसका भी क्या बनेगा हमारा account बन जाएगा ठीक है बड़ा simple सा question है बहुत simple सा format जैसे सिखाया था वही format होना चाहिए ओल्दो फिर हमारा अच्छे से अबरेटिंग बन जाएगा चलिए यहीं कर लेंगे को कि अरे अरे कि अ कि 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 क्या क्या कि बताया था लाइनिंग भी आपने खीचा होगा आपको याद होगा और नोट किया है ओपरेटिंग एक्टिविटी को हमने पॉर्मिट का मतलब क्या है एक इसके अंदर आपको बस जैसे मैंने बताया वो लेके चलना बड़े आसानी से हो जाएगा question जैसे जैसे जुरत पड़ेगी हम काम कर लेंगे कोई बात नहीं पहले हम फॉर्मेट बना रहे हैं सर फॉर्मेट बनाने के लिए सबसे पहले उपर लिखा हमने टॉप पे कैश फ्लो स्टेटमेंट्स और नीचे जो हमारा डेट वगरे डलता है वो डलेगा ही डलेगा इसके बाद हमारा यहाँ पर लिखते हैं net profit after tax जो balance sheet के अंदर दिया होता है न profit and loss यह always after tax ही होता है tax के बाद जाता है balance sheet के अंदर ठीक है न अब बंद कर देना होते हैं चलिए इसके बाद हमारे कितने लाइन चोड़ने को बोला था दस से ग्यारा लाइन याद है न फिर क्या लिखेंगे net बताइए बताइए ओपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर वर्किंग क्यापिटल चेंजेस है न इसके बाद कितने लाइन बोला था छे से साथ लाइन फिर हम यहां क्या लिखेंगे cash generation from operation यह हो गया था अब इधर आएगा हमारा इसका नाम क्या था हमारा अब लिखना एक चीज़ भूल गया मैं आपने भी याद ने दिला है सबसे पहले टॉप पे हमें लिखना था क्या कर रहे हैं हाँ ए पार्ट और लिखना था cash flow from operating समझे अब भी पार्ट किसका नाम देंगे हम cash flow from investing और इसके लिए कितने लाइन बताया था आपको खेत साथ ज्यादर ज्यादर आठ लाइन है इससे ज्यादर नहीं जाएगा cash flow from financing activities थोड़ा short में लिख दिया तभी के नीचे underline कर देते हैं चलिए सब अब इसके बाद कितने पास से साथ लाइन और यहाँ पर क्या लिखवाया था cash and cash equivalent और यहाँ पर क्या था एका टोटल बी का टोटल और प्लस में क्या करतेंगे opening balance समझें यह इसे बोला जाता है blank format और मैं आपको बोलूगा ना कम से कम एक बार तो आप यह जरूर बना के सामने हैं 10 39 वह पोस्टिंग करने हैं मुझे 10 मिनट भी नहीं लगेगा कुशन खतम हो जाएगा जो समय लगता है किसमें लगता है हमारा blank format बनाने में तो फटा फट से पोस्टिंग करते हैं सबसे पहले equity adjustment में देख ले तो dividend की बात कर रहा है income tax equity हमारा यह 10 है और यह 11 है तो साड़े 4 से 5 हो गया तो financing का part है equity share capital इसको थोड़ा मुझे छोटा करना पड़ेगा सर equity कितने हो गया हमारे पचास हजार और आप यहां although लिख सकते increase in share capital यह share capital issue equity share capital issue जो मर्जी लिखे आप चलेगा ठीक है सर इसे हटा दिया जाए आगे देखें equity के बाद general reserve general reserve 40 से 70 कहां का part होता है operating का part होता है general reserve increase in general reserve कितने 30,000 ठीक है इसके बाद profit and loss 30 से 48 कितने होंगे 18 the difference लेते है न हम proposed dividend आपका हालाकि यह question न फिर से मैं बोलूँगा कि यह questions हमारा जो है थोड़ा सा error है क्योंकि मैं पुराने questions उठा रहा हूं नए वाले भी print होके आएंगे मेरे पास तो यह इसको proposed dividend की जगहा पर मैं इसका नाम बदल दे रहा हूं ठीक है इसको लिख देता हूं मैं outstanding salary ठीक है न हम ऐसे treat कर लेंगे यह working capital का part हो गया चलिए सर proposed profit and loss का working capital का part हो गया outstanding salary 42 से 50 आठ हजार रुपए पर बढ़े गया तो क्या करें outstanding salary क्या करना चाहिए बढ़े गया liability बढ़े गया यानि business के लिए bad है तो सर क्या हो जाने चाहिए add होने जाने चाहिए कितने रुपए आठ हजार very simple ठीक है न थोड़ा बच्चे बोल रहे होंगे कि कम विज्वल है तो मैं थोड़ा सा कम करके पूरा दिखा देता हूं इसको चलिए सर क्रेडिटर 55 से 83 पताइए क्या करेंगे add कितने 55 से 83 तो कितने होगे जल्दी निकालो पका 28 चलिए सर 28 इसके बाद bills payable 20 से 16 क्या करें घट गया bills payable घटना business के लिए liability घटना मतलब good है तो बीच से 16 क्या करें माइन एस कितने 4000 इसके बाद सर प्रोविजन फोर टेक्स क्या बना लेना चाहिए हमें एक account next page पे आ जाते हैं एक account बना लेते हैं फटा फट से हलाकि हमें तीन account की जुरत पड़ेगा मैं घट्टे ही बना लूँआ कि यहां particular कि इसका नाम दे देंगे हम प्रोविजन फोर टेक्स अकाउंट तीन account की जुरत है हमने बना लिया प्रोविजन फोर टेक्स अकाउंट सर प्रोविजन फोर टेक्स आ जाईए सर सबसे पहले इसका काम होता है ऐसे account का balance बीडी और इधर्स की साइट लिख लेंगे टू बैलेंस बस बीडी सीडी देख लेते हैं चलिए बच्चे अब बताईए बीडी और सीडी बीडी की अगर हम बात करें तो 42,000 सरी 40 और 50 तो सर यहां पर आ जाएगा 40 और यहां आ जाएगा 50 अट जस्मेंट में में मेड है पेड है देखना पड़ेगा अट जस्मेंट में कहता है कि इंकम टेक्स और यहां पेड शब्द का इस्तमाल किया गया है तो पेड है तो अब पेड किस साइड आएगा सर टू सा total कर लेते हैं 85 85 और यहां जो आएगा यह आएगा profit and loss से made ठीक है कितने आगए 45 आप पताईए बीडी और सीडी तो लेते नहीं है 35,000 paid है तो generation के बाद minus और यह क्या हो जाएगा हमारा net profit में add तो फटाफट add कर देते हैं provision for tax प्रोविजन फोर टेक्स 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 एड कितना करना है 45 और minus less income tax paid कितने 35,000 ठीक है देखे फटाफट करते जा रहे है assets में आजाते हैं goodwill बढ़ गया गट गया goodwill यहीं का पार्ट है goodwill बढ़ता तो कहां का पार्ट होता है investing का goodwill बढ़ गया सर कितना बढ़ गया goodwill हमारा सर घट गया 25,000 इसके बाद देखे प्लांट प्लांट और बिल्डिंग और इससे related यहां adjustment भी है तो हमें account बनाना लेना चाहिए एक एक plant का account बना लेते हैं और एक building का बना लेते हैं और सबसे मज़े की बात हमें हमेशा क्या लिख लेना चाहिए इसका पहले balance bd balance bd by balance cd क्योंकि asset से इसलिए two balance bd और by balance cd चलिए सर आप भी याद रखिएगा plant का दो और एक 70 असी और दो तो दो और एक 70 और 80 और दो नीचे adjustment में क्या कहता है ध्यान दीजे कहता है building पे तो सर हमारा depreciation sorry depreciation 15 और 25 है जो कि plant पहले दे रखा है तो पहले वाला 15 होगा और 25 तो यानि आपका यहाँ पता चल गया कि सर प्लांट के उपर कितना है by depreciation 15 और यहां कितने है हमारे by depreciation 25 चलिए सर और कोई जानकारी है नी बेचने और खरीदने से related तो हमारा यही बन जाएगा हिसाब किताब का part चलिए यह आगे हमारा दो लाख और इसको total कर लेंगे तो एक पिच्छा अनवे है ना एक पिच्छा अनवे आ रहा है दो लाख और यह भी दो लाख अब मजे की बात देखिए by side में balance हा रहा है तो इसे क्या लिखेंगा बैंक से sale सर कितने का बेचा होगा भाईया हमें नहीं पता चल रहा तो मान लेंगे जितने का था उतने का बेच दिया अब इधर total कर लेते हैं तो पंदरा दो लाख मैंने ये गलत तो नहीं लिख दिया देखने एक बार दो और एक सतर चीक है यहाँ पर क्या एगा हमारा दो पंदरा और यहाँ भी दो पंदरा और माइनस 80,000 तो यहाँ से क्या निकलेगा टू बैंक से परचेस कितने रुपे कितने 20 था, 2 लाख था, 2 लाख था, 20 है, 2 लाख है, 20 नहीं है, तब तो 2 पंदर लिखा है, माइनस कर दीजी 80, कितने, 135, ठीक है, अब ये वाला तो done हो चुका है, आप समझना बात को, क्या इसके अंदर से हमें balance BD को नहीं लेना, CD को नहीं लेना, तो depreciation operating में add हो जाएगा, और ये investing में minus हो जाएगा, तो फटा-फट से करते हैं, depreciation, depreciation on plant, कितने रुपे, 15,000, investing में purchase of plant, कितने रुपे, 135, और ये minus का, ऐसे depreciation on building, कितने, 25,000, और यहां से sale निकला था, तो sale of building, 5000, सर, question थोड़ा blur हो रहा है, मैंने थोड़ा चोटा कर दिया, इसलिए, adjustment almost done हो गया, वो question के बीच में कर लेंगा, adjustment कर रहे गया, question कह रहे हैं, बच्चे blur हो रहे हैं, मुझे clear दिख रहा है, या देखते हैं, चलो एक मिंट setting करता हूँ camera के अगर blur कह रहे हैं, sharpness तो बढ़ा दी है, मेरे को तो अब blur लग रहे हैं, अब भी बुला रहे हैं, बच्चे रहे हैं, बच्चे रहे हैं, अब ठीक रहे हैं, अब देखें, अब तो मेरे को थोड़ा ठीक बहतर लगा है, बाकि मैं इसको बढ़ा कर दूं, तो आपको जो blur दिख रहे हैं, वो खतम हो गया है, अब फिर छोटा कर देंगे कुश्चन को कोई बात में, हम आ गये थे किस पर गुडविल कर लिया, प्लांट भी कर लिया, अब डेटर की बात करते हैं, एक साथ से कितने होगे डेटर, तो डेटर यहां पर आता है, क्या करा जाए इस डेटर के साथ, कितने, चालिस हजर माइनस, इसके बाद स्टॉक आ गया हमारा, बढ़ी गया स्टॉक, क्या करा जाए इस स्टॉक के साथ, माइनस कर दिया है, देखो, मैंने कम जगह छोड़ी तो दिक्कत हो गई चलो इसके बाद क्या है मारा बी आर बी आर कितने का माइनस किया जाए 32,000 इसके बाद क्या है बी आर के स्टॉक भी ये स्टॉक है ये बी आर है जिरिफ्रेंट ये स्टॉक का बताया आपने स्टॉक का और बात करते हैं बी आर का बी आर कितने हैं क्या माइनस प्लस सब माइनस चलो लास्ट में cash and cash equivalent opening balance यह रहा 25,000 ठीक है इस सवाल में से मैं अब बात कर लेता हूँ interim dividend यह कर लिया यह कर लिया अब interim dividend रहे गया कितने 20,000 तो interim dividend यहाँ पर आ जाएगा और दूसरी entry financing में less हो जाएगा अब मैं इस question को ठोड़ा सा छोटा कर दूँ question की जूरत नहीं है पूरा question हम ने पढ़ लिया है और कर भी लिया और जो मैंने correction किया था वो ठीक कर रेते हैं क्या correction किया था सर आपने उसमाए बस भाई एक correction किया था इसको काट दिया outstanding salary कर दिया था यह आगा ठीक है अब काम रह गया सर बस एक क्या calculation अब फटा फट फुर्ते में काम करते है calculation का और हमारा match होता है नहीं होता ही देख लेते हैं तो सर इसका total देखो total करने का भी style होता है इसका total हम यहां करके यहां लिखेंगे ठीक है ना 30,000, 45,000, 25,000, 15,000, 25,000 और 20,000 एक साथ और 18,000 178 चलिए सर अब इसका total करके यहां लिखेंगे क्या 8,000, 28,000, माइनस का 4,000, माइनस 40,000, माइनस 32,000, माइनस 10,000 50,000, आप भी क्रोस वेरिफाइ करिएगा मुझे तो जल्दी जल्दी सवाल कराना होता है यहां गया एक अट्थाइस भाई साथ थोड़े नीचे आजाओ और यहां गया एक अट्थाइस और इसको जब सॉल्द करेंगे माइनस 35,000 93 और यह 93 यहां आजाएगा ठीक है ना 93 यहां आजाएगा चलिए सर अब आजाते हैं इसका टूटल तो एक लाग पैंतिस हजार माइनस का 5,000 तीक तीस अब इसके आगे लिख दूँगा flow operating यह क्या आएगा हमारा cash flow from operating activity और यह क्या आएगा बताऊ अ औरे भाई साब cash use from investing बिल्कूल सर्ए investing इन्वेस्टिंग एक्टिविटी चलिए सब्सक्राइब इसमें देख लेते हैं यहां का कैश लो फ्राम पाइनेंसिंग एक्टिविटी तीस हजार तो यह एक तीस माइनस का भी और यह तीस प्लस का तो सर एक लाग सिर्फ साथ हजार है यहां ना ओपनिंग बैलेंस कैस कितना है हमारा 25,000 और 7,000 भी माइनस का है ओपनिंग बैलेंस कितने का है 25 यह क्या आ जाएगा हमारा closing balance minus करिये 18 और answer को मिला लिजिया 18 तो मैंने कहा था देखर 10 लगे लगड़़ लग़़़ है न? तो आदे घंटे का सवाल और आपके exam में बिल्कुल साफ सुत्रा simple सवाल आङगा बस सवाल में यही रहेगा यह चीज़े बढ़ेंगी जिसके लिए हमने दो से तीन क्लासों तक मेहनत किया था कि क्या होगा तो उसका क्या treatment करेंगे यह होगा तो समझ बारे हो आप बात को यहां तक समझ में आ रहे हैं बताईए किसी को doubt अगर बात करेंगे कुछ बच्चे बुक का question है बुक से उठाया है इलिस्टेशन नमबर एट होगा बुक में आई थिंग बट मैंने उसमें चेंज कर दिया वहां operating activity पूछा गया था मैंने तीनों निकालके दिखाया क्योंकि मेरा काम यह नहीं है कि बुक के question कराना मेरा काम ह है कि आपको सिखाना तो अगर मैं सिर्फ operating activity करता है मेरे को मजा नहीं आ रहा था मैंने तीनों activity कर दिया वहाई ठीक है कि चलिए कोई दिक्कत आपको इसमें समझ में आ गया यहां तक कि आपके सामने cash flow statement का एक सवाल जो कि आपके exam में आया हुआ है मैं format बनाता हूं मेरे साथ-साथ आप भी बनाए यह फटा-फट format कि अधर तो बस operating ही आ पाएगा है कि नोट के बाद किया था कि नोट के बाद किया था कि दिमाग कहां चल रहा है नोट लिख दिया मैंने हां डिटेल आएगा ना चलिए साहब पहला एपार्ट, कैश, फ्लो, प्रॉम, ओपरेटिंग एक्टिविटी, इसके अंदर, नेट प्रॉफिट, पस नेट प्रॉफिट लिए, आफ्टर टेक्स होता है वैसे, इसके बाद हम यहाँ छोड़ देते हैं, नेट ओपरेटिंग, profit, इसके अंदर, वरकिंग, कापिनल, चेंज़ ठीक, इसके बाद है कैस, generation from operation एक बच्चे ने सवाल पूछा सर हम इसके बीच में कितना gap छोड़ें देखो एक page में ही करना है अपने और एक page के हिसाब से अगर देखा जाए ना इसके बाद एक ही item आना होता है लेकिन ये कोसस मत करना कि इसी पर investing भी कर ले फाइदा कोई निये next page पर जाएगा ठीक है ना तो चलिए इसके बाद अगले page हाँ कोपरेटिंग के लिए एक page और investing और financing तो हमारा एक ही page पर आ जाता है detail detail के बाद क्या है amount B part sir cash flow from investing activity ठीक है C part sir cash flow from financing activity और इसके बाद cash and cash equivalent मेरे को ना कई बार ऐसा होता है कि मैं बच्चों को हर बार बोलता हूँ कि भाई तुम ना ये चीज़ फॉलो करो लेकिन student क्या करता है अपनी मन की चलाते है गंटे से प्लस ले जा रहा है तो प्लीज उस अपने method को change करिए आपके method में कमी है कहीं method का मतलब करने के तरीके में कमी है चलिए sir करने का क्या तरीका है एक बार adjustment पे निगा नजर मार लेते हैं कहता है fix assets है costing accumulated depreciation ठीक है sir fix assets पे provision for tax इसका मतलब यहां भी adjustment पर पोस डिविडेंट यह भी ठीक है sir new debenture issue तो यानि मोटा मोटा हमें adjustment पता चलिया कहां कहां पे हैं ठीक है न वो इस क्लियर है क्या बताइए मेरे को last message मैंने देखा कह रहे है का no sound ठीक है ठीक है ठीक है clear है चलिए अब अगली क्लास साथ बज़े ही रहेगी बस आज वाली क्लास करिए मैंने यह टाइमिंग चेज़िए तो चलिए सर सबसे पहले हमें यह adjustment देख लिया है तो हमें क्या करना है starting से लेके चलना है starting में equity दे रख है 80 से हो गया हमारा अब देखो एक्जाम मेंने कई बार गल्टी कर देते हैं कि यह ऐसे जाने की न हमें आदत होती है जो कि हमें फिर problem create करते हैं हमें क्या करना है यहां से इधर जाना है तो 50 से हो गया हमारा तो यह बताए कौन से activity का part financing का financing का part है तो यह रहा financing share capital कितने से कितने हो गये थे कितने से कितने 25 से आप पच्पन पच्चिस हाँ डिफ्रेंस आप बताना आपके पास टैनियर है नहीं है तो यह लो टैनियर भाई मुझे बताते जाना क्यूंकि मैं अगले पीच पर जा रहा हूं कि अगले पर आजाईए फटा फट से एकदम अगले पर प्रफरेंस शेर कैपिटल सर इसके उपर ना एक चर्चा करनी बांकी है तो इसके उपर मैं इस्तार लगा देता हूं बाद में डिसक्स करेंगे नॉर्मल प्रफरेंस शेर कैपिटल कितना हो गया 25 से 25 से 20 यानि घट गया रिडंशन हो गया इसका मतलब रिडंशन हो गया कितने का तो माइनास हो जाएगा आज आते हैं जनर रिजब्र जनर रिजब्र क्या हो रहा है 4ал से 6600 जनर रिजब्र यहां का पार्ट है कितने 4000 से 2600 इसका मतलब 3600 प्रॉफिट एन लॉस 2000 से 2400 चार सो बढ़ गया डिवेंचर 12 परसेंट डिवेंचर ऐसा डिवेंचर किसका पार्ट है फाइनेंसिंग एक्टिविटी का बारा से 14 कितने बढ़ गया है तो डिवेंचर इशू 2000 मैं इसके उपर सभी के उपर अडिवेंचर लास्ट में इफ्टा लूँआ मुझे पता है यह अडिवेंचर का पार्ट है बताया था क्रेडिटर आपका 34 से 30 गुड है बिजनस के लिए 4000 गुड है तो क्या होगा कहां गुड को तो मैंने माइनस बोला था और बैड को एड बोला था खीक है ना गंदी जो बिजनस के लिए बेकार है उसे क्या बोलेंगे हम उसको बोलेंगे हम एड और जो बिजनस के लिए अच्छा है उसे क्या बोलेंगे माइनस बोलेंगे यह एक उल्टा है इसको ध्यान डखना है प्रोविजन फोटेक्स यहां भी है और प्रोविजन फोटेक्स नीचे भी है तो अब हमें क्या करना चाहिए बताइए क्या करें कि सिखाया था कि सिंपल सी बाते सर अकाउंट बना लो इसमें और कोई नहीं है लीजी अकाउंट बना लेते हैं पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट कुछ बच्चे पूशते हैं सर यह वर्किंग नोट क्या हमें कैसे करके आना है तो हाँ इसे बिल्कुल साफ साफ सुंदर सुंदर करके आना है इसा ना समझे कि यह आंसर का पार्ट नहीं है मैं पहले से ही एक दो अकाउंट और तयार कर लेता हूं सो देट मिरे को दिक्कत ना हो चलिए सर प्रोविजन फोर टेक्स अकाउंट सर प्रोविजन फोर टेक्स अकाउंट का सबसे आसान तरीका और सबसे सिंपल तरीका पहले बैलेंस बीडी लिख लेजिए और जितने बच्चे नए हैं जो नए एंड्रोल हो रहे हैं जो फास्ट ट्रेक वाले में उनको आज सॉलूशन मिल जाएगा करना कैसे कैसे ठीक है थोड़ा वेट कर लें आज आज का बस तो सर बैलेंस बीडी बताईए क्या था च्छी अजार डेट देख ले ना सीडी चौरासी सो अब सवाल के अज्जस्मेंट में देखते हैं क्या कहता है भाईया कहता है के प्रोविजन फोर टेक्स जो था ना मेड मेड का मतलब बाइ साइड आएगा बिल्कुल सही बाइ प्रॉफिट एंड लॉस और कितने रुपए था कितने नाइन्टी पोर हंड्रेड यह मेड है तो सर यह दस अजार चार सो दस अजार यहां क्या जाएगा बैंक से पेड कितने आ जाएंगे पेड है अच्छा नोचे पंद्रा पंद्रा कितने साथ हजार बस साथ ही आ रहा है चलो ओके अब इससे माइनस कर देते हैं इसको प्लस कर देते हैं ठीक है याद रखना माँ तो इसको प्लस कर देते हैं प्रोविजन पॉर टेक्स नाइटी फॉर और यहां लेस कर देते हैं टेक्स पेड़ साथ हजार समझ में आए किसी को कोई दिक्क्त आगे बढ़ते जाएंगे ये भी कर लिया ये भी कर लिया इसके बाद फिक्स सेस और एक देखो यहां भी प्रोविजन फोड एप और यहां भी प्रोविजन फोड एप क्या करना चाहिए मैंने कहा था अगर सिर्फ यहीं होता तो फिर तो डिफरेंस लेकर चला लेते लेकिन दोनों जगा तो काउंट अकाउंट बनाने का सबसे पहले तो बहीं क्या है मैं दिमाग निलगा रहा पहले मैं बना लेता हूं यह बन गया हमारा और यह बन गया प्रोविजन अकाउंट के क्या लिखेंगे टू कि यह एकविटी और इसका कहाएक कि बैलेंस कि तीडी है ना बस इतना काम करना है देखो मैं हर वार बच्चों को समझाता ओ कि भाई है यह तो काम करो बटो करी लेंगे इस में क्या है वही कहानी खराब, पहले कर लो और इसको fill कर दो देखो कितना असान हो जाएगा, सबसे पहले इसका BD बता दो, कितने हैं, देखो ये वाला BD, आपको BD जो लेना है न, assets वाला ये लेना है आपको, और provision वाला ये net वाला मत ले लेना, net वाला लोगे तो गड़बड हो जाए 80,000 22,000 ये था और 20,000 ये हैं ठीक है 30,000 30,000 अब हम आते हैं सर किस पे सर adjustment पे कहता है एक fix assets था fix assets जिसकी costing ध्यान देना costing और उसके उपर accumulated debt यानि accumulated debt AD कर दिया सर कितना debt हो गया हमारा 6,000 उसको sold कर दिया कितने का 10 का तो मुझे बताईए हुआ क्या है कौन बच्चा बताएगा पहले costing costing का मतलब जो ये 20,000 है पहले ये जवाब देना मुझे फटाफट comment में जवाब आना चीए जो ये 20,000 रुपे लिखा है क्या इसमें से depreciation minus है या नहीं है गुण गुण का आंसर आ गया बागी बच्चे भी फटाफट दो भई आंसर रिफिक minus नहीं है, नहीं है, नहीं है नहीं है, काफी बच्चों का आ गया minus नहीं है, एक बच्चे ने loss भी निकाल के बता दिया अब accumulated depreciation का क्या मतलब होता है इसके उपर पूरे life का depth है न तो ये बच्चा हमारा कितने का सब 20 में से छे गए तो 14,000 रुपए और बेचा कितने का तो यहां आ गया loss, चलिए account में put कर देते हैं account में put करते हैं, अब account में सबसे पहले इसमें बताएं, तो इसके अंदर अगर कोई machinery बिग गया उसको तर डैप यहां निकाल के रख देंगा जिसको लिखेंगे 2 fix assets account और कितने का डैप था? शे हजार और इसको यहां पहुंचा देते हैं by PFD शे हजार देखो, balance BDCD आता है आप बोलते हो एक काम बच सीख लो उसके अलावा बचता ही किया इस account में एक काम तो सीखी सकते हो ना, जो assets भिक रहा है उसका depreciation उठा के ऐसे करना है तो आपने अभी सीखा क्या? एक काम उसके बाद कोई assets भिकता है पहले ही पता ही धर जाएगा loss हुआ पहले पता ही धर जाएगा हमें सारी चीज़ों तो पहले से ही पता हमें तो बेचा कितने का assets by bank से bank से sold कितने का? सर दस हजार उसपे loss हो गया था बाई पी एंडल से loss चार हजार बस यह तो आपको आता है यह सिर्फ एक transfer वाला में आपको दिक्कत हो जाती है थोड़ी बो सर यह कितने हो गया? तीस और छे चतिस और यह भी चतिस और बाई साइड में आ जाएगा का डैप है यह और यहाँ पर देखा जाए तो छे दस पूरे एक लाख एक लाख सर और यहाँ आजाएगा टू बैंक से परचेज कितने? अठारा जा रहा है अब मुद्दे की बात मैं बता हूँ आपको सर क्या है मुद्दे की बात इसमें से सारी चीज़े इस्तमाल नहीं होनी कुछ चीज़े इस्तमाल होगी कुछ नहीं होगी जैसे जिसके ओपर रेड लाइन लगाना वो इस्तमाल ही नहीं होगा यह नहीं होगा यूज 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 जिस पर रेड लगा दिया उसका इस्तमाली नहीं हो रहा कैस्ट फ्लो स्टेट्मेंट में बताया था मैंने आपको तो इस अकाउंट में से अकेला यह बचा यह कहां चले जाएगा ओपरेटिंग एक्टिविटी में एड कर देत कितने आया था 14,000 रुपे चलिए अब दूसरी बात पर चलते हैं यह अकाउंट यूज हो गया डन कर दिया अब इस अकाउंट में से यूज करना यह परचेज है किसका पार्ट है इंवेस्टिंग का तो यहां आ जाएगा लेस परचेज कितने का 18,000 था यह भी यूज हो ग जाएगा सेल कितने दस हजार इसके बाद यह भी टिक कर देते हैं यह वाला कहां जाता है यह लॉस है सर तो यह ओपरेटिंग में एड हो जाएगा किस नाम से लॉस है और सेज से ऑफ ऐफ ए ड कितने है दुझञ लोजी यह जैस्मेंट ड़न लोगी ये मे जैस्मेंट डन अभ रह गया पर्पोस डि यॾच्थमेंट परफोस डिविडेंट का क्या फंडां एड यूजसमेंट देखके बताइए मैं क्या क्रिट्मेंट करूं गाथ आपके सामने कहता है पर पोस्ट डिविडेंट फूर्दा इयर एंड इडिकत्यस मांच दो हजार बाइस एंटेइस वर दस हजार एंड आठ अजार दो सालों का पर पोस्ट डिविडेंट दे रखता है आपको कि अट्जेस्मेंट है ना आपके पास प्रिविएस एयर का एड और प्रिविएस एयर का ही करंट एयर की कोई वेल्यू नहीं है करंट एयर का कौन सा है दोनों में से दस याठ दस करंट एयर है प्रिविएस यानि किसका काम होगा सरिफ दस तो दस एड कर देंगे दस एड कर देंगे और दस क्या करेंगे माइनस फाइनसिंग एक्टिविटी में दस माइनस कर देंगे फाइनेंसिंग एक्टिविटी में समझ में आ गया ये भी हो गया लो लास्ट कहता है न्यू डिबेंचर इशू करा 31 मार्च 2023 यानि ये साल है हमारा और ये कह रहा 31 मार्च 2023 यानि साल के एंड में तो इसका मतलब सर इस डेट पे स्टार्टिंग में मेरे पास डिबेंचर जो था वो था 12,000 और एंड में डिबेंचर था हमारे पास 14,000 और जो नए डिबेंचर है वो एंड में इशू किया है तो बताइए ब्याज किस पे लगाए हम 12,000 पे लगाएंगे या 14,000 पे लगाएंगे 12 क्योंकि नए वाला जो करजा लिया वो तो साल के अंद में लिया तो उसके उपर कौन सा भ्याज भाई अभी तो स्टाटी हुआ है किस पर देंगे बारह हजार पर तो बारह हजार पर अगर हम इंट्रस लगाएं तो बारह हजार पर रेट दे रखा है 12% देट इस क्या होगा हमारा 40 144 अच्छा 144 1440 1440 इसकी दो ट्रीटमेंट बताई थी अर्जेस्मेंट में देखो कि जब ऐसा होगा तो क्या होगा एक एड हो जाएगा कहां पर जाके कहां एड हो जाएगा ओपरेटिंग एक्टिविटी में और माइनस कहां हो जाएगा फाइनसिंग एक्टिविटी में तो सर जी एड कर दीजिए इसको ठीक है इंट्रस्ट पेड 1440 माइनस इंट्रस्ट पेड 1440 देखिए अब मैंने यहां पे कई बार नहीं लिख रहा है तो यहां पे आपको लि एड लेस ठीक है क्या और कुछ बचा इसमें यहां तक किसी बच्चे को कोई परेशानी कोई दिक्कत देखो एक्जाम में आया हुआ कोश्चन है अब मैं हर बार बोलता हूं एक्जाम में आया हुआ कोश्चन है तो यह बिल्कुल भी ना समझे कि ऐसा ही पेपर में आ जलना है कुछ बच्चे सोचते हैं एक्जाम में ऐसा ही आता है छोड़ अब कैश्फ फ्लो खतम आगे बढ़ते हैं दूसरे के चप्टर का वीट करते हैं कि चलिए सर पटाफट टोटलिंग कर दें अब टोटलिंग का काम है कि टोटलिंग करते हैं अरे यह कहां आ गया है और पीछे आ गया है वही को में इतना साफ सुत्रा कर रहा था बेकार कैसे लग रहा है चलिए सर इस पे लाइन खीचेंगे चलिए सर इस पे लाइन खीचेंगे तो इसका टोटल कर लेते हैं कि शक्तिते सो चुरानवे सो 24 चार हजार दस हजार चौदा सो चालिस प्लस चार सो अब ट्राइज अब आगे रहता है भाई रहता है कि इस टॉक इंड रेड हमने अड्जस्मेंट टो कर लिया स्टॉक इंड प्रेड है जाट से हो गए कितने सत्तर तो भी अब बढ़ गया स्टॉक 10,000 माइनस इसके बाद डेटर 15 से 34 बढ़ गया कितने 19 सो 19,400 चेक कर ले ना भाई मैं फटाफट से कर रहा हूँ इसके बाद प्रीपेड एक्सपेंस 6 से बढ़ गया प्रीपेड एक्सपेंस कितने बढ़ गये 400 रुपेड ये भी माइनस सब माइनस 19,400 चेक कर ले ना मैंने बोल दिया पहले पहले है 33,600 वो भी नेगेटिव 42,840 9040 साहब ये आगया हमारा माइनस 7,000 2040 और ये आगया हमारा कैश flow from operating activity देखिए किसी को दिकत सर अभी रहता है कुश्चन हाँ निदी ने बता दिया था ठीक है निदी मैंने देख लिया सर आप class के लिए पहले बता दिया मैंने last class में भी बोला था कि आज की class होगी अच्छा last class नहीं लिया था अपने तो मैंने last class में बोल दिया था सरिफ आज की class इस time रखा है अब जो अगली class जब भी आएगी यानि TTS में वो अब साम को साथ बजे ही रहा करेगा मुझे साम को कहीं जाना पड़ेगा इसलिए मैंने अज मौर्णिंग में रख ली छुट्टी नहीं कर रहा क्योंकि मुझे भी ज्यादर टेंशन है छुट्टी करूँगा तो बहुत ज्यादर नुकसान है आपका चली अगले पॉइंट में आ जाए दो हजार चालिस लिख दे कैश अन कैश एक्लिएंट में A, B, C इसका अगया असर दो हजार चालिस ये तो बड़ा असान है आठ हजार अब बताओ इसके लिए क्या लिखे हैं स्टेट्मेंट कैश यूज़ फ्राम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी माइनस B पार्ट आगया हमारा C पार्ट 25,000-5,000 प्लस 2000-10,000-1440 10,560 positive C पार्ट आगया 10,560 मैंने यहां नहीं लिखा मेरे पाद स्पेस नहीं था यह आजागा कैश फ्लो फ्राम फाइनसिंग एक्टिविटी ठीक है मैंने ऐसे लिख दिया शॉट फॉर्म में कि अब इनको टोटल कर देते हैं कि माइनस अट हजार प्लस 2000-4 यह च्यालिस सो आ रहा है और क्या है कि प्लास कि ओपनिंग बैलेंस ओपनिंग बैलेंस कितना कैश का सर ओपनिंग बैलेंस है 2400 इसमें एड कर दे 2400 कितना बनता है साथ हजार कहानी खतम मैच कर सकते हैं आपके पास आंसर तो बैसे है ही है ठीक है किसी को डाउट तो कुश्चन अगर आप और जस्मिन ठीक से कर लेते हैं फॉर्मेटिंग ठीक से करते हैं तो कुश्चन में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है चलियर चलिये सर आपके सामने एक और सवाल ब्लैंक फॉर्मेट बना लीजिए ब्लैंक फॉर्मेट बनाईए मैं भी बना लेता हूँ अगर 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 सर मैं भी ब्लैंक फॉर्मेट बना रहा हूँ अगर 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 कर साफने स्क्राइब है जल्दी बनाईए मेरा फॉर्मेट बनने वाला है ज्टी बनाईए फॉर्मेटरщ चीले कुछिए घा फॉर्मेटर्ज। जी मैंने ब्लैंक फॉर्मिट बना लिया इसको बस ब्लैंक करने की दे रही है किसी बंगí है किसी बंगर लिया है ी मैं भाल मौशा है कर दो कि अज़ अज़ मुड़ सकते हैं बिल्कुल होगा बच्चे करें मेरे गाउं में बिजली नहीं है चलिए सर करें स्टार्ट आप भी फॉर्मेट बनाईए दो मिनट का वक्त देते हैं आपको मैंने तो बना लिया और इस कोश्चन को स्टीड में लेके चलेंगे अभी और इसी एफस खतम होगा तब टेस्ट रखेंगे तर डिरिंग दा इयर इंट्रिंड डिविडेंट ओक के मसींडरी एक्यूमेलेटिड ओक के सारे बिल्कुल एक ही जैसे लगते हैं आज मैं सारा कोश्चन होमवक में दे दूँआ लगबग पढ़ लिजीए अर्जेस्मेंट और जिन बच्चों को समझ में काफी बच्चों को तो आ भी गया होगा समझ में और उपर वाले जो डिजिट है वो लैक्स में इस बात का ध्यान रखिएगा तो हमें उसमें न पांच जीरो लगाने की जूरत नी हम भी लैक्स में ही लिख एकुटी शियर कैपिटल छे से आठ हो गया तो सर फाइनिंसिंग का पार्ट है आ जाए सर एकुटी शियर कैपिटल एक तो इस सब को कलर हाँ कि कि एकुटी कि एकुटी शेयर कि छे से आठ हो गया कि यानि सर दो लाख कि छे सो से था ना तो दो सो अरे दो कहीं और जीरो कहीं और चलिए दो सो लाख ले लिया हमने कि यानि रिजर्व दे रखा है अपको सर प्लस कि यानि रिजर्व अलग दे रखा है सर प्लस अनक जनल रिजर्व पचास से चुरासी हो गया इंक्रीज हो रहा है अग्र जनल रिजर्व थर्टी इसके बाद स्टेट्मेंट प्रॉफिट लॉस बढ़ गया इसके बाद स्टेट्मेंट प्रॉफिट लिया है अब सिक्यूरिटी प्रीमियम आपका 15 से 35 इसका मतलब क्या भी समझेंगे सिक्यूरिटी प्रीमियम 15 से 35 बढ़ने का एकी रीजन होगा आपने फ्रेश इशू कर दिया होगा सर कहीं न कहीं और वो फ्रेश इशू जो किया होगा न वो साधारन फ्रेश इशू नहीं रहा होगा आपने उस पर 20 लाक रुपे का सिक्यूरिटी प्रीमियम रिसीव किया होगा यही हुआ होगा अब फ्रेश इशू की बात करें तो मातल एक इक इकुटी शियर कैपिटल दिख रहा है 600 स से 800 तो सिक्यूरिट जो शियर हमने इसू किया है वो सिर्फ 200 रुपे नहीं मिले होंगे 200 लाक उसके समझ रहे हो बात तो मैं भी आऊंगा उसके वपर थोड़ा दीरे दीरे इसके वपर स्टार लगा लेते हैं ठीक है कि वेंचर 120 से सिर्फ 20 कितने 100 रिडिम हो गया है और पाइनिंसिंग का पार्ट है लेस सो रुपे करेक्ट चलिए सर संड्री क्रेडिटर किसका पार्ट है इंट्रेस्ट वगरे की बाद में बात करेंगे संड्री क्रेडिटर बढ़ गए क्या करा जाए सर एड कर दिया जाए लाइबिलिटी बढ़ना बिजनस के लिए बेकार होता है मैंने गुड और बैड करके समझाया था आपको 15 बिल्स पेबल क्या किया जाए माइनस घट गया ना बैंक ओवरड्राफ सर यह तो ओपरेटिंग का पार्ट ही नहीं है यह तो फाइनसिंग का तो सर पहले था बाद में नहीं है तो पेमिंट किया है तो लेस कर दो बैंक ओडी कितने दस रुपए ओडी मतलब ओवरड्राफ इसके बाद यह भी हो गया यह भी हो गया प्रोविजन फो टेक्स ध्यान से देखे कहीं यहां टेक्स तो नहीं है तर कहीं टे करेंड करेंट यह टेक्स लेस प्रीवियस यह टेक्स कर करेंट यह का टेक्स कितने हैं कितने हैं है तो है और प्रीवियस यहर का है तो सेवेंटी एट है ना एक इसमें भी अरह रहे गए यार यहां परफोस डिविडेंट नहीं है इसको काट के मैं आउट्सेंडिंग रेंट कर रहा हूं हुआ है है हुआ है हुआ है हुआ है है चालिस से है तो किसने गलत बताए मुझे अरे भाई प्रोविजन फोर्टेक्स बतिस से चालिस यहां बतिस और यहां चालिस अब प्रोविजन फोर्टेक्स के यहां थोड़ा बदलाव कर दिया है आउट्सेंडिंग रेंट अठाटर से सौ हो गया तो क्या करा जा है कि अठाटर से सो तो रइसmore के ब्रोविजन बता दियात ही का कि अब चालिस बत्विजन ने बता दिया थी कि मैने कर भी लिया सर बीच्र ऐही क्यिक कि अपगद zitten सिर्फ एक ही टाइमिंग है यह साथ से नो चल रहा है भी फिलान चलिए सर यह खतम फिक्स ऐसेट्स एक्यूमिलेट्री डेप्रीशेशन आ गया सर इसके लिए बना लेना चाहिए हमें अकाउंट अभी बना लेंगे इन्वेस्मेंट इन्वेस्मेंट कितने हो गए 200 क्या करा जाए किसका पार्ट है इन्वेस्मेंट कितने बढ़ गए 40 और यह माइनस चलिए प्रॉपर्टी जो हमारा अकाउंट जो है वो भी प्रिपेर कर लिया जाए तो बढ़िया रहेगा टेक यह ना आप से करवाओंगा मैं सबसे पहले बीडी सीडी तू बैलेंस बीडी और बाई बैलेंस प्रीडी और बाई बैलेंस बीडी और टू बैलेंस अब इतना डालना आना चाहिए आपको कि कौन सा आइटम कहा जाएगा बताइए कितने अब बच्चे सोच में पड़े गए सर माइनस करके बताए बिना माइनस भाई बोलाए बिना माइनस वाला आठ सो और हजार आठ सो एक हजार और ये लो 166 और 240 सवाल में क्या कहता है सवाल ये है कहता है कि एक मसीन कॉस्टिंग जिसकी 80 लाग थी कॉस्टिंग सर कॉस्टिंग का मतलब खरीदा था 80 लाग का उसके उपर डेफ 45 लाग लग चुका है सर तो इसका मतलब भाई इसकी वैल्यू 35 लाग ही बची है उसको बेच दिया 55 लाग रुपए का तो यहां फाइदा ही फाइदा बीस लाग रुपए का क्या गया प्रॉफिट अब देखा जया अकाउंट में कैसे करेंगे सर अकाउंट में प्रॉफिट हुआ है तो टू साइड प्रॉफिट एन लॉस कितने का पेचा है बाई साइड में बैंक से पच्पन लाग जो एसिट्स विक्ता उसका डैप निकाल देंगे किस नाम से फिक्स एसिट्स के नाम से कितने रुपए 45 और यहां पर आ जाता है हमारा प्रॉविजन पूर डेप्रीशेशन पैंतालिस लाग अब बस बैलेंसिंग फिगर निकाल लू कितने हो गए दो पैंतालिस दो 288 और बाई पी एंडल से डेप्रीशेशन मेड मेड नी डेप्रीशेशन एक तो बाई इसकर यहां से परचेज पैंतालिस पच्पन और एक हजार ग्यारा सो दो सो असी चलिए सर बीडी का कोई काम नहीं है पी एंडल पी एंडल में पहुंच जाएगा प्रोविजन फूर डेप्रीशेशन काम नहीं बैंक से से सेल पच्पन का परचेज दो सो असी प्रोफिट प्रोफिट क्या होगा कितने हैं पीज चलिए सर डेप्रीशेशन एक सो बाइस ठीक है के लिए सर ये भी कर लिया ये भी कर लिया ये भी कर लिया स्टॉक एक पिछ क्या होगा स्टॉक कितने तीज बढ़ रहे ना है सिट्स डेटर घट गया स्ट चौदा अजार से प्लस चौदा अजार इसके बाद डेटर के बाद प्रीपेड एक्सपेंस बढ़ गया क्या करें माइनस कितने तीन लाग से कैस बैंक का तो होगा नहीं प्रेलिमिनिरी एक्सपेंस पंदरा से पांच कितने पंदरा से पांच दस प्लस हो जाएगा पिछले भी और भी आया था यानि यह सारा आइटम यूज कर चुके हैं अब एक एक करके एक अर्जस्मेंट भी डन कर लिया कहता है इंट्रस्ट रिसीव अनि इंवेश्मेंट द्यूरिंड अमाउंटेंग 15 अन। इंट्रस्ट रिसीव होग है अब इसकी एंट्री कॊन बताएगा taxpayers क काई जाएगा να यंवेस्ट इन इंवेस्टेंग में ऋर्ट 23 में माइनस तो यहां पर minus कर दें less और investing में चलिए सर अगले adjustment तो यह भी done यह भी done debenture was redeemed at the end of the year end of the year debenture redeem किया कहने का मतलब सर आपका debenture जो था starting में 20 का था last में 20 हो गया तो 100 आपने redeem end में किया तो ब्याज आपको इस पे देना पड़ेगा शुरू में 120 रुपए का debenture था last में 20 बचा तो आपने जो debenture holder के पैसे वापस किया अगर शुरू में कर दी होते तो 20 इस समाल किया है आपने last में पैसे दी है तो इसका मतलब पूरा इस समाल कर लिया आपने तो interest देना पड़ेगा किस पे 120 पे rate दे रख़ा है 10 तो कितने आगे 12 interest और एक चला जाएगा फाइनेंसिंग में तमझ में आ रहा है आपको चलिए इसके बाद एक अड़ेस्मेंट दूरिंग दे येर एंडी 31 मांच इंट्रिम डिविडेंट 30 लाख वास तु बी पेड एडीशन इंट्रिम डिविडेंट कंपनी ने 20 % dividend payment पेवल all इंट्रिम करेंट एयर बहीर हम इंट्रिम डिविडिंट की बात करते हैं 306 तो पहले इंट्रिम लो रोक्रें 2010 विए इंट्रिम हैं लिए टें इंट्रिम हैं कि इंट्रिम डिविडेंट कितने रुपें तीस और फाइनिंसिंग में भी जाएगा कितने तीस आगे पढ़ लेते हैं आगे कहता है सर ये कि भाया इन एडिशन का मतलब ये दिया सो दिया अब और तो इंट्रिम डिविडेंट इंट्रिम डिविडेंट को छोड़ कर the company declare company ने final declare कर दिया के मिलेगा मिलेगा 20% dividend मिलेगा और dividend जो payment होगा shall be including those current year issue ऐसा नहीं कि opening balance आप closing balance इस line का मतलब है आप dividend दो closing balance those including issue, issue का मतलब भाया आपका 6 से 8 हो गया तो issue होने के बाद तो 8 है ना तो इसके उपर आपको 20% देना है that is आपका 1 तो अब 160 दो जेगे सर दो जेगे कहा कहा अरे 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 जापका 1 यापका 2 चल यह इंट्रिम डिविदेंट इंट्रिम नी फाइन कितने थे एक सो साथ दूसरा फानेंसिंग एक्टिविटी में माइनस एक सो साथ अब आ जाईए सब कुछ हो गया अब रहे गया हमारा कहानी सर्फ 15 से 35 कैसे हो गया आपका सेक्यूरिटी प्रीमियम तो जाहिर सी बात है आपने 20 रुपे एक्स्ट्रा शियर होल्डर से लियोंगे अगर यहान पे डिवेंचर भी होता है फिर्फ कैसे होता है तब तो ठेज़ हो जाता है तुट अभाई तुने डिवेंचर जादा पैसे किया अर प्रृइम बात करें क्योंकि डिवेंचर हां पर इस कुलिपन जाता है गया है इसका हाँ पे चेक करो नोट में चेक करके बताओ कमेंट में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि मिला लिख वाए के निखवाय के? दो कोलम बना के लिखवाय था ना का जाएगा सरफ कि ऑपरेटिंग का काम समझे बात तो नोट जो है ना आपको पहले लिखवाय है तो शायद पहले कम समझ में आयाय लेकिन जब हम सवाल कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, उस note में addition कर सकते हैं आप अपने according, ऐसा नहीं कि जो मैंने लिखवा दिया, वही है, आपके अपने according जो भी लगता है सर, ये वाली बात लिखते हैं तो हमें जल्दी आदाएगा, तो अपने हिसाफ से वहाँ addition कर दीजेगा, चलिए सर, अब हमने पू कर लिजेगा, क्योंकि उपर नीचे डिजिट हुआ है मेरे से, चेक कर ये, 373 आ रहा है, 389, क्योंकि प्रटीन, अरे, 13 आ है, पाइच चेक भी करना, एडलेस, चार सो अठारा, चेक कर ये, 386 है, या कहीं, आइडलेस में कुछ ना कुछ रहे गया, क्योंसा, ये, माइनस करने पे, प्लस करने पे, चार सो, अच्छा, चार सो दो, वही मैं कह रहा था, चार सो, तीन सो सत्तर, चेक करिए, ठीक है, अब, देखिए, टोटलिंग में कहीं बार माइनस प्लस हो सकता है, मैंने कर दिया हूँ, दुभार एक बार मैं देख लिए तो, गियर प्लस था चार सोंटीस, करेंट यर प्लस, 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 डेप्रिसेशन प्लस, ब्लिंगेर एक्सियेशन प्लस, प्लस, ईंटरश रिसीव माइनस, इंटरश पएड बार्भर रुपे प्लस, और इंट्रिम डिविडेंट प्लस 130 प्लस 33 प्लस 16 89 प्लस 15 प्लस 22 प्लस 14 35 और 38 साथ मेरे से ये गलत तो नहीं हो गया देखना एक बार इसको चेक करना ही वाला पोई ये तेरा माइनेस का तो नहीं है हाँ माइनेस का ये आएगा ना प्लस का आएगा चला चलो चेक करिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं 55 और 15 माइनस 280 माइनस 40 250 माइनस का कैसे यूज़ है ये 92 मिनस appreciate चेक कर लिया लिख दूना 370 इसके बाद 250 इसके बाद 92 प्लस कर गए तो क्या लगा रहे हैं इसमें क्या लगा रहे हैं इसमें कि तीन सु सब्तर कि अज़िए कि अज़िए अज़िए 28 और ओपनिंग बैलेंस कुछ है नहीं कि अज़िए यह लेजिए ठीक है चलिए किसी का डाउट इस सवाल के अंदर हमने क्या सीखा सर सिक्योरिटी प्रीमियम अगर बढ़ रहा होता है तो हम समझ जाते हैं कि कहीं न कहीं फ्रेश इसू हुआ है और उसकी वज़े से बढ़ा होगा और जब घट रहा होता है तो समझना होता है कहीं न कहीं रिडम्शन हुआ होगा उसकी जैसे घटरा होगा वैसा भी सवाल आएगा देख लेंगे एक और सवाल आपके सामने है कि बस लास्ट सवाइगा कि सवाल पढ़ ले एक बार सर, शेयर कैपिटल है, सर प्लस, जनर रिजर्व, डिबेंचर, क्रेडिटर और प्रोविजन पोर टेक्स वगएरा सब जानी सुनी बाते हैं और ये सब कुछ गीवन है ये भी हमें पता है पहले बैलेंस शीट के अंदर के आइटम जितने अंडर लाइन करें, क्या आपको ये सारे पॉइंट पता है, कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं है, सर ये क्या आ गया फिर अट्जस्मेंट को देख लेंगे सब कुछ पता है अट्जस्मेंट सोल्ड प्लांट कॉस्टिंग बुक वेल्यू इतने और इतने, यानि यहां पे एक अकाउंट बन जाएगा एक नी दो अकाउंट बनेगा, क्योंकि एक्यूमिलेटी डेप दी है समझ में आ रहा है कहता है इशू पचास अजार डिवेंचर फेस वेल्यू इन एक्सचेंज और प्लांट एंद मसीनरी परचेस सम प्लांट ऑल्सो कैश नहीं है पॉइंट इसके लिए भी मैंने नोट लिखवा है लिखवा है कि जब हम कभी कोई डिवेंचर या शेयर पीशू कर देते हैं और उसके बदले में होता है तो उसकी कोई एंट्री कैश फ्लो में नहीं किया चाहता है लेकिन साथ के साथ अगर और भी कुछ बैलेंसिंग पिगर निकल रहा होता है तो उसकी एंट्री करता है मैं करके दिखाता हूं इसका क्या रहेगा मैं सब कुछ लिखवा के चलता हूं नहीं लिखवाया देखो मैं मिटाता तो हूनी अभी दिखातने देखा अब देखते हैं चलिए बच्चे के रहें नहीं लिखाया सर आपने तो रुख जाओ रुख जाओ पूरा वेन फुल एसेट्स पर चेज वेन पार्टली इशू वेन पार्टली पेड इन कैश इशू सारी बाते बताई थी वाइट बोर्ट जब था तो मैं मिटा देता था उस ते बच्चे बोल देते था नहीं लिखवाया था लेकिन आप तो आपके सामने है चलिए सर उसका अकाउंट में बना के सिखा दूँ पर अकाउंट कैसे बनेगा इसका पी एफडी वाला अकाउंट बनेगा सबसे पहले बैलेंस बीडी यह प्लांट अकाउंट और यह पी एफडी प्रोविजन पोर डेप्रिशेशन बाइब बैलेंस टू बैलेंस बीडी बैलेंस इडी टू बैलेंस बीडी और बैलेंस सर सबका बैलेंस इस लिख लिए नेट करके ने लिखना बीस लाख साथ हजार देख लेए पहले उदर वाला ओपनिंग है तेरा साथ और बीस लाख छे हजार छे साथ है पी एफडी का बैलेंस मैंने गलत ले लिया इसका है दस लाख दस हजार और चौदा लाख इसका है एक लाख छे हजार और दो लाख छे हजार कहता है एक प्लांट बेचा कॉस्टिंग बीस हजार का था जिसका बुक वैल्यू सोला हजार था मतलब इसके उपर डैप लगा होगा चार तभी तो सोला बचा होगा उसको बेच दिया दस का तो नुकसान तो नुकसान कितने का हो गया एक्रूड लाइबलिटी एक्रूड लाइबलिटी लाइबलिटी यह सिंपल सी बात है और कुछ नहीं है नॉर्मल लाइबलिटी के तरीके से ट्रीट करेंगे आप उसको ठीक है चलिए अब बैलिंसिस पुट कर दो बस सर आपने बेच दिया तो बाइब साइट से बैंक दस का सर नुक्सान हो गया बाइब पी एंडल से लॉस शेका इधर देखे इधर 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 और आपने जो मसीन बेचा है उसका क्या करेंगे फिक्स है प्लांट में चला जाएगा यह डैप कितने चार हजार बाइब प्लांट में चला जाएगा प्लांट में पी एफडी चार हजार ठीक है चार हजार हैंड रेज का भी आंसर नहीं दूँगा कुछ बच्चे गलती से दवा देते हैं हैंड रेज यहां तक समझ में आ गया हर किसी को तो मैं आगे बढ़ जाओ और आप देख रहे हो कि जायतर कोश्चन में यह पूछा ही जा रहा है अब सवाल में क्या कहता है अगले सवाल पे कहता है कि अगले पॉइंट में इसका मतलब डिवेंचर पचास हजार रुपए का हमने प्लांट को लेके किया है तो यहां डिवेंचर कि पचास हजार अब चलिए सर यह आ जाएगा दो लाख दस अजार सर दो दस यहां पर आ जाएगा पी एंडल से डेप्रिशेशन चत्यस माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा कि दो चालिस माइनस कर दिए साट सत्तर चौंसट हजार अब यहां टोटल कर देते हैं है से कि चौदा पचास कि चौदा पचास तू पर चेज आजायेगा है बस लाक्राइड अजार है पचास अजार तीन सर ये बोल रहा था ना line egg in exchange of plant some other plant also purchase in cash तो some other plant कौन सा भीया ये वाला अब इसके treatment देखे कैसे करना है सबसे पहले bank का balance sale हुआ है कहां चला जाएगा investing में add P&L से loss है operating में add PFD transfer वाली entry है कुछ नहीं होगा balance CD का कुछ नहीं होगा other than cash है कोई भी treatment नहीं है cash flow statement में plant investing में last और ये operating में add अब भाई ये सिर्फ एक जगा impact नहीं करता आप debenture भी देखें debenture भी 50,000 रुपे से कितने से बढ़ रहा है debenture घट रहा है बढ़ रहा है कितने से एक लाग से 490 से 590 लाग से debenture बढ़ गया इसका मतलब सर ये बढ़ा होगा 50,000 रुपे कोन से प्लांट वाले से और 50,000 रुपे किस से other new तो बताईए cash flow statement में issue of debenture एक लाग रुपे दिख रहा है जो की financing activity में जाना चाहिए मगर other than cash होनी की वज़े से financing activity में बताईए कितना आपका issue of debenture जाएगा समझ में आया मैंने क्या बोला बतादो नहीं समझ में आया ये debenture कितने का बढ़ गया मुझे ये बताईए debenture एशू कितने का हुआ भया एक लाग क्या एक लाग रुपे आपके जिब में पैसे आए होंगे नहीं क्यूंकि पचास के तो प्लांट के थे तो आए कितने तो financing activity में कितने रुपे आए होंगे आपके सरफ पचास अजार तो आप पचास अजार रुपे financing activity में दिखाऊगे आट करोगे समझे बात या पानेश्टिंग activity में करोगे एक लाग या पचास अजार है सिर्फ पचास अजार सभी ने बता दिया पचास अजार राम नरायन आपने तो नाम एक तक 1100000 रुपए बता दिया आपने राम नराएन होते वे जिए पचास अजार जाएगा अब बता हैं पचास अजार है सर वो गल्चसे से लेक्टि नमन पचास अजार अंजली सब बच्चे कह रहे हैं सर 50,000 50,000 ठीक है समझ में आया बात और सर यह चीज देखा ना तो एक adjustment done दो adjustment done sold some investment 180 कुछ investment एकस्ती पर बेचा है स्वारी costing एकस्ती का कितने का 24 में some investment purchase also cash यह क्या कहानी कह दिया इसने वह ऐसी कहानी के लिए ना एक ही तरीका है account एसी कहानी के लिए सिर्फ एक तरीका account बना लो और account बनाने के बाद सब कुछ नजर आजाता है simple अभी time है अच्छा तर आप बताईए मुझे investment दे रखा है ना तू बीडी दो चववन तू बीडी मैं रफली कर रहा हूं और by cd लिखोगे कितने दो तीज और सवाल चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि भाईया मैंने एक लाक अस्थी जार का बेच दिया मैंने ठीक है भाई बेच दिया एक स्थी का कितने का बेचा यह तो बता के रहा है दो चार का बेच है मैंने वह फिर तो तुने प्रॉफिट कमा लिया 24,000 तो भईया इस प्रॉफिट यहां डाल दो इहां तक का निसमजमा है अब बैलेंसिंग फिगर जो भी निकलेगा वो डेबिट का इनिकल रहा है तो वह परचेज क्शक निकलेगा परचेज वही कहे रहा है koska इंसक्र इंवस्मेंट ऑल्स परचेज इंकि है तो सम कितना होता है बता दो लाग चार हजार प्लस दो तीस माइनस 254 माइनस 24 अजार तर एक लाग चपन हजार अब इसकी entry balance BDCD का होगा नहीं, bank से sale कर दिया, investing में add, profit हो गया, operating में less, purchase कर लिया, investing में minus statement देखिए, some investment costing 180, कुछ investment एक लाग चार हजार जिसकी कीमत है, उसको बेच दिया, दो लाग चार हजार पे, यहां से profit निकाल लिया, some investment also purchase, हमने कुछ investment और खरीदे हैं cash में, पर कितना, तो वो balancing figure बता रहा है, ठीक है, clear, आगे आ जाते हैं, during the year interest receive on long term investment, 12,000 interest on debenture was paid, कहता है कि sir, during the year interest on investment, हमने receive किया 12,000, अब दिमागी नहीं लगा, 12,000 उपे receive कर लिया, operating में less, और financing, और investing में add, investment receive है, अब कहता है interest paid on debenture, भाई साब interest paid on debenture है, अब बताया नहीं है कि debenture कभ इशू हुआ है, तो ऐसे situation में किस पे दे दोगे, आप opening balance पे दोगे, इसके उपर 10%, यह नहीं 49,000 रुपीज, आपका operating में add, और financing में less, समझ में आ रहे हैं, अगर date बोलता है, तो date case आप से करते है, date नहीं बोला, तो इसके लिए भी note लिखा था, in case date of issue of debenture or redemption not given, then we will be calculate always on opening balance of debenture, interest किस पे calculate करेंगे, opening balance of debenture, clear? चलिए sir, यह भी समझ में आ गया, अब कहता है, provision for tech, तो sir, यहाँ पर दे रखा है और यहाँ पर भी दे रखा है, तो simple account बन जाएगा, अब कहता है, unless otherwise specific, assume all transaction took place at the end of the year, कहता है कि आप मान लीजिए सारे transaction जो took place हुए है, साल के अंत में हुआ है, तो debenture को भी भाई हमने अंत में ही माना है, इसलिए opening balance पे दिया जा रहा है, आपका interest on debenture, तो यह debenture के लिए क्या दे रहा है, वो hint, कि जो भी काम कर रहे हो साल के अंत में, इसका मतलब issue साल के अंड में, redemption साल के अंड में, जो भी काम हुआ, depreciation साल के अंड में, तो जब debenture आपने issue साल के अंड में किया है, तो भाई या opening पे ही तो दोगे भी आज, एक चीज question mind में आ सकता है, बच्चों के सर, जो other than cash वाला होता है, अगर बोलता question में, कि साल के सुरू में, डिवेंचर इशू किया है, तो इसका मतलब, इसका मतलब सर, हमारा डिवेंचर पहले चार नब्बे था, और एक लाक और डिवेंचर इशू किया, टोटल हो गया होगा पांच नब्बे, और लास्ट में भी यही दिख रहा अधर देन कैस के भी पचास हजार है, बताइए, अभी से एक पांच चालेस, और बताइए, सर पांच चालेस, अनुज पांच चालेस, सहवाल पांच चालेस, गुन-गुन पांच चालेस, नंदनी पांच नब्बे, पांच चालेस, पांच चालेस, सभी बच्चे अपनी मन की बात सुन रहे हैं, अब बताओ, अब एक सिंपल सी कहानी बताता हूँ, मैं मसीन्री जिस राज की जाए? बहु चलते हैं, जो बहुत, मैंने देंचर, और मारी कमपणी के डैनिंचर यह करेगा, कुछ से लिए होगा, इसे पता है चत्त नोगा, यह जारै कि मेंचर वापस और क्ला है? तो other than cash का हो चाहे कोई भी हो issue अगर हो गया डिवेंचर तो पूरे पर व्याज मिलेगा मतलब कहां गया किस पर मिलेगा 5,90,000 पर 5,40 वाले बच्चों का आंसर गलत था अब इतना समझाने के बाद बोल रहे हो क्यों इस पाई डिवेंचर इशू तो डिवेंचर इशू है ना 5,90 समझ में आई बात आपको यानि इशू other than cash जरूर है तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आपको उस पर ब्याज नहीं देना ब्याज देना इन्फेक्ट कोलेटरल से जब इस आप डिवेंचर करेंगे ने तो कोलेटरल सेक्यूरेटी पर भी ब्याज देना पड़ जाता है जब डिफॉल्ट होते हैं तो हम क्या ये सवाल आप कर सकते हो अभी टाइम तो हो नहीं हो क्या अभी सवाल कर सकते हो या मैं करके दिखाँ बताए फटा फट एक बार दिखाने टेनिया कितने सवाल है करवादा पर दिखाने टेनिया कितने सवाल है करवादेना है करवादेना एक बार अडजस्मेंट नंबर चाहत और पांच देखे एक बच्चे का डाउट है चार और पांच कहता है इसका मतलब है जो इन्वेस्मेंट था न इसके हमें ब्याज मिला है तो जब कभी भी आप ब्याज रिसीव करते हैं इन्वेस्मेंट से और इस्यू एंड ऑफ दा इयर किया था तो इसलिए हमने इसके उपर पेमेंट करके दिखा दिया 49,000 रुपीज ओपरेटिंग मेंड और फाइनेंसिंग में माइनट फिफ्ट में कहता है कि प्रोविजन फो टेक्स फिफ्ट ही था ना पिफ्ट तो इतनी बार करवाया है सबसे पहला अड़िस्मेंट यही है मेरे ख्यान प्रोविजन फो टेक्स मेंड तो प्रोविजन फो टेक्स है तो अकाउंट बनेगा अकाउंट बनने के बाद पेड निकल जाएगा और उसको ट्रीटमेंट करेंगा आपको छे सवाल दिये जा रहे हैं कैस्ट फ्लो श्रेटमेंट के अगली क्लास अगली क्लास ट्यूजडे है एक सवाल मैं करवाऊंगा जो 2022 में आया था एक्जाम के अंदर जो फाइनल पेपर में आया था कैस्ट फ्लो का कोश्चन दस नंबर का पूछा गया था वो सवाल में बोड़ पे करवाऊंगा और प्रोग्राम का भी करा दूँगा ओनर्स का भी करा दूँगा दोनों ही देख लेंगे जो आया था एक्जाम में तो आपको आइडिया लग जाएगा पेपर का पैटन थोड़ा जो चेंज हुआ है न वो किस ता इचा है लेकिन उस सवाल को आप सभी कर सकते हो जब आपका कॉंसर्प्ट एकदम क्लियर हो तो मंगलवार वाले दिन मैं 2022 का लेटिस्ट पेपर करवाने वाला हूँ और छे सवाल मैं दे रहा हूँ आपको होमवक में सर छे सवाल जो होमवक में दिये जा रहे हैं जिन बच्चों के पास नहीं है पीडियाफ बुक नहीं है या फिर जो मैं आपको कल सुबह दस अभी दस के बीच में